हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को Ind AS 33 earnings per share के सारे कंसेप्ट कवर करवाने वाला हूँ। ये जो इंडेक्स है बहुत ही आसान सा इंडेक्स है और एग्जाम में भी जनरली इसमें से एक क्वेश्चन आपको इजीली देखने को मिल ही जाएगा। तो ये इंडेक्स सर हमें सिखाएगा क्या? तो इस इंडेक्स का नाम है Earnings Per Share। तो आपको EPS earnings per share calculate करने की बात करेगा। तो सर क्या इस इंडेक्स में हम EPS की अकाउंटिंग करेंगे? जैसे हमने कुछ इंडेक्स में देखा था जो हमें अकाउंटिंग करना सिखा रहे थे, कुछ इंडेक्स जैसे इंटरिम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग या ऑपरेटिंग सेगमेंट्स ये हमें रिपोर्टिंग करने की बात सिखाते हैं। तो ये इंडेक्स आपको ना ही अकाउंटिंग सिखाएगा और ना ही रिपोर्टिंग, ये इंडेक्स आपको डिस्क्लोजर देने की बात करता है। तो इस इंडेक्स में आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में EPS का डिस्क्लोजर देना है। ये इंडेक्स सिर्फ इतना बोलता है कि कंपनी को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, अपने statement of P and L यानी पी एंड एल अकाउंट के फेस पर EPS डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि करंट ईयर में हमारा EPS इतना है और प्रीवियस ईयर में इतना था। तो इस इंडेक्स में अकाउंटिंग वाला कोई भी पार्ट एप्लीकेबल नहीं होगा, इस इंडेक्स में कोई अकाउंटिंग नहीं करनी है आपको। ऑफ the books यानी बुक्स के बाहर बस पेन पेपर लेना है, कैलकुलेशन करनी है EPS की और आपको अपने पी एंड एल के फेस पे दिखा देना है कि हमारा ड्यूरिंग the year इतना EPS है और पिछले साल ये EPS था। तो सर ये EPS फेस पे दिखाने का, पी एंड एल के फेस पे दिखाने का क्या पर्पज है, डिस्क्लोजर क्यों दिया जाता है? तो उसका रीजन ये है कि जो EPS है वो कंपनी की परफॉर्मेंस को मेजर करने में काम में आता है। EPS परफॉर्मेंस मेजर करने का एक तरीका होता है कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, ताकि जो इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर होल्डर्स हैं, शेयर होल्डर्स कौन होते हैं? कंपनी के मालिक, वो डिसीजन ले सकें कि उन्हें कंपनी में और शेयर्स में पैसा डालना है या फिर ऑलरेडी शेयर्स में अगर पैसा डाला हुआ है तो वो पैसा निकालना है कि होल्ड करके रखना है, क्योंकि उन लोगों का हक बनता है ना ये जानना कि कंपनी क्या कमा रही है। तो Earnings Per Share नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए कंपनी ने अर्निंग्स कितनी कमाई पर शेयर। जिस बंदे के पास एक शेयर थे उसको क्या अर्निंग्स मिल रही है उससे कंपनी पर, उससे उस एक शेयर के बदले में उसको क्या अर्निंग्स मिल रही है कंपनी से, ये उसका जानना हक है ताकि वो इन्वेस्टमेंट का डिसीजन ले सके। तो ये जो डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट है ये पूरा एएफएम का है, जो वहाँ पे अपन डिटेल में डिस्कशन करते हैं। यहाँ वो सब डिसीजन नहीं लेने आपको, यहाँ तो आपको कैलकुलेशन करना सीखना है कि वो EPS कैलकुलेट कैसे करोगे और प्रेजेंट किस तरीके से करना है वो आपको देखना है। तो ये इंडेक्स आपका कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही आसान इंडेक्स है। अगर इस इंडेक्स को आप स्ट्रक्चर तरीके से पढ़ते हो, जो कि मैं आपको रेगुलर वाले क्लास में भी कवर करवाता हूँ, जिसमें अपन सारे क्वेश्चंस भी देखते हैं, तो बहुत आसान इंडेक्स है सही तरीके से पढ़ा जाए तो। देखिए जो EPS है वो आपकी परफॉर्मेंस मेजर करने में किस तरीके से हेल्प करता है, उसका मैंने एक एग्जांपल दिया था, वही एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए कंपनी है जिसने करंट ईयर और प्रीवियस ईयर, आपका जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं उसमें करंट ईयर और प्रीवियस ईयर दो कॉलम बनते हैं, आपको पता है, तो दोनों कॉलम में आपको डेटा दिखाना होता है। तो EPS भी दोनों प्रेजेंट होते हैं करंट ईयर और प्रीवियस ईयर का। तो मान लीजिए कंपनी ने करंट ईयर में रुपीज हंड्रेड का EPS दिखाया और प्रीवियस ईयर के कॉलम में दिख रहा है रुपीज एट्टी का EPS. इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी पर शेयर अर्निंग्स क्या कमा कर दे रही है एक शेयर होल्डर को, करंट ईयर में हंड्रेड रुपीज कमा के दे रही है। और पिछले साल एक शेयर पे क्या अर्निंग्स कमा के दे रही थी कंपनी एक शेयर होल्डर को, एट्टी रुपीज की। यानी कंपनी ने ग्रोथ करी है, कंपनी में ग्रोथ हुई है, कंपनी का बिजनेस ग्रो किया है, ऐसा शेयर होल्डर के पास इंफॉर्मेशन जाएगी, वो आराम से डिसीजन ले सकेगा। आप खुद से सोचिए, इसमें बहुत आसानी से डिसीजन मेकिंग होगी।
इसकी decision making current year previous year से कंपैरिजन से करता ही है इन्वेस्टर। इसके अलावा EPS एक और तरीके से डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। मान लीजिए एक जियो लिमिटेड कंपनी है और इसकी ही competitor similar industry telecom industry में एक एयरटेल लिमिटेड कंपनी है। जियो लिमिटेड ने करंट ईयर में अपना हंड्रेड रुपीज़ EPS दिखाया है और एयरटेल लिमिटेड ने करंट ईयर में एट्टी रुपीज़ का EPS दिखाया है। तो आप खुद सोचो कि शेयर होल्डर कहाँ इन्वेस्ट करना चाहेगा। जियो लिमिटेड में दिख रहा है कि एक शेयर में अगर पैसा डालेंगे तो हंड्रेड रुपीज़ की अर्निंग आएगी और एयरटेल में पैसा डालेंगे तो एक शेयर पे एट्टी रुपीज़ की अर्निंग आएगी। तो बढ़िया क्या है, जियो लिमिटेड। तो इस तरीके से EPS डिसीजन लेने में हेल्प करता है, जो मैंने आपको बता दिया। EPS दो तरीके के होते हैं, एक बेसिक EPS और एक डाइल्यूटेड EPS, जो कि अपने को इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ने हैं। जैसे ही ये दोनों कंप्लीट हो जाएंगे आपका IND AS भी कंप्लीट हो जाएगा। तो EPS की जो बात है ना, मैंने आपको शेड्यूल थ्री जब बताया था स्टेटमेंट ऑफ P and L का फॉर्मेट, तो तब भी मैंने आपको बताया था EPS प्रेजेंट होता है, उससे भी मैं एक बार आपको वेरीफाई करवा देता हूँ। देखो स्टेटमेंट ऑफ P and L जो अपन ने देखा था शेड्यूल थ्री के अंदर, शेड्यूल थ्री में अपन ने स्टेटमेंट ऑफ P and L देखा था। इसमें आप सबसे पहले रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस कर देते हो तो आपका प्रॉफिट आ जाता है, और इसके बाद लास्ट में आपको दिखाना होता है earnings per equity share, basic EPS और डाइल्यूटेड EPS, दोनों EPS आपको प्रेजेंट करने होते हैं। और ये आपके जो शेड्यूल थ्री का फॉर्मेट, इसमें करंट पीरियड और प्रीवियस पीरियड दोनों के कॉलम होते हैं, यानी करंट ईयर और प्रीवियस ईयर दोनों का डेटा जाता है, तो EPS भी दोनों सालों का प्रेजेंट होगा। समझ में आ गई बात? तो बस EPS पूरा प्रेजेंटेशन डिस्क्लोजर वाला IND AS है जिसमें आपको डिस्क्लोजर देना है, अकाउंटिंग की कोई बात नहीं करता ये IND AS, ये आपको पहले से फैक्ट क्लियर रखना है। तो ये आपका इस IND AS का एक इंट्रोडक्शन था कि इस IND AS में आपको क्या सीखना है, वो मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया है। अब इस IND AS का जो सबसे पहला पार्ट है बेसिक EPS। मैंने बोला EPS दो तरीके के होते हैं, बस यही हमें कैलकुलेट करना सीखना और प्रेजेंट करेंगे हम। तो सबसे पहले हम बेसिक EPS की बात कर लेते हैं कि बेसिक EPS क्या है और इसे कैलकुलेट किस तरीके से करोगे। तो बेसिक EPS में कुछ ऐसा स्पेशल है नहीं बताने को, जो आप पहले से करते आ रहे हो। इंटर में आपने एफएम के अंदर सीखा होगा EPS निकालना, जो जनरल नॉर्मल EPS है उसे ही हम बेसिक EPS बोल देता है IND AS। तो बेसिक EPS आपको निकालना सीखना है। तो अब बेसिक EPS कैसे कैलकुलेट होगा, जिसका मैंने फॉर्मूला यहाँ पे नोट डाउन किया हुआ है, कैलकुलेशन ऑफ बेसिक EPS, ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए बेसिक EPS की आपको कैलकुलेशन करनी है ना, तो बेसिक EPS की कैलकुलेशन में आपको क्या करना है, EPS का मतलब है Earnings Per Share. कंपनी ने एक शेयर होल्डर ने जो पैसा लगाया उस पर क्या अर्निंग्स कमा कर दी है, क्या अर्निंग्स कमा कर दी है। सिंपल सी बात है, कंपनी की जो अर्निंग्स है उस पर हक किसका होगा, मालिक का। किसी भी चीज पे हक होता है मालिक का। कंपनी के मालिक कौन होते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर्स, ये आपको पता होना चाहिए। इक्विटी शेयर होल्डर्स कंपनी के मालिक हैं तो वो दावेदारी रखेंगे कि भाई कंपनी ने जो पैसा कमाया उसमें हमारी दावेदारी है, तो पर शेयर, पर शेयर कंपनी ने क्या पैसा कमा के दिया, तो सर कंपनी ने जो प्रॉफिट कमाया इक्विटी शेयर वालों के लिए वो ले लो, profit loss attributable to equity share holders, ये आप ले लोगे। भाई इक्विटी शेयर वालों के लिए कंपनी ने क्या प्रॉफिट कमाया वो आप ले लोगे। सर इक्विटी शेयर वालों के लिए प्रॉफिट कमाया का क्या मतलब है, सर ऐसा प्रॉफिट ले लो जिसमें सारे खर्चे वगैरह आपने पे कर दिए, लास्ट में जो पैसा बचा कंपनी के पास वही तो मालिक का पैसा है। रेवेन्यू आया, सारे खर्चे कर दिए, लास्ट में पैसा बचा वो इक्विटी वालों का है। डिवाइड बाय कंपनी ने total number of equity shares कितने मार्केट में इशू कर रखे हैं, यानी कितने इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं। मान लीजिए कंपनी की रुपीज वन लाख की अर्निंग है वन लाख की अर्निंग है डिवाइड बाय टोटल उसने थाउजेंड शेयर्स मार्केट में इशू करे हुए हैं, यानी हर शेयर होल्डर को हंड्रेड रुपीज़ की अर्निंग हो रही है पर शेयर हंड्रेड रुपीज़ की, यही आपका EPS है। बस इसी फॉर्मूला को अब आपको डिटेल में देखना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा है बेसिक EPS का formula profit loss attributable to ordinary equity share holder divided by weighted average number of ordinary equity share. तो सर अभी तो आपने जो फॉर्मूला बताया उसमें तो नॉर्मल ऊपर एक प्रॉफिट लॉस ले लिया, divide by number of shares कर दिया, बिल्कुल नॉर्मल लग रहा था। इतना नॉर्मल नहीं है, थोड़ा बहुत कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो अब वो देखो यहाँ पे सर, यहाँ पे तो न्यूमरेटर में कुछ ऑर्डिनरी वर्ड आ रहा है, ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर होल्डर, और डिनोमिनेटर में वेटेड एवरेज और ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर्स। ये ऑर्डिनरी वर्ड क्या आ रहा है, तो पहले इस ऑर्डिनरी वर्ड को अपन क्लियर कर लेते हैं। देखो ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर्स का मतलब होता है ओरिजिनल इक्विटी शेयर्स। ओरिजिनल मतलब लीगल इक्विटी शेयर्स, वो लोग जो वास्तव में इक्विटी शेयर्स हैं, लीगल फॉर्म में इक्विटी शेयर्स हैं। सर इसका क्या मतलब है, आपने IND AS 109 पढ़ा है, सुन लेना ध्यान से, आपने IND AS 109 पढ़ा और IND AS 109 में हम क्या करते थे, कई बार लोन होता था, डिबेंचर होता था या प्रेफरेंस शेयर्स होते थे, इनमें भी हम इक्विटी कंपोनेंट निकाल लेते थे। कुछ इक्विटी कंपोनेंट होता था, हम उसके सब्सटेंस में जाके ढूंढते थे और अगर इक्विटी कंपोनेंट होता था तो हम उसे इक्विटी इंस्ट्रूमेंट क्लासीफाई करते थे। तो ये IND AS में आपको वो कंपोनेंट कंसीडर नहीं करना है, IND AS 109 की एप्लीकेबिलिटी नहीं करनी है। ये IND AS का जब भी क्वेश्चन होगा आपके दिमाग में सिर्फ आपका EPS का जो फॉर्मूला है वो होना चाहिए, बाकी कोई IND AS का अकाउंटिंग का कंसेप्ट आपके बीच में नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये IND AS अकाउंटिंग से बहुत दूर है। मैंने बोला ना इस IND AS में कोई भी अकाउंटिंग आपको नहीं करनी है, तो अकाउंटिंग वाले पार्ट से आप बिल्कुल दूर हो जाना, ये IND AS अपनी अलग कैलकुलेशन करवाएगा। इस IND AS में आप इन्वेस्टर्स को बताना चाह रहे हो, शेयर होल्डर्स को, कि आपके लिए पर शेयर अर्निंग इतनी है। ओरिजिनल जो शेयर होल्डर्स हैं भाई वही तो एक्चुअल में कंपनी के ओनर्स हैं, तो उन्होंने पर शेयर पे क्या कमाई करी है वो आपको बतानी है, यहाँ कम्युनिकेशन करना है, ना कि अकाउंटिंग करनी है। इसलिए यहाँ पे जब आप नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स लोगे ना डिनोमिनेटर में, तो आप ओरिजिनल इक्विटी शेयर्स लोगे, ओरिजिनल वाले इक्विटी शेयर, लीगल शेयर्स। ऐसा नहीं कि IND AS 109 ने किसी लोन को अगर इक्विटी इंस्ट्रूमेंट क्लासीफाई कर दिया तो उसको भी कंसिडर कर रहे हो, नहीं, वो गलती नहीं करनी है आपको, सिर्फ ओरिजिनल इक्विटी शेयर्स लेना है, जिनको हम ऑर्डिनरी शेयर्स भी बोल देते हैं, ऑर्डिनरी शेयर्स। अब आपको क्लियर हो गया होगा ये पॉइंट। तो IND AS 109 के अकॉर्डिंग अगर कोई इक्विटी इंस्ट्रूमेंट क्लासीफाई हो रहा है तो उसे कंसिडर नहीं करना। तो IND AS 109 को इस IND AS के जब भी हम क्वेश्चंस करते हैं, IND AS 109 को हम कंप्लीटली इग्नोर करते हैं। IND AS 109 को जनरली हम कंप्लीटली साइडलाइन करेंगे, वो मैं आपको आगे बताता भी जाऊंगा किस तरीके से करना है। ये आपका पॉइंट क्लियर होना चाहिए। तो आप ले लोगे प्रॉफिट लॉस जो एक्चुअल में इक्विटी शेयर होल्डर्स है ना कंपनी के ओरिजिनल इक्विटी शेयर, शेयर होल्डर्स, उनके लिए अवेलेबल प्रॉफिट डिवाइड में number of original equity shares कितने हैं कंपनी के, जिनको आप वेटेड एवरेज करोगे। अभी वेटेड एवरेज कैसे क्या करेंगे, क्यों करेंगे, वो सब मैं अभी आपको रीजन बताऊंगा। तो ये आपका कंसेप्ट था बेसिक EPS का। अब बेसिक EPS जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया, रुपीज वन लाख की अर्निंग है, divide by number of shares thousand है तो रुपीज हंड्रेड आ गया।
तो बेसिक EPS सर हमेशा यानी पॉजिटिव आएगा, Earnings Per Share इसका नाम है नहीं। EPS जो है आपका नेगेटिव भी आ सकता है। नेगेटिव आ जाए तो ऐसा नहीं कि क्वेश्चन गलत है या आपने गलत कैलकुलेशन करी है, पॉसिबल है EPS नेगेटिव आना। भाई कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं है, लॉस है, फॉर्मूला में लिखा हुआ है ना, कंपनी के पास लॉस हुए तो लॉस पर शेयर हो जाएगा, जिसे हम बोलेंगे EPS ही, लेकिन नेगेटिव फॉर्म में रिफ्लेक्ट करेंगे। भाई लॉस जो कंपनी कर रही है वो भी तो पर शेयर बटेगा, शेयर होल्डर्स को पता होना चाहिए ना कि उन्होंने अगर इस कंपनी के शेयर लिए तो उन्हें इतना लॉस बियर करना पड़ेगा एक शेयर पे। आप बोलोगे सर कंपनी का तो लॉस हो रहा है और इसका नाम है EPS, फिर हमें कैलकुलेट ही नहीं करना चाहिए, EPS कैलकुलेट करके दिखाना ही नहीं चाहिए, तो फिर आप बेवकूफ़ी कर रहे हो, क्योंकि इसका तो कंसेप्ट, इसका लॉजिक ही ये है कि आपको शेयर होल्डर्स की हेल्प करनी है डिसीजन मेकिंग में, इसलिए आपको डिस्क्लोज करना है EPS. अगर आपकी कंपनी में लॉस है और आप EPS नहीं बताओगे तो शेयर होल्डर्स को बेचारों को पता कैसे चलेगा कि इस कंपनी में शेयर में पैसा लगाएंगे तो हमें तो पर शेयर इतना लॉस बियर करना पड़ेगा। तो EPS नेगेटिव भी आ सकता है, वो भी प्रेजेंट होगा, तो इसमें अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये बेसिक EPS का फॉर्मूला मैंने बताया। अब इस फॉर्मूला को बस आपको डिटेल में पढ़ना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर वाला पार्ट, उसके बाद ये पॉइंट आपका कंप्लीट हो जाएगा। न्यूमरेटर में प्रॉफिट लॉस, सर इसमें डिटेल में क्या पढ़ना है? प्रॉफिट लॉस जो ओरिजिनल इक्विटी शेयर होल्डर के लिए अवेलेबल है, तो ठीक है, अगर आपको मान लो क्वेश्चन में दे दिया profit loss available to original equity share holders 1 lakh, तो कोई दिक्कत नहीं है। पर क्वेश्चन में क्या है, इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं करेगा, क्वेश्चन को थोड़ा घुमाने की कोशिश करेगा, क्वेश्चन बनना चाहिए ना वर्दी, तो वो कुछ और देगा आपको और उस पर्टिकुलर प्रॉफिट से आपको इस वाले प्रॉफिट पे आना पड़ेगा। वो कैसे आएंगे वो आपको कैलकुलेट करना सीखना है। तो पहले हम न्यूमरेटर पार्ट निकालना सीख लेते हैं इस फॉर्मूला का, फिर हम डिनोमिनेटर वाले पार्ट की बात करेंगे। तो सबसे पहले न्यूमरेटर पार्ट देखिए, profit loss attributable to ordinary equity share holders कैसे निकालोगे, ओरिजिनल इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल प्रॉफिट वो कैसे आएगा, कितना प्रॉफिट होगा। तो सर वो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, उसमें कुछ ज़्यादा आपको सोचना नहीं है। देखिए कैसे, आपको क्वेश्चन में पता है क्या करेगा इंस्टीट्यूट, कई बार ईबीआईटी दे देगा, earnings before interest and tax, EBIT आपको दे देगा। तो सर ईबीआईटी दिया है, क्या ये profit available to equity share holders है? नहीं सर, ये तो अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट टैक्स है, इसमें तो अभी इंटरेस्ट का खर्चा और टैक्स का खर्चा लेस ही नहीं हुआ। इक्विटी शेयर होल्डर मालिक के पास क्या पैसा बचता है? मालिक के पास तो सर वो बचता है जो रेवेन्यू आया उसमें से सारे खर्चे हटा दो, बाद में जो बचा वो मालिक का प्रॉफिट हो या लॉस हो। तो सर अभी इसमें खर्चे हटाओ, जो जो इसमें से हटे नहीं है, तो सर सबसे पहले इंटरेस्ट का खर्चा आएंगे, खर्चा हटाएंगे। इंटरेस्ट एक्सपेंसेस, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस किस पे होते हैं सर? मैंने लोन लिया है मान लो, डिबेंचर से पैसा उठाया, बॉन्ड से पैसा उठाया है, उस पर इंटरेस्ट का खर्चा बनता है, वो मैं लेस कर दूंगा, तो मेरा आ जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जिसे आप पीबीटी भी बोलते हो। समझ में आया? क्योंकि मैंने ईबीआईटी में से इंटरेस्ट हटाया। अब आपके मन में एक पॉइंट आएगा, सर अगर मान लो मैंने इस डिबेंचर को इक्विटी इंस्ट्रूमेंट क्लासीफाई किया हो तो, तो उसका इंटरेस्ट यहाँ आएगा नहीं, वो तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में से हम पे करते हैं, IND AS 109, कोई बच्चा लिंक करना चाहेगा तो मैंने क्या बोला, इस IND AS में 109 को तो हम जनरली लिंक करेंगे ही नहीं। इस IND AS का जब भी क्वेश्चन करेंगे इंस्टीट्यूट IND AS 109 को इग्नोर करने की बात करेगा, जो मैंने नोट्स में इनकॉर्पोरेट भी कर रखा है, अभी बता दूंगा आपको। तो जब मैं इस IND AS को पढ़ा रहा हूँ, जनरल थिंकिंग ये होनी चाहिए आपकी कि IND AS 109 एग्जिस्ट ही नहीं करता।
पुराने जमाने में क्या करते थे सर, लोन डिबेंचर बॉन्ड को सोचना ही नहीं है, लोन डिबेंचर बॉन्ड हमेशा लाइबिलिटी होते थे और उस पर इंटरेस्ट आता था, वो डायरेक्टली पी एंड एल में जाता था। समझ में आई बात? तो इस IND AS के जब भी क्वेश्चन करेंगे, इस IND AS की जब भी कंसेप्चुअल नॉलेज लेंगे तो 109 को सोचना ही नहीं है। क्यों नहीं सोचना? क्योंकि जनरली इंस्टीट्यूट भी बोलता है कि ये जो IND AS है आपको EPS की प्रेजेंटेशन की बात कर रहा है, डिस्क्लोजर की, कोई अकाउंटिंग की बात नहीं कर रहा कि हमें अकाउंटिंग का इफेक्ट देना है, हमें तो ऑफ द बुक्स जाकर पेन पेपर पे कैलकुलेशन करनी है और वो EPS बुक्स में दिखाना है। तो वो तो जनरल जो ओरिजिनल अर्निंग्स है वो दिखनी चाहिए ना कि पर शेयर, शेयर होल्डर को इतना फायदा हो रहा है, तो उसमें अकाउंटिंग वाला पार्ट साइड कर देना आपको, ठीक है। तो IND AS 109 को इग्नोर करके आप डिबेंचर बॉन्ड्स लोन जो भी है उनका इंटरेस्ट का खर्चा लेस कर दो तो आ जाएगा पीबीटी। इसमें से आप क्या लेस करोगे सर, टैक्स, तो आ जाएगा पैट। पैट को आप profit after tax, profit for the year या नेट प्रॉफिट कुछ भी बोल सकते हो, जो कि ऑब्लिक लगा के लिखा है। सर इतना सब लिखने की क्या जरूरत थी, आप एक पैट ही लिख देते। तो आप लोगों के लिए लिखा है क्योंकि कई बार इंस्टीट्यूट एग्जाम में पता है क्या करता है, profit for the year rupees 1 lakh. अब कुछ स्टूडेंट्स होंगे, अरे यार ये प्रॉफिट फॉर द ईयर दे दिया इंस्टीट्यूट ने आए, अब अजम्पशन क्या लें, इसे पैट माने कि पीबीटी माने। फिर आप बोलोगे सर मैं तो इसको पीबीटी मान के सॉल्व करके आ गया, नीचे एक नोट लिख के आ गया कि we have assumed it as PBT, sir अब मार्क्स मिल जाएंगे क्या? मैं बोलूंगा ठीक है आपने सॉल्व तो कर दिया, पर इंस्टीट्यूट अब आपको मार्क्स जीरो देगा, क्योंकि profit for the year, profit after tax या नेट प्रॉफिट, इन तीनों में से कोई भी वर्डिंग मिले इसका मतलब पैट है, वो वो पैट ही होता है, वो पैट ही होता है। अब भी अगर आप इसमें एग्जाम में उल्टी सीधी अजम्पशन लेके आओगे तो फिर वो आपकी जिम्मेदारी है। ये चीज़ मैं हमेशा इनकॉर्पोरेट करता हूँ अपने नोट्स में, अपनी क्लासेस में, मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि आपको क्या फॉलो करना है, एग्जाम की सारी अजम्पशंस भी अपन करके चलते हैं। तो आपका पैट आ गया, समझ में आ गया, तो ये हो गया प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो सर यही हुआ ना प्रॉफिट जो इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल है। एक बार रुक जाओ, मान लीजिए कंपनी ने कोई प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इशू कर रखी है, तो प्रेफरेंस वालों को क्या जाता है सर, प्रेफरेंस डिविडेंड, और preference dividend P and L में खर्चे के रूप में नहीं जाता, वो एक डिविडेंड है तो वो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन होता है, प्रॉफिट का अप्रोप्रिएशन होता है, तो वो पैट में से पे होता है। तो पैट में से आप प्रेफरेंस डिविडेंड पे करोगे, उसके बाद जो बचेगा सर, अब ये प्रॉफिट ऐसा बच गया जो किसी में नहीं बांटना, वो मालिक लोगों का, यानी प्रॉफिट या loss attributable to ordinary equity share holders. तो प्रेफरेंस में भी अब वही चीज आपके मन में आ सकती है, सर अगर 109 लगाएं तो 109 लगाना ही नहीं है। प्रेफरेंस जनरली क्या होता है, प्रेफरेंस जनरली आपका कैपिटल का पार्ट होता है जिसपे अप्रोप्रिएशन होता है डिविडेंड का, ये मानना है। यानी जो पुराने जमाने में आप करते थे ना वो वाली चीज जो आप एएफएम में करते हो, एएफएम के बेसिक्स में मैं सबसे पहले यही स्टेटमेंट पढ़ा के चालू करता हूँ सब्जेक्ट, आपको यही पढ़ाता हूँ, वही मैंने यहाँ पे लिखा है, क्योंकि EPS जो चीज है ना वो एएफएम फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ही पार्ट है, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला लिंकेज आएगा यहाँ पे बार बार, क्योंकि यहाँ सिर्फ आपको प्रेजेंटेशन करनी है। IND AS में कुछ स्पेसिफिक बातें और होंगी तो वो और हम फॉलो करते जाएंगे, यहाँ अकाउंटिंग का ज़्यादा रोल नहीं आएगा क्योंकि अकाउंटिंग की तो बात करता ही नहीं है। EPS की कोई अकाउंटिंग थोड़ी ना होती है कि आप जनरल एंट्री पास करके EPS रिकॉर्ड करते हो। समझ में आ गई बात, बिल्कुल ईजी था, इसमें कोई, आ, कहीं कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
तो ये पॉइंट आपको क्लियर कर दिया, ऐसे आप कैलकुलेट कर लोगे। अब इसके बाद इसमें आपको कुछ नोट्स ध्यान रखने हैं, कुछ बातें और ध्यान रखनी है जब आप profit loss attributable to ordinary equity share holders निकालोगे। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखना है, अगर आपकी कोई बुक्स में अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम आ रही है, ओसीआई आ रहा है, तो उसको कभी भी EPS की कैलकुलेशन में कंसिडर नहीं करना। सर ये बोलना क्या चाह रहे हो, अभी मैं आपको समझाता हूँ। एक बार आप निकालिए शेड्यूल 3 वाला पी एंड एल का फॉर्मेट जो मैंने आपको दिया था। देखिए हमने शेड्यूल 3 में पी एंड एल का फॉर्मेट पढ़ा था। जिस बच्चे ने पढ़ रखा है, रिवाइज कर रखा है, थोड़ा दिमाग चलाया होगा, उसके मन में ये डाउट आ सकता है ओसीआई वाला जो अभी मैंने बताया, जो आपको ध्यान रखना है। देखिए जो अब हम पी एंड एल का फॉर्मेट बनाते हैं ना शेड्यूल 3 के अकॉर्डिंग, हम रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस कर देते हैं तो हमारा प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड आ जाता है। इसके बाद मैंने आपको बताया इंडेक्स में ये, ये तो होता है statement of P and L का first part normal profit loss निकालने का। इसके बाद statement of P and L का सेकंड पार्ट चालू होता है जिसमें हम अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम कैलकुलेट करते हैं, ओसीआई जिसे हम बोलते हैं, अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम कैलकुलेट करते हैं हम, अदर कॉम्प्रहेंसिव इनकम जिसे हम ओसीआई बोलते हैं, वो भी हम इसी स्टेटमेंट का पार्ट दिखाते हैं। ओसीआई के कुछ स्पेसिफिक आइटम्स होते हैं जो हम रेस्पेक्टिव इंडेक्स में देखते आए हैं, जैसे revaluation surplus, foreign currency translation, uh, translation reserve, actuarial gain loss, ये सब आइटम ओसीआई के अंदर जाते हैं। और फिर आती है हमारी टोटल कॉम्प्रहेंसिव इनकम। तो हम पता कौन सा प्रॉफिट लॉस ले रहे हैं, ये normal profit loss for the period ले रहे हैं EPS की कैलकुलेशन के लिए। तो आपके मन में आएगा सर ये ओसीआई वाला पार्ट भी आना चाहिए ना, हमें तो ये टोटल कॉम्प्रहेंसिव इनकम, ये टोटल इनकम लेनी चाहिए, ये इनकम बांटनी चाहिए शेयर होल्डर्स में। ऐसा नहीं है, यहाँ हम एक्चुअल चीजों की बात करना चाह रहे हैं, शेयर होल्डर्स की एक्चुअल में क्या अर्निंग्स नजर आ रही है डिसीजन मेकिंग के पर्पज से, ना कि अकाउंटिंग के पर्पज से। अब देखो ये वाली जो अर्निंग्स है वो नॉर्मल आपकी बिजनेस की अर्निंग्स है, लेकिन जो ओसीआई वाला पार्ट है ना, ओसीआई आपको मालूम है कौन से आइटम जाते थे ओसीआई में, उनका रीजन मैं हमेशा देता था। ओसीआई में वो आइटम जाते हैं जो कि अनरियलाइज्ड नेचर की इनकम होती है, जिनमें मैनिपुलेशन भी किया जा सकता है, जैसे रिवैल्यूएशन सरप्लस, वो एक्चुअल में रियलाइज नहीं होता, बस हमने रिवैल्यूएशन करके गेन बुक कर लिया, एक्चुअल में गेन थोड़ी ना हुआ है, और उसमें मैनिपुलेशन भी किया जा सकता है, कंपनी रिवैल्यूएशन में कुछ भी फर्जीवाड़ा कर सकती है। समझ में आई बात? सेम ऐसे ही F C T R, foreign currency translation reserve, foreign operation की मैंने अपनी बस करेंसी में कन्वर्ट करके दिखाने के लिए अपनी करेंसी में कन्वर्ट किया, जिसकी वजह से एक डिफरेंस आया, उसे फॉरेन करेंसी ट्रांसलेशन रिजर्व करके ओसीआई में डाल दिया। तो कोई एक्चुअल गेन लॉस थोड़ी ना हुआ है। सेम ऐसे ही एक्चुरियल गेन लॉस जो आपका एम्प्लॉय बेनिफिट्स में आता है, तो वो भी कोई एक्चुअल में गेन लॉस नहीं है, बस वो आपका आप ओसीआई में दिखा देते हो अनरियलाइज्ड नेचर का। तो ये कोई एक्चुअल में इनकम नहीं है आपकी, ओसीआई वाला जो पार्ट है आपका अनरियलाइज्ड नेचर की इनकम है, तो ये कभी भी आप EPS की कैलकुलेशन में नहीं लोगे, क्योंकि आप शेयर होल्डर्स की अर्निंग्स जो एक्चुअल में कंपनी कमा के दे रही है उसके बेसिस पे आप देखना चाह रहे हो। और इसमें तो मैनिपुलेशन भी हो सकता है, जैसे रिवैल्यूएशन सरप्लस में मैनिपुलेशन, कंपनी को मान लो EPS ज़्यादा दिखाना है तो रिवैल्यूएशन सरप्लस ज़्यादा दे देगी ओसीआई के अंदर, और अगर वो ज़्यादा लेके चले गए तो EPS बढ़ जाएगा अगर इसको हम कंसिडर करने लग गए तो। इसलिए ओसीआई वाला पार्ट नहीं कंसिडर करना होता आपको कभी भी EPS की कैलकुलेशन के लिए। बस ये मेरे को आपको क्लैरिफाई करना था इस नोट के जरिए।
दूसरा नोट जो कि मैं आपको बता चुका हूं, जनरल अजम्पशन IND AS 33 के सभी क्वेश्चंस में रहेगी। जनरल बोल रहा हूं मैं, जनरल अजम्पशन, अजम्पशन का मतलब है जनरली, जनरली आपको क्या फॉलो करना है, IND AS 109 को इग्नोर करना। IND AS 109 को हम इग्नोर करेंगे, जनरल अजम्पशन है। जनरल का मतलब जनरली आप इग्नोर करोगे, पर अगर क्वेश्चन बोल दे कि आपको IND AS 109 financial instruments के प्रोविजन अप्लाई करने हैं, तो फिर आप IND AS 109 के भी प्रोविजन लगाओगे और उसके बेसिस पे फिर प्रॉफिट लॉस निकालोगे। समझ में आ गई आपको बात? तो आप लगाओगे। वो कोई एक आध क्वेश्चन में आपको बोलता है, बाकी नहीं बोलता। बाकी जनरली आप हर क्वेश्चन में IND AS 109 इग्नोर करोगे IND AS 33 के क्वेश्चन में, ये ध्यान रख लेना, वरना क्वेश्चन आपका गलत होगा। इसके बाद देखिए सर क्वेश्चन में आपको बोले कि फॉलो करो तो फॉलो करना, या फिर मान लो क्वेश्चन में आपको एक कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कुछ दे रखा है, सपोज कन्वर्टिबल डिबेंचर्स वगैरह कुछ है, और उसके साथ आपको मार्केट इंटरेस्ट रेट आपको दे रखी है, तो मार्केट इंटरेस्ट रेट ये सब दे रखी है, तो आप IND AS 109 में क्या करते थे, मार्केट इंटरेस्ट रेट से फ्यूचर के कैश फ्लो को पीवी करके फेयर वैल्यू निकालते थे, फाइनेंशियल लाइबिलिटी इक्विटी कंपोनेंट में अगर बाइफरकेट करना है तो वो सब कर देते थे, तो वो सब कंपोनेंट यानी करना पड़ेगा, इस वजह से मार्केट इंटरेस्ट रेट दे रखी है। यानी क्वेश्चन में या तो बोल देगा कि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के प्रोविजन लगाओ, या क्वेश्चन में आपको मार्केट इंटरेस्ट रेट दे देगा ऐसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट की, तो भी समझ जाना आपको IND AS 109 लगाना है। बाकी जनरली सभी क्वेश्चंस में आप 109 को इग्नोर करोगे। अब 109 को इग्नोर करने का मतलब क्या है, IND AS 109 को इग्नोर करने का मतलब है क्वेश्चन में अगर कहीं पे भी लोन डिबेंचर बॉन्ड कुछ भी आ रहा है तो वो हमेशा हमारी लाइबिलिटी ही होगा। हम पहले जब तक 109 नहीं पढ़ा था तब तक इनको लाइबिलिटी तो मानते थे, बस इनको लाइबिलिटी मानना। लाइबिलिटी पे क्या पे होता है, इंटरेस्ट, जो कि पी एंड एल में से जाता है। और पुराने जमाने में आप इंटरेस्ट कैसे निकालते थे, तो face value multiply by coupon interest rate, बस वही करना है आपको। समझ में आई बात? क्योंकि IND AS 109 में तो आप पहले पता करते हो कि वो लाइबिलिटी कंपोनेंट है कि इक्विटी कंपोनेंट है। मान लो उसको लाइबिलिटी कंपोनेंट भी बताया तो ई I R या मार्केट इंटरेस्ट रेट से इंटरेस्ट चार्ज करते हो पी एंड एल में, लेकिन यहाँ आपको फिर नॉर्मल तरीके से करना है जब IND AS 109 इग्नोर होगा। ऐसे प्रेफरेंस शेयर्स को हम पुराने जमाने में क्या मानते थे, हमेशा इक्विटी, और इक्विटी मानते थे तो उस पर क्या पे होता था, डिविडेंड। डिविडेंड पे होता था तो किस पे पे होता था, face value into coupon dividend rate. तो उसी रेट से आप यहाँ पे जो डिविडेंड आएगा वो इसी रेट से लेस करोगे। समझ में आ गया? ये आपको ध्यान रखना है। ये था आपका न्यूमरेटर वाला पार्ट जो बेसिक EPS में आएगा, ये आपको पूरा क्लियर हो जाना चाहिए। बस इतना ही था इस पार्ट में और कुछ भी नहीं है। बहुत ईजी आसान IND AS अगर तरीके से पढ़ लेते हो तो। तो ये था आपका न्यूमरेटर पार्ट। अब आ जाते हैं डिनोमिनेटर वाले पार्ट पे। देखिए डिनोमिनेटर में क्या फॉर्मूला के weighted average number of ordinary equity shares. Numerator मैंने पूरा क्लियर कर दिया कि ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए प्रॉफिट अवेलेबल क्या होगा, कैसे निकालोगे। अब डिनोमिनेटर में आपको निकालना है weighted average number of ordinary equity shares, यानी जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में वेंस बोलेंगे। ठीक है, इसे हम क्या बोलेंगे, वेंस।
इसे हम वेंस के नाम से बोलेंगे शॉर्ट में। यानी number of ordinary equity share, original equity shares company ने कि-, कितने इशू कर रखे हैं। ये लोग ही तो दावेदारी मांगेंगे, ये लोग ही तो अपनी संपत्ति में, अपनी अर्निंग्स में हक मांगने वाले लोग हैं, मालिक ही तो हक मांगेगा अर्निंग्स में, तो ये लोग हक मांगेंगे। तो sir number of ordinary equity share समझ में आता है, इसके आगे वेटेड एवरेज क्यों लगाया, यानी हमें इसका वेटेड एवरेज करना पड़ेगा, कुछ एवरेज करना पड़ेगा। एवरेज करने का मतलब क्या है सर, आपके जो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स है ना, जो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स है उनको आपको वेटेड एवरेज करना है, यानी आपको उनको एडजस्ट करना है टाइम फैक्टर से, आपको इनको एडजस्ट करना है टाइम फैक्टर से, ये होता है इसका मतलब, इनको एडजस्ट करना पड़ेगा टाइम फैक्टर से। अब इसका क्या मतलब है सर, एडजस्ट करना है टाइम फैक्टर से, इसका मतलब ये है कि जो भी आपके नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स हैं उनको आपको देखना पड़ेगा कि during the year, during the year वो कितने टाइम के लिए कंपनी में इशू हो रखे थे, कितने टाइम के लिए इशू हुए थे, ड्यूरिंग द ईयर वो कितने टाइम के लिए आउटस्टैंडिंग रहे कंपनी में। सिंपल सी बात है, आपकी जो अर्निंग्स आप निकालते हो वो एक पर्टिकुलर पीरियड की होती है। अर्निंग्स एक साल की है, मान लो हम एक साल का पीरियड फॉलो कर रहे हैं फाइनेंशियल ईयर, तो अर्निंग्स एक साल की है, तो अर्निंग्स एक साल की है तो उस अर्निंग में अगर आप हक निकालना चाह रहे हो पर शेयर, उसे आप EPS बोल रहे हो, तो वो EPS भी कितने टाइम का है, एक साल का। तो जो EPS है ना, हमेशा ध्यान रखना, ये पीरियड का कंसेप्ट होता है, पीरियड वाइज कंसेप्ट होता है। जितने पीरियड की आप कैलकुलेशन कर रहे हो बस उतने पीरियड का ही EPS होता है, एक पीरियड वाइज कंसेप्ट होता है EPS। तो जब आप एक साल को अगर एक पीरियड मान रहे हो तो उस पीरियड में आपको देखना है कि वो नंबर ऑफ शेयर्स कितने टाइम के लिए आउटस्टैंडिंग थे या कितने टाइम के लिए इशू हो रखे थे, उतने टाइम फैक्टर से आपको एडजस्ट करना है। क्यों करना है वो सब मैं भाई एक एग्जांपल से आपको समझा देता हूँ। जो अपन ने रेगुलर लेक्चर में लिया था एग्जाम्पल, वही मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दे देता हूँ। देखिए, मान लीजिए आपका जो फाइनेंशियल ईयर है वो है फर्स्ट अप्रैल 2001 से thirty first March 2002, 12 months का फाइनेंशियल ईयर है। इस फाइनेंशियल ईयर में कंपनी के outstanding at the beginning of year number of shares कितने थे, equity shares first April 2001, first April 2001 beginning of the year को आउटस्टैंडिंग शेयर्स का मतलब वो शेयर्स पहले से इशू कर रखे थे कंपनी ने, वो है 1000 शेयर्स। इसके अलावा कंपनी ने फर्स्ट फरवरी 2002 को 600 शेयर्स और इशू कर दिए। तो अब आप बोलोगे सर इस फाइनेंशियल ईयर में बताओ कंपनी ने टोटल शेयर्स कितने थे। इस फाइनेंशियल ईयर के एंड पे अगर मैं बात करूँ थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो आपको लगेगा यार 1000 शेयर तो इस ईयर के बिगिनिंग में थे और 600 शेयर्स फर्स्ट फरवरी 2002 को और इशू कर दिए जो कि इस ईयर के मिड में कहीं आया था। तो यानी टोटल शेयर्स कितने हो गए 1600 आज के दिन। टोटल इशूड शेयर्स कितने हैं 1600। अब मैं बोलूँ अगर कंपनी का profit available to equity share holder 1 lakh rupees है तो आप EPS कैसे निकालोगे? आप बोलोगे सर 1 लाख का प्रॉफिट ले लिया, divide by number of shares कितने हैं कंपनी के, 1000 प्लस 600 इशू करे और करे थे यानी 1600। EPS निकालो, ये EPS आपका बिल्कुल गलत होगा, ऐसे नहीं कर सकते। आपको जो नंबर ऑफ शेयर्स है इनका वेटेड एवरेज करना है, इनको टाइम फैक्टर से एडजस्ट करना है, क्यों करना है कैसे करना है वो समझिएगा। देखिए जो थाउजेंड शेयर्स हैं बताओ ये कंपनी में कितने टाइम के लिए आउटस्टैंडिंग रहे? सर ये तो फर्स्ट अप्रैल से एग्जिस्ट करते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च तक, यानी पूरे बारह महीनों के लिए कंपनी में पैसा कंट्रीब्यूशन में था ना इनका। इन थाउजेंड शेयर होल्डर्स ने बताओ, इन थाउजेंड शेयर होल्डर्स ने पैसा कितने टाइम के लिए दे रखा था कंपनी को? पूरे बारह महीनों के लिए, कि बारह महीनों के लिए कंपनी को इन्होंने पैसा दिया, कंपनी आगे बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर रही है और अर्निंग्स कमा रही है, तो इन्होंने अपना पैसा ट्वेल्व मंथ्स के लिए कॉन्ट्रीब्यूट किया। समझ में आती है आपको बात? ये सिक्स हंड्रेड शेयर होल्डर्स ने पैसा कितने टाइम के लिए, कितने टाइम के लिए दिया ड्यूरिंग द ईयर? सर इन्होंने तो पैसा दिया फर्स्ट फरवरी 2002, ईयर एंड का बोला है थर्टी फर्स्ट मार्च 2002, यानी इन शेयर होल्डर्स ने सिर्फ टू मंथ्स के लिए, सिर्फ टू मंथ्स के लिए कंट्रीब्यूशन रहा इनका तो कंपनी में। भाई इन लोगों ने तो जब पैसा दिया तब ईयर एंड में सिर्फ दो महीने बाकी थे, तो इन लोगों का जो पैसा है कंपनी में दो महीने के लिए कॉन्ट्रीब्यूशन में रहा। तो अब बताओ जो एक लाख रुपए का प्रॉफिट है क्या सभी शेयर होल्डर्स में बराबर बांट दोगे आप? डिवाइड बाई सिक्सटीन हंड्रेड करने का मतलब पता है क्या हुआ कि इन सिक्स हंड्रेड शेयर होल्डर्स जो थे ना, इनको भी बराबर अर्निंग में हक मिल रहा है। कंपनी ने पैसा कमाया पूरे साल भर में वन लाख, पूरे साल भर में वन लाख कमाया, और आप बांटने की बात कर रहे हो सभी को, चाहे वो लोग जो लास्ट महीने में आके पैसा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। फिर ये वन थाउजेंड शेयर्स गालियां नहीं बकेंगे, ये शेयर होल्डर्स गालियां नहीं बकने लगेंगे कंपनी वालों को कि तुम कैसी बात कर रहे हो, हमने तो फर्स्ट अप्रैल से पैसा दे रखा है, तो तुम हमें भी उतनी ही अर्निंग्स दे रहे हो जितना इन लोगों को दे रहे हो जो छह सौ शेयर्स फर्स्ट फरवरी को कंपनी में आए हैं, जस्ट ईयर एंड से दो महीने पहले। तो ये लड़ने लग जाएंगे, चिल्लाने लग जाएंगे कंपनी वालों के ऊपर। समझो इस बात को, ठीक है। ये प्रैक्टिकल है, दुनिया में ऐसा ही होता है। सब लोग हक अपना देखते हैं कि भाई हमने इतने टाइम का पैसा लगाया तो हम उतने टाइम की रिटर्न लेंगे ना, भाई हमने तो पूरे साल भर का पैसा लगाया तो हमें तो पूरे साल भर का प्रॉफिट चाहिए। इन लोगों को अगर बांटना है तो दो महीने के प्रॉफिट में हिस्सा दे दो, पूरे साल भर के प्रॉफिट में क्यों हिस्सा दे रहे हो? समझ में आई बात? तो बस अब आप क्या करते हो, weighted average number of share कर लेते हो इसी चीज के लिए। थाउजेंड शेयर्स पूरे साल भर के लिए रहे थे तो मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व मंथ्स के लिए रहे, पूरे साल भर में कितने मंथ्स होते हैं ट्वेल्व, तो डिवाइड बाय ट्वेल्व तो थाउजेंड प्लस सिक्स हंड्रेड शेयर्स पूरे साल भर में कितने टाइम के लिए रहे, टू मंथ्स के लिए, डिवाइड बाय एक साल में कितने मंथ्स होते हैं ट्वेल्व मंथ्स, तो ये आ गया हंड्रेड, यानी आपका weighted average number of shares आ गया इलेवन हंड्रेड। और अब आप कैलकुलेट कर लो, आपका EPS एकदम करेक्ट आएगा। यानी आपने पता क्या किया, इन सिक्स हंड्रेड शेयर्स को ना इक्विवेलेंट कन्वर्ट कर लिया, इन थाउजेंड के इक्विवेलेंट में बना लिया। आप प्रॉफिट को बाइफरकेट नहीं करते कि दो महीने का प्रॉफिट अलग निकाल लो, दो महीने का कितना बनता है उसमें सबको हिस्सा दे दो, बाकी टेन मंथ्स के प्रॉफिट में केवल थाउजेंड वालों को हिस्सा दो। आप प्रॉफिट को कभी भी बाइफरकेट नहीं करते। आप ये जो एडजस्टमेंट है वेंस में करते हो, नंबर ऑफ शेयर्स में आप एडजस्टमेंट करते हो टाइम फैक्टर से, क्योंकि इन लोगों को सिक्स हंड्रेड वालों को सिर्फ दो महीने के प्रॉफिट में हक मिलना चाहिए था, ठीक है, हम इनके नंबर ऑफ शेयर्स को ही दो महीने का बना देते हैं, और इन थाउजेंड वालों को पूरे बारह महीने के प्रॉफिट में हक चाहिए था तो इनको पूरा बारह महीने का कर दिया। बिल्कुल ईजी कंसेप्ट है जो मैंने आपको समझा दिया है, तो बस यही आपको देखना था। इसमें मैंने लिखा है कैसे कैलकुलेट करोगे आप।
जो बिगिनिंग ऑफ द ईयर में number of equity shares outstanding थे उनको तो पूरा का पूरा ले लो भाई, उनको ट्वेल्व बाई ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करोगे तो एक ही बात है, तो वो मैंने लिखा नहीं, कोई मतलब की बात नहीं है। इसके बाद ड्यूरिंग द ईयर मान लो कंपनी ने शेयर्स इशू करे हैं तो वो कितने टाइम के लिए लोगे, जब से इशू हुए हैं तब से लेकर ईयर एंड तक, पीरियड एंड तक। तो number of equity share issue during the year multiply by number of days या मंथ्स डिवाइडेड बाई 365 या 12। ठीक है, जैसे अपने एग्जाम्पल में 600 शेयर्स फर्स्ट फरवरी 2002 को हुए तो फर्स्ट फरवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च दो महीने के लिए आ गया। सर नंबर ऑफ डेज या मंथ डिवाइड बाई 365 बाई 12, इसका क्या मतलब है? आप डेज में भी कैलकुलेशन कर सकते हो, मंथ्स में भी कर सकते हो, वो डिपेंड करेगा क्वेश्चन में कैसे इंफॉर्मेशन है। क्वेश्चन में मान लो कोई ऐसी रैंडम डेट उठा ली, थर्टीन फरवरी को इशू हुए, तो फिर नंबर ऑफ डेज लेना पड़ेगा, या फिर मान लो फर्स्ट फरवरी दे दिया तो नंबर ऑफ मंथ्स में कर सकते हो। बाकी क्वेश्चन में मेंशन कर देगा जनरली कि नंबर ऑफ डेज में करना है कि मंथ्स में करना है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप मान लो नंबर ऑफ डेज मंथ्स किसी में भी कर देते हो, राउंडिंग ऑफ का बहुत माइनस सा डिफरेंस आएगा, आएगा तो उससे कोई आपका आंसर नहीं बदलने वाला, कोई मार्क्स नहीं कटने वाले, वो यहीं क्लैरिफाई कर देता हूँ, बाकी क्वेश्चन में मेंशन कर देता है। तो नंबर ऑफ डेज या मंथ्स वो आप अकॉर्डिंगली कर लोगे। इसके बाद आप माइनस करोगे number of equity shares buyback during the year, treasury shares into number of days या मंथ्स डिवाइड बाय 365 या 12। ये क्या चीज है, एक एग्जांपल से समझ लीजिए फटाफट। देखिए एक दूसरा एग्जांपल लिया मैंने, बिगिनिंग ऑफ द ईयर में कंपनी के पास आउटस्टैंडिंग शेयर्स थे 1000, फर्स्ट अप्रैल 2001 को। अब weighted average number of equity shares की कैलकुलेशन में मैं क्या करूँ, इस 1000 को मल्टीप्लाई बाय 12 डिवाइड बाय 12 भी करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। यानी मैंने इनको पूरे साल भर के लिए कंट्रीब्यूशन मान लिया कि इनका पूरे साल भर के लिए कंट्रीब्यूशन था कंपनी के अंदर। इसके बाद देखिए क्या हुआ, फर्स्ट नवंबर 2001 यानी उसी फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने कुछ शेयर्स बाईबैक कर लिए, 200 शेयर्स, 200 शेयर्स कंपनी ने बाईबैक करके रख लिए अपने पास। यानी उन लोगों को बोला तुम पैसे लो और शेयर्स वापस दो, यानी उनसे शेयर वापस ले लिए। यानी अब बताओ फर्स्ट नवंबर से 200 शेयर्स का कंट्रीब्यूशन रहा क्या कंपनी में? नहीं। तो यार हमने तो इन 1000 शेयर्स इन्हीं को तो बाईबैक किया होगा, इन्हीं में थे तो जो पहले से थे, तो इन 1000 शेयर्स को तो हमने 12 बाई 12 कर दिया था, तो उनमें से 200 शेयर्स तो ऐसे हैं जो फर्स्ट नवंबर से कंपनी में कंट्रीब्यूट ही नहीं कर रहे थे, तो फर्स्ट नवंबर से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक इनका कंट्रीब्यूशन था ही नहीं, तो वो हटाओ, तो 200 शेयर्स का कंट्रीब्यूशन यहाँ माइनस करना पड़ेगा। कितने टाइम का? फर्स्ट नवंबर से thirty first March, five months, five by twelve, बहुत ईजी है। तो ये जो बाईबैक वाले जो शेयर्स होते हैं इनको आपको माइनस करना होता है जब वो बाईबैक हुए वहां से ईयर एंड तक। क्यों करना होता है? क्योंकि उससे पहले वाले शेयर्स को हम ऑलरेडी पूरा ले चुके होंगे। इसके बाद देखिए जो बाईबैक वाले जो शेयर्स होते हैं इन्हें हम ट्रेजरी शेयर्स भी बोलते हैं। क्वेश्चन में देखने को मिल जाए ट्रेजरी शेयर्स तो घबराना नहीं है, इसका मतलब है बाईबैक वाले शेयर्स बता रखा है। देखिए होता क्या है प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कंपनी के 1000 शेयर्स है, तो कंपनी जब बाईबैक करने जाती है ना तो 200 शेयर्स बाई करेगी वापस और उसके बदले पैसा दे देगी। तो शेयर जैसे बाईबैक करते हैं तो कंपनी के पास ही वापस आ गए, तो कंपनी अपने ट्रेजरी में रख लेती है वो शेयर और कुछ टाइम बाद डिस्पोज ऑफ कर देती है जो भी रूल रेगुलेशन है उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो तब तक वो कंपनी की ट्रेजरी में रखे होते हैं। इसलिए कंपनी को पता है बैलेंस शीट में अगर आप देखोगे किसी कंपनी ने अगर बाईबैक किया हुआ है तो शेयर कैपिटल में कैसे दिखाएगी, 1000 शेयर, उसमें से माइनस करके दिखाएगी 200 शेयर्स ट्रेजरी के नाम पे।
200 शेयर्स में लिखेगी ट्रेजरी शेयर्स, और इस तरीके से अपनी बैलेंस शीट में प्रेजेंट करती है कंपनी जब बाई बैक करती है। तो इन्हें बोलते हैं हम ट्रेजरी शेयर। ट्रेजरी मतलब कंपनी ने बाई बैक करके अपने पास रख लिए, ठीक है। तो वो आपको क्लियर होना चाहिए। तो बस यही था आपका वेंस की कैलकुलेशन, बहुत ईजी थी, पूरा लॉजिक बता दिया, बस ये नॉर्मल वेंस की कैलकुलेशन है। तो यहाँ तक आपका पॉइंट कंप्लीट हो जाता है और इससे आप बेसिक EPS निकालने के एक पर्टिकुलर पॉइंट तक बहुत आराम से आ जाओगे। अब वेंस की कैलकुलेशन में कुछ और स्पेशल पॉइंट हैं जो आपको ध्यान रखने हैं कि कुछ स्पेशल केसेस में वेंस कैसे निकालेंगे, कुछ स्पेशल केसेस में नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स का वेटेड एवरेज कैसे करेंगे, वो मैं आपको और बताने जा रहा हूँ। अगर ये और आपने कंप्लीट कर लिया तो बेसिक EPS आपका पूरा अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब देखते हैं फॉलोइंग कुछ स्पेशल केसेस मैंने यहाँ नोट डाउन करे हैं जिनमें आपको weighted average number of equity shares की कैलकुलेशन देखनी है। देखिए अब आप लोग इसमें सबसे पहले स्पेशल केस है पार्टली पेड अप शेयर्स का। अगर मान लीजिए कंपनी ने partly paid up shares issue कर रखे हैं तो वेंस की कैलकुलेशन में आपको क्या एक्स्ट्रा करना है, तो वो एक एग्जांपल से बता देता हूँ मैं। एग्जांपल से चीज़ें आसानी से समझ में आएंगे। ये सारे वही एग्जाम्पल है जो मैंने आपको रेगुलर लेक्चर में भी दिए हुए हैं। देखो अब आप लोग पार्टली पेड अप शेयर का मतलब क्या होता है। मान लीजिए कंपनी ने शेयर इशू किया टेन रुपीज़ की प्राइस पे। आपने इलेवेंथ क्लास में ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, पहले शेयर एप्लीकेशन होती है, फिर शेयर अलॉटमेंट, फिर फर्स्ट कॉल, सेकंड कॉल, इस तरीके से ऐसे चलता है प्रोसीजर। तो कंपनी ने टेन रुपीज़ की प्राइस पे शेयर इशू कर दिया और सारा पैसा मंगवा लिया कंपनी ने। पर कुछ शेयर होल्डर्स ऐसे थे जिन्होंने पूरा पैसा पे किया नहीं। मान लो टेन रुपीज़ की जगह उन्होंने अभी तक सिर्फ एट रुपीज़ ही पे करे हैं, तो दो रुपये उनसे अभी आना पेंडिंग है, दो रुपये उन शेयर होल्डर से आना पेंडिंग है, उन्हें हम बोलते हैं पार्टली पेड अप शेयर्स की उन्होंने अभी तक पूरा पैसा दिया नहीं है, ठीक है, पूरा पैसा दिया नहीं है, पार्टली पैसा पे किया। तो अब देखिए एक एग्जांपल से, फर्स्ट अप्रैल को कंपनी के बाद थाउजेंड शेयर्स कंपनी ने इशू करे, सपोज टेन रुपीज़ पे पेड अप वाले उन्होंने दस रुपये पे कर दिए थे और इशू प्राइस भी दस रुपये, कोई दिक्कत नहीं, जितने में इशू करा उतना पूरा पे कर दिया। फिर इसी दिन फर्स्ट अप्रैल को थाउजेंड शेयर्स और इशू करे कंपनी ने, जिन्होंने आठ रुपये ही पे किया और इशू प्राइस वही दस रुपये थी। मतलब थाउजेंड शेयर होल्डर्स ऐसे थे आज के दिन जिन्होंने दस रुपये में से पूरा दस पे कर दिया, यानी पूरा पैसा दे रखा है कंपनी को। और थाउजेंड शेयर होल्डर्स ऐसे हैं जिन्होंने टेन में से सिर्फ एट रुपीज ही पे किया है, यानी कंपनी के पास टोटल शेयर्स फर्स्ट अप्रैल को टू थाउजेंड है, वन लाख रुपीज की हमारी अर्निंग्स है। आप बोलोगे टू थाउजेंड शेयर्स हैं सर, फर्स्ट अप्रैल से एग्जिस्ट करते हैं, टाइम फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, दोनों को twelve by twelve, twelve by twelve करोगे यानी टू थाउजेंड ही आएगा। तो ये हो गया EPS नहीं। यहाँ पे अब आपको ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखना है कि भाई जो थाउजेंड शेयर होल्डर्स थे ना, ये वाले ऊपर वाले, इन्होंने तो पूरे दस में से दस रुपए दे दिए थे, बारह महीनों के लिए तो है ही, तो ये तो आ गए पूरे थाउजेंड। लेकिन जो ये दूसरे थाउजेंड शेयर होल्डर्स हैं, इन लोगों ने तो दस में से केवल आठ रुपए ही दिया है, तो पहले वाले थाउजेंड शेयर होल्डर्स चिल्लाने नहीं लगेंगे कि आप इनको भी पूरा हक दे रहे हो प्रॉफिट में, जबकि इन्होंने तो पूरा पैसा ही अभी तक दिया नहीं है शेयर का, और हमने दस में से पूरे के पूरे दस रुपए दे दिए, हमको भी उतना ही हक मिल रहा है, तो हमें क्या एक्स्ट्रा एडवांटेज मिला, हम भी हमारा पैसा रोक सकते थे। सही बात है कि नहीं है बताओ? आप हो गए तो आप भी लड़ने लगोगे। तो यानी इन दूसरे वाले शेयर होल्डर्स को सिर्फ आठ रुपए जितना हक मिलना चाहिए अर्निंग्स में, तो बस thousand share holders eight by ten कर दोगे, आठ रुपए इन्होंने पे किया आउट ऑफ टेन, तो बस प्रपोर्शनेट करना है आपको, उनको कितना हक देना उसके अकॉर्डिंग, इनटू टाइम फैक्टर तो होना ही है ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, तो ये आ गया एटीन हंड्रेड। तो ये है आपका वेरिएंस जिसके बेसिस पे आप EPS निकाल लोगे कंप्लीट। तो बस यही था पहला special case. Partly paid up share हो तो नंबर ऑफ शेयर्स को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, partly paid up value divided by issue price, variance calculation में पॉइंट खत्म। दूसरा स्पेशल केस देखिए, बोनस इशू। बहुत सिंपल केस है बोनस इशू, बस समझ लो, बाकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो जो मैंने लिखा है वो फॉलो करना आपको, समझने में एक बार आप समझ लीजिए। देखिए बोनस इशू क्या होता है, जब कंपनी अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को विदाउट कंसिडरेशन यानी फ्री में शेयर्स इशू करके दे देती है, फ्री में शेयर्स इशू कर रही है, फ्री में कैसे करेगी सर, रिजर्व्स को कैपिटलाइज करके, बाई कैपिटलाइजेशन ऑफ रिजर्व्स। कई बार पता है क्वेश्चन में क्या लिखा जाता है, क्वेश्चन में लिख देगा कि कंपनी ने वन लाख शेयर्स इशू करे हैं बाई कैपिटलाइजेशन ऑफ रिजर्व्स। अब कहीं पे भी नहीं लिखा बोनस इशू है क्या, पर आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, क्लियर लिखा है by capitalisation of reserve, reserve को कैपिटलाइज करके अगर शेयर इशू हुए हैं इसका मतलब वो बोनस शेयर्स हैं, तो वो आपको खुद को फाइंड आउट करना पड़ सकता है, ध्यान देना इस वर्डिंग पे एग्जाम में आपको। तो कंपनी जब शेयर्स इशू करती है एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, उनसे कोई पैसा नहीं लेती फ्री में बाई कैपिटलाइजेशन ऑफ रिजर्व। तो ऐसा क्यों करती है, क्या होता है वो समझो एक बार। देखिए कंपनी के पास बहुत सारे फ्री रिजर्व्स पड़े हुए हैं, कंपनी ने सोचा फ्री में ऐसे रिजर्व में पैसा पड़ा ही है, एक काम करते हैं जो हमारे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं इनको शेयर इशू कर देते हैं, वो भी खुश हो जाएंगे। हम जब जनरली नॉर्मल शेयर इशू करते हैं तो हमारी एंट्री होती है बैंक टू शेयर कैपिटल, ठीक है, बैंक से पैसा आया शेयर कैपिटल इशू हो गई। जब आप बोनस इशू इशू, हाँ, बोनस इशू लाते हो तो शेयर कैपिटल तो आपकी बढ़ जाती है, बैंक से पैसा तो आ ही नहीं रहा, आपके को क्या करना पड़ेगा, डबल एंट्री मैच करवानी पड़ेगी। तो आप रिजर्व्स डेबिट कर देते हो कि कंपनी ने अपने रिजर्व्स काम में ले लिए, रिजर्व्स में जो फ्री पैसा पड़ा था उसके बदले शेयर इशू करके दे दिए। समझ में आई बात? बस ये होता है बोनस इशू। इसकी अकाउंटिंग वगैरह नहीं देखनी बोनस इशू की, हमें EPS की कैलकुलेशन में इफेक्ट देखना है। तो अब EPS की कैलकुलेशन में बोनस इशू का इफेक्ट क्या आएगा वो अब आपको समझना है, उसको मैं एक एग्जांपल से आपको समझाऊंगा, एग्जांपल से आप समझ पाओगे, फिर अपन रीड आउट कर लेंगे नोट्स में। देखिए कंपनी जो है इसने थाउजेंड शेयर्स फर्स्ट अप्रैल 2001 को इश्यू करे हुए थे, पहले से थाउजेंड शेयर्स हैं कंपनी के पास, ठीक है, आउटस्टैंडिंग। इसके बाद फर्स्ट जुलाई 2001 को कंपनी एक बोनस इश्यू लेके आई वन इस टू फाइव का। अब सर ये वन इस टू फाइव का मतलब क्या है, वन इस टू फाइव इसको रीड करोगे वन फोर फाइव, ठीक है, ये इस टू के साइन का मतलब होता है फोर, ये वाला फोर, फोर का मतलब चार वाला फोर मत समझ लेना, फोर मतलब आ, आपको एक शेयर मिलेगा पाँच के बदले, वन फोर फाइव का मतलब है वन मिलेगा फोर फाइव, पाँच के बदले एक मिलेगा। समझ में आया? इसका मतलब यह है, इस तरीके से रीड करोगे। या फिर ये जो साइन होता है ना, ये डिवाइड के साइन की तरह भी काम करता है, यानी आपको वन बाई फाइव शेयर मिलेंगे। यानी जितने भी शेयर होल्डर्स अभी तक एग्जिस्ट करते ना, करते थे ना, उनके पास जितने शेयर्स थे उसका वन बाई फाइव शेयर्स उनको फ्री में मिलने वाले हैं। यानी थाउजेंड शेयर्स थे तो थाउजेंड का वन बाई फाइव कितना होता है, टू हंड्रेड शेयर्स। तो कंपनी टू हंड्रेड शेयर्स फ्री में इशू करने वाली है शेयर होल्डर्स को। तो अब आप बोलोगे सर इसमें स्पेशल क्या है? आप देखो थाउजेंड शेयर्स जो हैं वो पूरे बारह महीनों के लिए थे, टू हंड्रेड शेयर कंपनी ने बोनस में इशू करे कब, फर्स्ट जुलाई को, तो फर्स्ट जुलाई से ईयर एंड तक नाइन मंथ्स होते हैं, ले लो, ये तो हो गया वेंस। गलत है, ऐसे नहीं ले सकते, ऐसे नहीं ले सकते। तो सर आपने तो अभी तक पढ़ाया है, ये आप गलत पढ़ा रहे हो। नहीं, गलत नहीं पढ़ा रहे हैं, यहाँ कुछ स्पेशल एडजस्टमेंट है, क्यों है उसका रीजन समझना अब आप लोग। देखिए बोनस इशू जो है ना वो कोई पैसे में नहीं हो रहा। आपको ये दो सौ शेयर जो आज आप इशू कर रही है कंपनी, उसके बदले कोई पैसा नहीं आ रहा, ये कोई नॉर्मल इशू नहीं है। इसमें हमने क्या किया, जो कंपनी के रिजर्व थे ना उन्हीं को कैपिटलाइज कर दिया। रिजर्व मान लो पहले वो रिजर्व्स के नाम से आ रहे थे, अब उनका नाम बदल के बैलेंस शीट में काट के शेयर कैपिटल कर दिया। बस इतना ही तो फर्क किया है कंपनी ने, रिजर्व्स का नाम काट के शेयर कैपिटल कर दिया। अब आप मुझे एक बात बताना, अगर आपको थोड़ा लॉजिक समझ में आता है, जो रिजर्व्स होते हैं उस पर हक किसका होता है, मालिक का। रिजर्व्स पे हमेशा हक इक्विटी शेयर होल्डर्स का होता है, इक्विटी शेयर होल्डर ही कंपनी के मालिक होते हैं। ये चीज अगर आपको नहीं पता है तो फिर आप मतलब बिल्कुल ही ऐसी चीज लेवल पे हो कि आपको कुछ नहीं पता फाइनेंस का। आपने इंटर पे एक तरीके से फाइनेंस बिल्कुल नहीं पढ़ा या फाइनल में भी ए एफ एम में कोई फाइनेंस नहीं पढ़ा, क्योंकि जो रिजर्व्स होते हैं उसमें हमेशा इक्विटी शेयर होल्डर्स का हक होता है। रिजर्व्स इक्विटी वालों के ही होते हैं, रिजर्व्स होते ही इक्विटी वालों के, मालिक का होता है रिजर्व, मालिक का ही हक होता है। तो यार ये जो रिजर्व्स थे ना, इन पे इन थाउजेंड इक्विटी शेयर होल्डर्स का तो पहले से ही हक था, आपने उस हक को रिजर्व्स के नाम से शेयर कैपिटल के नाम से दिखा दिया। भाई हक तो वही था ना, उस हक का नाम बदल दिया। भाई रिजर्व्स पे हक तो पहले से इन थाउजेंड शेयर होल्डर्स का था उन रिजर्व्स पे, अब बस उस रिजर्व की जगह आपने काट के शेयर कैपिटल वर्ड कर दिया, उस रिजर्व को शेयर्स में कन्वर्ट कर दिया। क्या बदला? कोई बात नहीं, हक तो उन्हीं का ही है, पहले भी इनका हक था, आज भी इनका हक है, बस नाम हो गया शेयर कैपिटल। यानी आप ये देखो जो बोनस इशू है उसको आप ये मानोगे कि वो पहले से एग्जिस्ट करता था जब से वो शेयर होल्डर एग्जिस्ट करते हैं। भाई उस शेयर होल्डर ने जब से इस कंपनी में पैसा लगाया होगा इन शेयर्स वालों ने, उस दिन से इनका उन रिजर्व्स में हक बन गया था, और रिजर्व्स में हक बन गया था यानी बोनस इशू के अंदर उनका हक पहले से था। हम ये मान के चलेंगे कि वो बोनस शेयर तो पहले से इशू हो रखे हैं, भाई रिजर्व्स तो पहले से थे, उन रिजर्व्स को काट के बस उनका नाम ही तो बदला है, और रिजर्व्स पे तो पहले से इन शेयर होल्डर्स का हक था। समझ में आई बात? यानी वो बोनस इशू पहले से हो रखा है जब से वो शेयर इशू हुए हुए हैं उस शेयर होल्डर को, ठीक है, जब से वो ओरिजिनल शेयर एग्जिस्ट करते हैं जिनके ऊपर बोनस इशू मिला है। सुनना ये वर्डिंग, जब से वो ओरिजिनल शेयर एग्जिस्ट करते हैं जिन पे वो बोनस इशू कंपनी ने दिया है, उस दिन से बोनस शेयर पे आपका टाइम फैक्टर लगता है। तो यानी आपको पता है क्या करना है, बस बोनस शेयर के केस में इनको ऐड कर देना है जिन शेयर्स पे वो मिले हैं और वहाँ से टाइम फैक्टर लेना है। ये बोनस इशू कब हुआ उससे मतलब नहीं है आपका, ठीक है, उस डेट से कुछ नहीं करना। तो टोटल 1200 शेयर 1000 पे तो मिले थे, तो 1200 शेयर हम ये मानेंगे पूरे 12 मंथ्स के लिए हैं, क्योंकि ये 200 शेयर्स रिजर्व्स में से दिए हैं और रिजर्व्स पे इन 1000 शेयर होल्डर्स का पहले से हक था जब से वो शेयर होल्डर है, तो यानी पूरे 12 महीने के लिए हक था। बस ये बोनस इशू भी पहले से, नाम का ही तो इशू है वो नाम, बस उसका रिजर्व के नाम की जगह शेयर कैपिटल नाम कर दिया, हक तो पहले से था शेयर होल्डर का, ये इसके पीछे का लॉजिक है, ठीक है। अब देखिए आप ये जो कर रहे हो ना 1200 शेयर्स, यानी इन 200 शेयर्स को इसमें ऐड कर रहे हो, इसको ऐड करने का एक तरीका, आप डायरेक्टली ऐड मत करना, इसका तरीका क्या है, बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर निकालो। क्या निकालो, बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर निकालो और उसको मल्टीप्लाई कर दो जितने भी शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे before date of bonus issue उससे। आप क्या करो, before date of bonus issue, bonus issue की डेट से पहले जितने शेयर होल्डर्स थे उन्हीं को तो बोनस शेयर मिलेंगे। अगर मैं आपको बोलूँ फर्स्ट सितंबर 2001 को कंपनी मार्केट में एक और नया नॉर्मल इशू लेके आई, क्या बताओ उनको बोनस इशू मिलेंगे इस एग्जांपल में? भाई उनको क्यों मिलेंगे, कंपनी ने तो बोनस फर्स्ट जुलाई को दिया था, तो फर्स्ट जुलाई तक जो शेयर होल्डर एग्जिस्ट करता तो उनको मिल गया बोनस। इसके बाद में जो नॉर्मल शेयर मार्केट में इशू हुए हैं उनको थोड़ी ना बोनस मिलेगा, ऐसी बेवकूफ़ी तो करनी नहीं है हमको। तो यानी जो भी नंबर ऑफ शेयर आउटस्टैंडिंग थे कंपनी के before date of bonus issue, जितने भी शेयर्स थे आउटस्टैंडिंग, उन सब में आप मल्टीप्लाई कर देना बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर। आप शेयर डायरेक्टली ऐड मत करना क्योंकि उसमें गलती हो सकती है, वो अभी मैं बताऊंगा क्या गलती हो सकती है। आप बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर मल्टीप्लाई करोगे। सर बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर क्या होता है, वन प्लस बोनस रेशियो। देखो वन बोनस रेशियो क्या था, वन इज टू फाइव यानी वन बाई फाइव। इसको सॉल्व कर लो, डिवाइड में आ गया फाइव, ये मैथमेटिक्स कर रहा हूँ, फाइव कॉमन फैक्टर आ गया, इसके डिवाइड में कुछ नहीं है तो हम वन मानेंगे, तो वन को कितने टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव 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 टाइम्स, तो फाइव इंटू न्यूमरेटर से कर दो यानी फाइव वन प्लस यहाँ पे फाइव को फाइव से कितने टाइम हम करें कि फाइव फाइव आ जाए यानी वन टाइम, तो वन मल्टीप्लाई बाय न्यूमरेटर में वन, तो ये हो गया सिक्स बाई फाइव। ये मैथमेटिक्स है, ये नॉर्मल फ्रैक्शन सॉल्विंग है जो आपको शायद फोर्थ फिफ्थ क्लास में सिखा दी जाती है। अगर ये भी नहीं आती तो सीखो ये तो, ठीक है, इसकी तो प्रैक्टिस कर लो कम से कम, बचपन की चीज़ है, तो ये तो एकदम नॉर्मल चीज़ है, इसमें ज़्यादा कुछ बताने का नहीं है। तो बोनस फैक्टर क्या होता है आपका, bonus adjustment factor one plus bonus ratio six by five. तो आप जितने भी शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे before date of bonus issue उसको बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दो। अपने एग्जांपल में कितने थाउजेंड शेयर्स थे before date of bonus issue, multiply by bonus adjustment factor, इसको सॉल्व करना, वही देखो 1200 ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आप कुछ नहीं कर रहे, बस शेयर्स एडजस्ट कर रहे हो, शेयर्स जो बोनस वाले शेयर्स हैं उन ओरिजिनल शेयर्स में एडजस्ट कर रहे हो, बस इस तरीके से कर रहे हो। इस तरीके से क्यों कर रहे हैं सर, डायरेक्टली 200 शेयर्स ऐड क्यों नहीं कर रहे, उसका रीजन एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, दूसरा एग्जाम्पल लेके। देखो फर्स्ट अप्रैल को कंपनी ने थाउजेंड शेयर्स इशू करे हुए थे, पहले से थे। फर्स्ट मई को कंपनी ने 500 शेयर्स और इशू करे मार्केट में नॉर्मल इशू, और फर्स्ट जुलाई को बोनस इशू लेके आई कंपनी वन इस टू फाइव का।
अब देखो वन इस टू फाइव का बोनस इशू लेके आई, तो अब बताओ बोनस शेयर्स कितने इशू हुए सर? थाउजेंड पहले थे और फाइव हंड्रेड और इशू करे थे, टोटल फिफ्टीन हंड्रेड शेयर्स थे before date of bonus issue. तो fifteen hundred into one by five यानी थ्री हंड्रेड शेयर्स का बोनस इशू आप बोलोगे। थ्री हंड्रेड शेयर्स का बोनस इशू बोलोगे तो पता है आप क्या गलती कर दोगे जल्दबाजी में, इन थाउजेंड को तो ट्वेल्व बाई ट्वेल्व कर दिया आपने, ठीक है, और इस फाइव हंड्रेड को आप फर्स्ट मई से आए हैं तो आप कर दोगे इलेवन बाई ट्वेल्व, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप पता है इस थ्री हंड्रेड शेयर को क्या कर दोगे, डायरेक्टली ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि थ्री हंड्रेड शेयर्स में तो कुछ शेयर तो इस थाउजेंड शेयर पे मिले हैं जो कि बारह महीने के लिए थे, और कुछ बोनस शेयर मिले फाइव हंड्रेड शेयर्स पे। ये फाइव हंड्रेड शेयर होल्डर्स तो आए फर्स्ट मई को हैं, इस पे आप ट्वेल्व बाई ट्वेल्व कैसे कर सकते हो? इस पे तो जो बोनस इशू है वो भी इलेवन बाई ट्वेल्व होगा, क्योंकि ये खुद फर्स्ट मई से इलेवन मंथ्स के लिए एग्जिस्ट करते हैं। भाई फर्स्ट मई से पहले तो ये खुद ही एग्जिस्ट नहीं करते थे, तो इनका बोनस कहाँ से एग्जिस्ट करेगा, सोचो ना। इस वजह से आप बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर से करोगे तो कभी गलती नहीं होगी। तो बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर आया सिक्स बाई फाइव, तो thousand share into six by five twelve by twelve. फिर जो फाइव हंड्रेड शेयर्स आपने इशू करे थे, ये यहाँ पे five hundred, five hundred share जो आपने इशू करे थे into six by five into eleven by twelve, ये आ जाएगा आपका वेंस। बिल्कुल ईजी है, इसमें आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो बस मैंने यही लिखा है बोनस इशू में आपको ये ध्यान रखना फाइनल क्रक्स, जो भी number of shares outstanding before date of bonus issue थे उनको बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करना वेंस कैलकुलेशन में। बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर का मतलब है वन प्लस बोनस रेशियो, जो कि एक एग्जांपल से मैंने यहाँ पे बताया भी आपको। अब देखिए इसके साथ मैंने इस चार्ट में एक और पॉइंट बनाया है, वो समझ लीजिए। जब भी बोनस इशू होगा आप करंट ईयर का EPS तो निकाल लोगे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। आपको साथ ही में क्या करना पड़ेगा, जो प्रीवियस ईयर का EPS था उसको भी रीस्टेट करना पड़ेगा। प्रीवियस ईयर का भी एक रीस्टेटेड EPS निकालना पड़ेगा। रीस्टेटेड यानी वापस से EPS को रिकैलकुलेट करना पड़ेगा प्रीवियस ईयर का। हाँ तो सर क्या दिक्कत है, प्रीवियस ईयर की अर्निंग और प्रीवियस ईयर के शेयर से डिवाइड करके कर देंगे। अरे वो तो वो EPS है जो प्रीवियस ईयर में कंपनी ने कैलकुलेट किया था, आपको उसको रीस्टेट करना पड़ेगा, उसको वापस कैलकुलेट करना पड़ेगा सही तरीके से। यानी सर पहले कुछ गलती कर दी थी क्या? हाँ, कैसी गलती थी सुनना आप ध्यान से। देखिए हम बोल रहे हैं कि कंपनी ने बोनस शेयर जो इशू करे हैं वो रिजर्व्स में से करे हैं, रिजर्व्स जो हैं उन पे शेयर होल्डर्स का पहले से हक था। तो सर जो शेयर्स पिछले साल एग्जिस्ट करते थे, पिछले साल जो EPS में शेयर्स आए होंगे उनका भी उन रिजर्व्स के अंदर हक था, उनको भी बोनस शेयर इशू होंगे, क्योंकि वो शेयर्स भी तो before date of bonus issue के हैं, उनको तो सबको ही मिला होगा। तो सर उनको भी बोनस मिला होगा तो उनका भी पहले से हक था ना बोनस के ऊपर, ये मान के चलेंगे क्योंकि रिजर्व्स तो तब भी थे तो उनका भी बोनस पे हक था। तो यानी पिछले साल भी number of shares bonus adjustment factor से मल्टीप्लाई करके आने चाहिए थे, और हमने तो पिछले साल नॉर्मल शेयर्स लेके EPS निकाल दिया था क्योंकि पिछले साल पता ही नहीं था कि हम आगे फ्यूचर में बोनस देंगे। तो अब आपको पिछले साल का EPS सही करना पड़ेगा। तो सर यानी पिछले साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट उठाएं, उधर EPS काटें और नया EPS कैलकुलेट करके लिखें, ऐसा करने के नहीं।
ये कोई आपकी ऐसी एरर नहीं है कि जो आपने जानबूझ के करी है, ये आपकी अब एस्टिमेशन एरर जिसे आप बोल सकते हो कि आज के दिन बोनस इशू कर दिया, इसकी वजह से हो रहा है ऐसा। तो आपको बस करंट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो प्रीवियस ईयर का कॉलम बनेगा ना, उसमें प्रीवियस ईयर का रीस्टेटेड वाला EPS दिखाना है, वो वाला नहीं दिखाना जो पिछले फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दिखाया। ये ध्यान रखना जब भी बोनस आपका गिवन हो। तो प्रीवियस ईयर का EPS भी रीस्टेट करोगे, कैसे करोगे? पिछले साल जितने भी नंबर ऑफ शेयर थे उनको बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना, क्योंकि वो तो सारे बिफोर डेट ऑफ बोनस थे, और पिछले साल के प्रॉफिट से डिवाइड करो तो पिछले साल का रीस्टेटेड EPS मिल जाएगा। इसका एग्जाम्पल से समझाता हूँ इसका फर्क क्या पड़ेगा, क्यों कर रहे हैं ऐसा। देखो करंट ईयर में मान लो कंपनी की वन लाख का प्रॉफिट है, प्रीवियस ईयर में भी वन लाख का प्रॉफिट था, number of share thousand thousand same ही थे। करंट ईयर में कंपनी ने 200 का बोनस इशू कर दिया, सब इनको ही मिला है ये मान लेते हैं हम, तो 1200 शेयर्स हो गए। तो करंट ईयर में EPS आ गया 83.33। पिछले साल कंपनी ने कितना EPS दिखाया होगा, वन लाख के प्रॉफिट डिवाइड बाय थाउजेंड यानी 100 का EPS. अब पता है इससे क्या होगा, शेयर होल्डर्स क्या बोलेंगे, यार पिछले साल तो एक शेयर पे 100 की अर्निंग मिल रही थी, इस साल कंपनी के एक शेयर पे 83.33 की अर्निंग मिल रही है, यानी कंपनी की ग्रोथ डाउन हुई है, कंपनी अब बेकार परफॉर्म कर रही है। जबकि ऐसा नहीं है, कंपनी का प्रॉफिट देखो सेम है वन लाख वन लाख, ऐसा तो है ही नहीं। तो ये मिसकम्युनिकेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि पिछले साल का जो प्रॉफिट EPS दिखा रहे हो वो आप, उसमें बोनस फैक्टर आपने कंसिडर नहीं किया। इस बार फ्री में शेयर इशू कर दिए थे तो कोई पैसा थोड़ी आया था, फ्री के रिजर्व वाले शेयर थे, तो ये पिछले साल भी कंसिडर करो ना, तो पिछले साल भी आपको 200 शेयर्स कंसिडर करके पिछले साल का रीस्टेटेड EPS निकालना है, ताकि शेयर होल्डर जब करंट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखें तो उसमें करंट ईयर और प्रीवियस ईयर के कॉलम में जब EPS देखें तो उससे उनको डिसीजन मेकिंग में ऐसा कंफ्यूजन ना हो, उनको करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिले। ये इसका रीजन था जो मैंने आपको समझा दिया। बोनस इशू वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है, ये इसका एडजस्टमेंट था। अब आ जाइए राइट्स इशू में। राइट्स इशू में आप वेंस के कैलकुलेशन में क्या एडजस्टमेंट करोगे? देखिए राइट्स इशू का मतलब है जब आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को शेयर इशू कर रहे हो, बस आपकी बार आप फ्री में नहीं कर रहे, आप उनको लेस देन मार्केट प्राइस पे शेयर इशू कर रहे हो। लेस देन मार्केट प्राइस क्या है, मार्केट में जितने का शेयर मिल रहा है उसे सस्ते में दे रहे हो। मान लो आज के दिन मार्केट में प्राइस है टेन रुपीज, आपने सेवन रुपीज में शेयर देने का वादा कर दिया, आपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को बोला आप लोगों को हम सात रुपए में शेयर इशू कर रहे हैं, तो ये होता है right issue, existing share holders को सस्ते में शेयर देना, मार्केट से सस्ते में देना, फ्री में नहीं, मार्केट से सस्ते में। तो देखो एग्जांपल वही कि दस रुपए की करंट मार्केट प्राइस है, मैं सेवन रुपीज में शेयर इशू कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो राइट इशू में क्या होगा, यहाँ पे अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे तो दस रुपए का शेयर यानी आप सात रुपए में दे रहे हो, तो तीन रुपए का, तीन रुपए का इसमें क्या बोनस एलिमेंट है, फ्री का है। तीन रुपए का जो शेयर है, तीन रुपए का वर्थ जितना शेयर है, थ्री रुपीज की वर्थ जितना जो शेयर है वो तो फ्री एलिमेंट है ना, बोनस एलिमेंट है, फ्री में मिल रहा है शेयर होल्डर्स को, यानी वो बोनस को रिफ्लेक्ट कर रहा है। यानी राइट इशू में बोनस एलिमेंट छुपा हुआ होता है, और बोनस एलिमेंट है तो जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे before date of bonus issue उनको एडजस्ट करना पड़ेगा, बिल्कुल सेम बोनस इशू वाला इंपैक्ट देना पड़ेगा फिर यहाँ पे, ठीक है। अगर ऐसा नहीं होता, नॉर्मल इशू प्राइस पे इशू करते मार्केट में जितनी प्राइस है तो हम नॉर्मल इशू की तरह ट्रीट कर लेते, पर राइट इशू में क्या है, बोनस एलिमेंट छुपा हुआ है, आपको समझ में आ गया होगा। इसलिए जैसे बोनस में हम एडजस्टमेंट करते थे वैसे ही राइट इशू में भी एडजस्टमेंट होगा। इसके अंदर बोनस एलिमेंट है तो एडजस्टमेंट होगा। कैसे होगा, जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे बिफोर डेट ऑफ राइट, बस वर्डिंग बदल जाएगी, बिफोर डेट ऑफ बोनस की जगह बिफोर डेट ऑफ राइट इशू, जो भी नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे उनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, राइट एडजस्टमेंट फैक्टर। इसका नाम बदल दिया अब right adjustment factor वेंस कैलकुलेशन में। और सेम ऐसे ही प्रीवियस ईयर का EPS भी हमें रीस्टेट करना पड़ेगा। प्रीवियस ईयर में जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स थे उनको राइट एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करके। कंसेप्ट दोबारा बताने की जरूरत नहीं है, अभी बताया, सेम लॉजिक अप्लाई होगा। अब यहाँ पे करने का तरीका अलग हो जाएगा। क्यों अलग हो जाएगा? क्योंकि जो राइट एडजस्टमेंट फैक्टर है ना वो इतनी आसानी से नहीं निकलेगा। बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर तो बहुत आसानी से मिल गया था आपको, राइट एडजस्टमेंट फैक्टर निकालने का एक अलग लॉजिक चलता है, अलग तरीके से निकलता है। क्या अलग तरीका है, क्यों अलग तरीका है, वो सब मैं आपको एक एग्जांपल से समझाऊंगा जो यहाँ पे मैंने नोट डाउन किया है। देखिए एग्जाम्पल क्या है, कंपनी का फाइनेंशियल ईयर है फर्स्ट जनवरी 2001 से थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2001, यानी कैलेंडर ईयर कंपनी फॉलो कर रही है। ए लिमिटेड जो कंपनी है उसके थाउजेंड इक्विटी शेयर्स आउटस्टैंडिंग थे फर्स्ट जनवरी को, ठीक है, पहले से एग्जिस्ट करते हैं ये। थर्टी फर्स्ट मार्च 2001 यानी बिगिनिंग ऑफ द ईयर से थ्री मंथ्स बाद कंपनी ने राइट इशू किया one new share for each five outstanding share, यानी वन इस टू फाइव के रेशियो में राइट इशू। इसके बाद मार्केट प्राइस जो राइट इशू से पहले थी वो दस रुपये, राइट इशू की जो एक्सरसाइज प्राइस है वो सात रुपये दी, यानी दस रुपये का शेयर सात रुपये में देने की बात कर रहा हूँ। प्रॉफिट एट्रीब्यूटेबल दे रखा है करंट ईयर का और प्रीवियस ईयर का, बेसिक EPS निकलवा रहा है, ये सब बात की बात है, पहले हमें समझना है राइट एडजस्टमेंट फैक्टर वाली चीज, तो जो मैंने आपको समझाई थी। देखो अब वन इस टू फाइव का आपने राइट इशू लेके आए हो, अब आपके मन में आएगा कि सर ये तो राइट इशू है, राइट इशू में तो ठीक है नॉर्मल इशू है, पैसा ले रहे हो ना आप सामने वालों से, तो आप नॉर्मल तरीके से कर लो, थाउजेंड शेयर्स पूरे बारह महीनों के लिए रहे, और जो राइट इशू है one by five, two hundred shares आया, टू हंड्रेड शेयर्स जो हैं वो आपके थर्टी फर्स्ट मार्च से थर्टी फर्स्ट दिसंबर यानी नाइन मंथ्स के लिए रहे, तो इस तरीके से वेंस निकालो। ऐसा नहीं हो सकता, मैंने बोला ना राइट इशू में क्या है, बोनस एलिमेंट छुपा हुआ है, तो उसका एडजस्टमेंट देना पड़ेगा। यानी सर इसमें बोनस है ना, तो एक काम करो फिर जैसे हम बोनस एडजस्टमेंट फैक्टर निकालते थे वैसे कर लो, वन इस टू फाइव का रेशियो है राइट का, तो one plus one one by five ये कर लो, तो ये आ गया सिक्स बाई फाइव, और इसको आप जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स हैं उससे एडजस्ट करके निकाल लो, तो ये भी गलत हो जाएगा। ये गलत क्यों होगा? क्योंकि यार ये वन इस टू फाइव यानी टू हंड्रेड शेयर्स आएगा। क्या पूरे के पूरे टू हंड्रेड शेयर्स हमने फ्री में देने की बात करी है? नहीं, हमने दस रुपए का शेयर सात रुपए में देने की बात करी है, यानी इसमें से सिर्फ थ्री रुपीज़ का कंपोनेंट वाले शेयर, सिर्फ थ्री रुपीज़ के कंपोनेंट वाले शेयर फ्री हैं, बाकी तो पैसे में इशू हो रहा है। तो जो पैसे में इशू हो रहा है वो तो नॉर्मल इशू है, पूरा का पूरा बोनस थोड़ी ना है वन इस टू फाइव, इसमें से कुछ बोनस का पोर्शन है तो वो अलग तरीके से निकालना पड़ेगा। तो अब मैं आपको सिखाऊंगा राइट एडजस्टमेंट फैक्टर कैसे निकालना है। मैंने बताया कि वो तरीके क्यों फॉलो नहीं किए जा सकते थे, अब किस तरीके से निकालना है वो समझो। अब ये निकालना सीखना है उससे पहले एक पॉइंट मैं आपको सिखाता हूँ, फिर हम देखेंगे राइट एडजस्टमेंट फैक्टर। तो सबसे पहले आप निकालोगे theoretical ex right value per share. अब सर ये क्या होती है theoretical ex right value per share? इसका मतलब है कि जैसे ही राइट इशू कंप्लीट हो जाएगा तो उस दिन के बाद मार्केट में शेयर की क्या प्राइस हो जाएगी। तो सर वो हमें क्या पता, हमने फ्यूचर थोड़ी ना देखा है, तभी तो हम इसे बोलते हैं थियोरेटिकल प्राइस।
थियोरेटिकल एवरेज हमारे अकॉर्डिंग क्या प्राइस हो सकती है, आप थियोरेटिकल एक बार निकाल के तो देखो। एक्स राइट यानी पोस्ट राइट, राइट इशू के बाद वाली शेयर की प्राइस, जो कि हम पूरा का पूरा ए एफ एम में इसको डिटेल में पढ़ते हैं, डिस्क-, अ, डिसीजन मेकिंग के लिए, वहाँ डिटेल में इसका कंसेप्ट आएगा। उतना डिटेल में यहाँ डिस्कशन नहीं करना, यहाँ जितना काम का उतना बताऊंगा, क्योंकि ये इंडेक्स का पार्ट नहीं होता, बस ये वहाँ से उठा के यहाँ समझाया जाता है राइट इशू का एडजस्टमेंट करने के लिए। तो अब ये क्या है थियोरेटिकल एक्स राइट वैल्यू, दोबारा एक बार एक एग्जाम्पल से बताता हूँ। कंपनी थर्टी फर्स्ट मार्च को राइट इशू ला रही है, first January beginning of the year था, थर्टी फर्स्ट दिसंबर ईयर एंड है। तो मान लीजिए कंपनी फर्स्ट जनवरी को राइट इशू का अनाउंसमेंट कर रही है, अनाउंसमेंट करती है, उसके एक दो महीने के अंदर कंपनी राइट इशू कर देती है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को राइट इशू करेगी कंपनी। तो अनाउंसमेंट जनरली एक दो तीन महीने पहले तक कंपनी करती है, इससे पहले नहीं करती। तो जैसे ही कंपनी राइट इशू का अनाउंसमेंट करती है ना, तो लोगों की शेयर की डिमांड बढ़ जाती है उस कंपनी की। यार लोग सोचते हैं कि दस रुपए का शेयर सात रुपए में ब-, मिलेगा, तो कम-, लोग है ना शेयर की प्राइस बढ़ाना चालू कर देते हैं। डिमांड बढ़ेगी तो शेयर की प्राइस बढ़ जाती है मार्केट में, तो प्राइस बढ़ने लगती है। जैसे ही थर्टी फर्स्ट मार्च आएगा, कंपनी राइट इशू के अंदर शेयर इशू करके दे देगी लोगों को सात सात रुपए के अंदर। तो लोग पता है क्या करेंगे, लोगों ने इस कंपनी के शेयर खरीदना क्यों चालू किए थे, क्योंकि उनको लगा था सस्ते में फिर कंपनी दे देगी राइट इशू के अंदर, उनको मार्केट में बेच के हम निकल के प्रॉफिट कमा लेंगे। तो जिस दिन राइट इशू होता है ना, शेयर होल्डर कंपनी का प्रॉफिट, आ, जो शेयर है वो बेचना चालू करते हैं और उससे कंपनी के जो शेयर की प्राइस है वो गिरने लग जाती है मार्केट में। तो राइट इशू के बाद, राइट इशू के बाद कंपनी की शेयर की मार्केट में प्राइस गिरना चालू हो जाती है। तो आपको बस वही निकालना है कि राइट इशू के बाद मार्केट में शेयर की क्या प्राइस हो सकती है, जिसे हम बोलते हैं theoretical ex right value per share. बहुत ईजी है निकालना, कैसे निकालोगे आप देख लो। राइट इशू के बाद कंपनी की जो शेयर्स की वर्थ कितनी हो जाएगी, एवरेज वर्थ, वो निकाल लो। यानी सर अभी थाउजेंड शेयर्स है कंपनी के, उनकी मार्केट प्राइस कितनी है, टेन पर शेयर। प्लस इसके बाद देखिए कंपनी राइट इशू में कितने शेयर्स ला रही है, टू हंड्रेड शेयर्स, और एक शेयर कितने रुपए में इशू करी है, सात रुपए के अंदर। तो बस यही तो एक वर्थ है कंपनी की शेयर्स की। Divide by total share thousand plus two hundred, तो ये आ गई रुपीज नाइन पॉइंट फाइव। ये होगी एक्स राइट थियोरेटिकल वैल्यू आपके अकॉर्डिंग कि राइट इशू के बाद मार्केट में नाइन पॉइंट फाइव प्राइस हो सकती है। अब राइट एडजस्टमेंट फैक्टर पता है कैसे आएगा, कंपनी के शेयर की जो करंट मार्केट प्राइस क्या थी before right issue, ten divided by theoretical ex right. यानी बिफोर राइट प्राइस क्या थी, जिसे आप कम राइट प्राइस भी बोलते हो। कम राइट क्यों, क्योंकि यहाँ जो प्राइस होती है ना, जब राइट इशू से पहले की ये प्राइस मार्केट में बढ़ने लगती है। बढ़ने क्यों लगती है, क्योंकि इसके अंदर राइट का कंपोनेंट इंक्लूड होने लगता है। शेयर होल्डर्स को लगता है कि कंपनी राइट इशू देगी तो बेनिफिट होगा, तो बेनिफिट होगा, उस चक्कर में लोग शेयर खरीदना चालू करते हैं, उस चक्कर में प्राइस बढ़ाते हैं। तो हम बोलते हैं कि इस प्राइस के अंदर राइट का कंपोनेंट इंक्लूडेड है, इसलिए इसे हम कम राइट प्राइस बोलते हैं। तो यानी ये जो मार्केट प्राइस है कम राइट है before right issue, divide by ex right post right, right issue होने के बाद क्या प्राइस हो जाएगी, ये होता है राइट एडजस्टमेंट फैक्टर। तो इसका कोई लॉजिक है क्या राइट एडजस्टमेंट फैक्टर ये निकालने का फॉर्मूला जो आपने बोला मार्केट प्राइस जो अभी है divide by theoretical ex right, logic है, बिल्कुल लॉजिक है, समझना ये लॉजिक समझने के लिए आप सुनिए।
कंपनी के शेयर की बिफोर राइट इशू प्राइस कितनी थी? दस रुपए। जैसे राइट इशू कंप्लीट हुआ, शेयर की प्राइस कितनी हो जाएगी? 9.5 हमारे अकॉर्डिंग। यानी आप बताओ एक शेयर होल्डर ने, एक शेयर होल्डर ने कितने का फायदा किया, कितने का आपको फायदा लग रहा है कि उस शेयर में राइट की वजह से कितना फायदा हुआ कि भाई जो 9.5 की शेयर वर्थ करता था, अगर कंपनी राइट इशू नहीं करती, राइट इशू के बाद शेयर की प्राइस 9.5 नॉर्मल प्राइस पे आ रही है ना, जिसके अंदर कोई राइट कंपोनेंट नहीं है, जिसके अंदर कोई राइट कंपोनेंट इंक्लूडेड नहीं है, यानी बिना राइट कंपोनेंट के शेयर की जो एक्चुअल वर्थ है वो 9.5 होनी चाहिए। लेकिन राइट इशू की वजह से शेयर होल्डर ने प्राइस बढ़ा बढ़ा के टेन रुपीज़ करवा दी, यानी राइट इशू की जो वर्थ थी शेयर होल्डर्स की नज़र में पॉइंट फाइव रुपीज़ थी, शेयर होल्डर्स की वर्थ में पॉइंट फाइव थी। तो सर राइट इशू की वर्थ का मतलब क्या है, यानी शेयर होल्डर को जो सस्ता शेयर मिल रहा था ना राइट इशू के अंदर, तो उनको लग रहा था कि उससे हमें पॉइंट फाइव रुपीज़ का बेनिफिट हो रहा है, पॉइंट फाइव का बेनिफिट हो रहा है, तो वही तो बोनस एलिमेंट था, वही तो बोनस एलिमेंट है। तो बस यही बोनस एलिमेंट है कि नाइन पॉइंट फाइव के शेयर पे आपको टेन रुपीज़ में जा रहा है वो शेयर, यानी पॉइंट फाइव का बोनस एलिमेंट है। समझ में आ गया एक शेयर के ऊपर। तो इसको कंसेप्ट मैंने बता दिया, याद रखने का सिंपल सा तरीका है, ऊपर बड़ी वाली प्राइस आएगी नीचे छोटी। कई बार क्या है हम एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ऊपर थियोरेटिकल प्राइस आएगी कि नीचे आएगी थियोरेटिकल प्राइस, तो ऊपर बड़ी आएगी हमेशा और नीचे छोटी आएगी, ये ध्यान रखना, ठीक है, ये हमेशा होगा। क्लियर है? तो ये हो गया आपका राइट एडजस्टमेंट फैक्टर, ये आपका राइट एडजस्टमेंट फैक्टर है, तो यही मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया है। राइट एडजस्टमेंट फैक्टर के लिए थियोरेटिकल एक्सरसाइज वैल्यू निकालोगे, जो कि existing share into existing market price plus right shares into right issue price divide by total shares. और राइट एडजस्टमेंट फैक्टर कैसे आएगा, market price divided by theoretical exercise value. तो ये आप राइट एडजस्टमेंट फैक्टर इस एग्जाम्पल में अपन ने निकाला अपने क्वेश्चन के अंदर। अब देखिए, अब आपको EPS निकालना है, तो करंट ईयर की EPS में मैंने क्या बोला, राइट एडजस्टमेंट फैक्टर को नंबर ऑफ शेयर जो आउटस्टैंडिंग थे before date of right issue उससे मल्टीप्लाई कर देना। तो आप लोगों के मन में क्या आएगा, sir before date of right issue thousand shares थे, तो हम thousand shares into right adjustment factor into ये पूरे बारह महीनों के लिए, ठीक है, बारह महीनों के लिए तो है ये शेयर्स, तो थाउजेंड वाले तो, और ऊपर प्रॉफिट करंट ईयर का ले लिया। क्या ये सही है? गलत है ये। तो गलत क्यों है? बोनस में ऐसे ही तो करवाया था आपने, जो फैक्टर था उससे मल्टीप्लाई कर दो फिर टोटल ईयर का लगा दो। यहाँ सुनना ध्यान से, ये जो राइट एडजस्टमेंट फैक्टर आया है ये सिर्फ बोनस कंपोनेंट को रिफ्लेक्ट कर रहा है। राइट इशू में क्या बताओ, केवल फ्री का कंपोनेंट था? नहीं, उसके अंदर पैसे वाला कंपोनेंट भी तो था, वो तो नॉर्मल इशू ऑफ शेयर्स है, तो वो भी तो कंसिडर करो, तो वो भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा। तो ये अगर आप ऐसा करते हो ना, तो अब उसमें पैसे वाला कंपोनेंट क्या है वो अलग से और निकालना पड़ेगा। और जिस दिन राइट इशू हुआ यानी थर्टी फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर नाइन मंथ्स के लिए वो शेयर्स आपको वेटेड एवरेज करने पड़ेंगे, क्योंकि इससे तो केवल बोनस वाले शेयर्स का इफेक्ट आया है, बोनस शेयर्स का इफेक्ट आया है जो बोनस एलिमेंट था। अब वो शेयर्स कैसे निकालूं कि जो अदर देन बोनस वाले थे, तो वो बिना बात की कैलकुलेशन ना इंस्टीट्यूट करवाता, उससे आपके स्टेप्स बढ़ते हैं, वो कैलकुलेशन करने में टाइम भी लगेगा, तो वो इंस्टीट्यूट भी नहीं करवाता, ना ही इंस्टीट्यूट उसका कहीं डिस्कशन करता है। तो अपन उस पर नहीं जाते, इंस्टीट्यूट उसका एक शॉर्टकट निकालता है। इंस्टीट्यूट क्या बोलता है, एक दूसरा तरीका है इसके लिए।
आप क्या करो, thousand shares into ten into ten divide by nine point five, यानी राइट एडजस्टमेंट फैक्टर कर दो, यानी आपने जो before date of right, uh, shares bonus, uh, right before date of right issue जो शेयर्स एग्जिस्ट करते थे उनको राइट एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, यानी ये टोटल शेयर्स आ गए इंक्लूडिंग बोनस। इनको आप ले लो till date of right issue तक, राइट इशू किस दिन हुआ उस दिन तक आप वेटेड एवरेज कर दिया टाइम फैक्टर से, ठीक है। इसके बाद कि इसके बाद जो दिन आया यानी थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद बताओ जो ओरिजिनल शेयर थे थाउजेंड वो तो एग्जिस्ट करेंगे ही, साथ में जो बोनस एलिमेंट था वो भी एग्जिस्ट करेगा, और जो शेयर्स एक्चुअल में राइट में पैसे के बदले इशू हुए हैं वो भी एग्जिस्ट करेंगे, यानी टोटल शेयर्स एग्जिस्ट करेंगे इसके बाद तो, यानी thousand plus two hundred directly twelve hundred कर लो ना इंटू नाइन बाई ट्वेल्व, यानी इसका जो एडजस्टमेंट है वो इस तरीके से होगा कि जो भी equity shares outstanding before date of right issue थे उनको आपको राइट एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है into number of month till date of right issue, right issue की डेट तक divide by twelve, plus total number of shares including right issue after right issue into number of months after right issue divide by twelve. पूरा लॉजिक समझा दिया। तो बस इस तरीके से आप EPS निकालोगे करंट ईयर का। प्रीवियस ईयर का ओरिजिनल EPS ये था, और प्रीवियस ईयर का रीस्टेटेड EPS कैसे आएगा, जितने भी नंबर ऑफ शेयर्स है डायरेक्टली उनको राइट एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करो, बस इतना ही होगा प्रीवियस ईयर में। तो ये था आपका राइट इशू वाला केस। इसी के साथ बेसिक EPS का पूरा कंसेप्ट आपका कंप्लीट होता है, जो मैंने आपको पूरा एक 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 एग्जाम्पल के साथ बता दिया है। अब एक और पॉइंट आ जाइए। अब आप बेसिक EPS के अंदर एक छोटा सा पॉइंट हो रहा है, स्पेशल केस है। अगर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स आपको दे रखे हैं कि पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स है, तो उस केस में आप बेसिक EPS कैसे निकालोगे। देखिए अब सर ये पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं। पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स इसके नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए। पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स यानी ऐसे प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, ऐसे प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग्स में भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं। सर अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग्स का मतलब यानी वो अर्निंग्स जो आपका इक्विटी वालों का डिविडेंड बांटने के बाद, देखो कंपनी क्या करती है, कंपनी का मैं आपको तरीका बताता हूँ रन करने का, एक एग्जाम्पल से समझना। कंपनी के पास पैट कमाया कंपनी ने वन लाख का, तो प्रेफरेंस का डिविडेंड मान लो इसमें से फाइव लाख पे कर दिया, फिर नाइन्टी फाइव थाउजेंड बचा है, इसे आप बोल देते हो कि profit available to equity share holders, ये तो आप सीखे थे अभी तक। लेकिन अब देखो इसमें से कंपनी ने इक्विटी वालों को डिविडेंड पे किया, मान लो थाउजेंड शेयर्स थे, फिफ्टीन रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड दिया इक्विटी वालों को, फिफ्टीन थाउजेंड का डिविडेंड पे कर दिया। कंपनी के पास अर्निंग्स कितनी बची, एट्टी थाउजेंड की, जिसे आप क्या बोलते हो अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग, यानी ऐसी अर्निंग जो कंपनी के पास बच गई अभी तक बांटी नहीं है कंपनी ने, या फिर रिटेन्ड अर्निंग्स। यही आपके रिजर्व्स होते हैं, ये आपके रिजर्व्स होते हैं, इन पे कंपनी का हक होता है। तभी तो हम पता है क्या करते थे, इक्विटी को जो बांट दिया वो, और ये, ये सारा पैसा इक्विटी का ही तो है, इसलिए डायरेक्टली ये जो नाइन्टी फाइव थाउजेंड था इसे हम profit available to equity share holder बोल देते थे। भाई यही तो अर्निंग्स हैं जो इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल है, इसमें इक्विटी वालों को बांटो या मत बांटो, पैसा तो उन्हीं का ही है, तो बांट दिया वो पैसा भी उनका है, और जो नहीं बांटा रिटेन्ड अर्निंग में हो गया वो रिजर्व के नाम से उनका है, जिसे आप अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग बोलते हो। अब मान लो कंपनी ने मान लो पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर्स इशू कर रखे हैं फोर हंड्रेड, इसका मतलब ये है, ये लोग क्या बोलेंगे कि ये जो प्रॉफिट आया नाइन्टी फाइव थाउजेंड, इसमें इक्विटी वालों को प्रॉफिट बांट दो, फिर जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग बचेंगी ना इसमें आप इक्विटी वालों को पैसा दोगे और उसमें से हम भी कुछ हिस्सा लेंगे, मतलब इक्विटी वालों को डिविडेंड बांटने के बाद जो प्रॉफिट बचेगा उसके अंदर भी हम लोगों को हिस्सा चाहिए, उसके अंदर भी हम लोगों को हिस्सा चाहिए। वो लोग होते हैं पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं रिमेनिंग प्रॉफिट में भी, रिटेन्ड अर्निंग में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। उस केस में आप बताओ आप इक्विटी शेयर वालों का EPS कैसे निकालोगे, दिक्कत आएगी। क्यों? क्योंकि पहले ये 95,000 पूरा इक्विटी का होता तो कोई दिक्कत नहीं थी। अब पता है क्या होगा, इस 95,000 में 15,000 तो चलो इक्विटी को चला गया, पर अभी 80,000 में से कुछ इक्विटी वालों को बांटना है और कुछ प्रेफरेंस वालों को बांटना है। तो सर ये जो प्रेफरेंस वालों को बांटना है ये हटाना पड़ेगा, तभी तो हमें पता चलेगा कि इक्विटी वालों के लिए टोटल कितना है, क्योंकि इसमें से भी अब प्रेफरेंस वालों को कुछ बटेगा। तो एक मैथमेटिकल इक्वेशन बन के सॉल्व होगा क्वेश्चन, कैसे होगा वो अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो इसके लिए आपको तीन स्टेप्स में वर्किंग करनी है, बहुत ईजी होता है। सबसे पहले आप अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग्स निकाल लीजिए, पैट माइनस जो भी प्रेफरेंस को डिविडेंड बांटा और जो भी इक्विटी को अपने डिविडेंड बांट दिया एक बार के लिए, तो ये रिटेन्ड अर्निंग है। अब ये जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड या रिटेन्ड अर्निंग है इसमें से इक्विटी वाले भी का भी हिस्सा है और कुछ प्रेफरेंस वाले भी हिस्सा मांगेंगे, क्योंकि ये पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस है। तो यानी अब आपको ये जो 80,000 हमारे केस में था इसको बांटना पड़ेगा। तो बांटेंगे कैसे सर? उसका एक एग्रीमेंट होता है इनके साथ, एग्रीमेंट प्रेफरेंस वालों के साथ होगा, पार्टिसिपेटिंग उनको मान लो ऐसा बोला हुआ है जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग बचेगी उसमें इक्विटी वालों को जितना हम बांटेंगे उसका 50% आप लोगों को दिया जाएगा। तो मान लेते हैं, अब आपको अज्यूम करना पड़ेगा, मान लो क्वेश्चन में ऐसे ही लिखा आएगा तो आप अज्यूम कर लो इक्विटी वालों को हम पर शेयर एक्स रुपीज़ देंगे, पर शेयर एक्स देंगे, तो बताओ प्रेफरेंस वालों को क्या मिलेगा पर शेयर इस 80,000 में, point fifty x, fifty percent of x, जो एग्रीमेंट में लिखा है वो फॉलो करना है बस। अब आपको इसके अकॉर्डिंग इक्वेशन बना लेनी है। इक्वेशन कैसे बनाओगे, बहुत सिंपल है। ये 80,000 बांटना है ना, तो 80,000 किसमें बटेगा सर, एक्स रुपीज़ पर शेयर तो इक्विटी वालों को और point five zero x rupees per share preference वालों को। इक्विटी के कितने शेयर्स थे कंपनी के पास, 1000 शेयर्स, तो 1000 into x plus point five zero x किसमें बटेगा, प्रेफरेंस, प्रेफरेंस के कितने शेयर्स थे, 400, तो 400 इंटू पॉइंट फाइव जीरो एक्स, ये टोटल पैसा 80,000। बस इस इक्वेशन को आप सॉल्व कर लो। इसको सॉल्व किया तो एक्स आ रहा है 66.67 पर शेयर। एक्स का मतलब क्या था, allocation per equity share. Equity वालों का इस अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग में 66.67 पर शेयर जितना हक है। तो आप बताओ इक्विटी वालों का EPS निकाल सकते हो सर? अब हम टोटल निकाल लेंगे फिर कैलकुलेट करेंगे, इतनी जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट भी निकाल सकते हो। आप डायरेक्ट कैसे निकाल सकते हो देखना। इक्विटी वालों का देखो आप लोग, देखो इक्विटी वालों को आपने क्या क्या हक दिया। ये जो प्रॉफिट था इसमें से फिफ्टीन रुपीज़ पर शेयर का एक डिविडेंड बांट दिया, ये भी इक्विटी की अर्निंग से बांट दी तो क्या हो गया है, तो उनकी अर्निंग्स ना पर शेयर। इसके अलावा इस 80,000 की अर्निंग्स में 66.67 पर शेयर अर्निंग है, तो इक्विटी की टोटल अर्निंग पर शेयर आप बता सकते हो डायरेक्टली, बिल्कुल 15 ये और 66.67 ये डायरेक्टली भी निकाल सकते हो। आपको पूरी डिटेल कैलकुलेशन करनी है तो वो भी कर सकते हो कि 80,000 66.67 पर शेयर आया 1000 शेयर से मल्टीप्लाई किया तो इस अर्निंग्स में से इक्विटी का कितना हक है, 15,000 ये है, डिवाइड बाय वापस नंबर ऑफ इक्विटी शेयर करो तो भी सेम आंसर आएगा। तो आप डायरेक्टली निकाल लो, आपको इसके लिए बस मैथ्स आनी चाहिए, अगर मैथ्स क्लियर है तो डायरेक्टली आप कर लोगे। तो 15 तो जो डिविडेंड इक्विटी वालों को बांटा वो, और जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड अर्निंग्स थी उसमें इक्विटी का हक कितना है, sixty six point six seven, ये आ गया EPS। बहुत ईजी है। तो आप इक्वेशन बनाओगे, इक्वेशन कैसे बनाओगे, अलोकेशन पर इक्विटी शेयर को हमेशा एक्स अज्यूम करना, अलोकेशन पर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर कैसे आएगा, as per information given in question, तो आपकी इक्वेशन बन जाएगी। थर्ड स्टेप में फिर आप बेसिक EPS क्या बताओगे, dividend distributed per equity share plus allocated undistributed earnings per equity share, जो एक्स आपने यहाँ से सॉल्व कर लिया होगा स्टेप 2 में। ये हो गया टॉपिक आपका कंप्लीट। अब आ जाइए नेक्स्ट डाइल्यूटेड EPS. देखिए हमने बात करी थी कि EPS जो है दो तरीके का है, बेसिक और डाइल्यूटेड। दोनों ही आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यानी पी एंड एल के फेस पे प्रेजेंट करने हैं। ऑलरेडी मैंने आपको दिखाया अभी। बेसिक EPS का सारा डिस्कशन कर लिया, बिल्कुल नॉर्मल EPS निकालना था, जो भी एडजस्टमेंट्स वगैरह होने थे सब अपन ने बातें कर ली। अब डाइल्यूटेड EPS की और बात कर लेते हैं जिसके ऊपर जनरली क्वेश्चन बनता है। और डाइल्यूटेड EPS देखिए कुछ स्टूडेंट्स को लगता है यार ये बहुत अजीब या टफ टॉपिक है, तो मैं आपको बता दूं अगर बेसिक EPS समझ आ गया ना तो डाइल्यूटेड तो बेसिक से भी ज़्यादा आसान है। इस डाइल्यूटेड EPS का बस एक बार आपको कंसेप्ट समझ लेना है कि डाइल्यूटेड EPS होता क्या है। एक बार अगर आपको समझ आ गया कि डाइल्यूटेड होता क्या है तो ये तो बहुत आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत ईजी है। आपको अभी मैं बताऊंगा, आपको खुद को लगेगा क्या ही था इसके अंदर। और जो रेगुलर लेक्चर में अपने क्वेश्चंस करें हैं, पूरा पढ़ा है डिटेल में, उनको तो मालूम है कि कुछ था ही नहीं, एकदम ईजी टॉपिक था ये पूरा का पूरा। तो सबसे पहले अपन डाइल्यूटेड EPS की बात करते हैं। डाइल्यूटेड EPS होता क्या है, तो इसमें डाइल्यूटेड वर्ड समझो। डाइल्यूटेड वर्ड का मीनिंग क्या होता है, तो डाइल्यूटेड वर्ड का मीनिंग होता है किसी चीज़ में गिरावट आना या किसी चीज़ की कमी होना। किसी चीज़ में गिरावट आना या किसी चीज़ की कमी होना, उसे हम बोलते हैं डाइल्यूटेड, उसे हम बोलते हैं डाइल्यूट होना। तो डाइल्यूटेड EPS का मतलब है कि कंपनी का जब बेसिक EPS, कंपनी का बेसिक EPS में अगर गिरावट आएगी, कंपनी का बेसिक EPS अगर कम होगा, कंपनी का अगर बेसिक, बेसिक EPS कम हो सकता है तो आपको शेयर होल्डर को बताना पड़ेगा। कंपनी ने कुछ ऐसे कर्म कांड कर रखे हैं, कंपनी ने ऑलरेडी कुछ ऐसे कर्म कांड कर रखे हैं, इस वर्ड पे आपका फोकस होना चाहिए। कंपनी ने कुछ ऐसे कर्म कांड कर रखे हैं जिससे कि कंपनी का बेसिक EPS गिर सकता है, जिससे कि कंपनी का बेसिक EPS गिर सकता है, कम हो सकता है। तो आपको एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को बताना पड़ेगा कि मान लो आज तो आप, आज तो आप लोगों की जो बेसिक अर्निंग पर शेयर है वो रुपीज़ हंड्रेड है, पर हमने, मैं हूँ कंपनी, मैंने ऐसा कांड कर रखा है जिससे आप लोगों की अर्निंग पर शेयर एट्टी रुपीज़ भी आ सकती है। तो ये एट्टी रुपीज़ क्या है, डाइल्यूटेड EPS। बस ये है इसका कंसेप्ट। इसको मैं और जनरल एग्जांपल से आपको बताता हूँ और अच्छे से आपको समझ में आएगा।
देखिए इसको जनरल एग्जांपल से आप समझिए। जैसे मान लीजिए मैंने आपको वो एक एग्जांपल दिया था क्लास में कि अपना मेरे घर पे एक दूध वाला दूध देने आता है, कंटेनर में भर के लाता है। तो एक दिन उस दूध वाले ने क्या किया, उस कंटेनर में पानी मिला दिया, ठीक है, दूध के कंटेनर में पानी मिला दिया, तो उससे क्या हो गया, दूध पतला हो गया। दूध पतला हो गया मतलब उस कंटेनर में दूध की गिरावट हो गई, दूध की कमी आ गई, पानी बढ़ गया ना, दूध की कमी हो गई, दूध की कमी हो गई। तो क्या हुआ यहाँ पे, दूध वाले ने कांड किया, कांड किया उसने क्या, पानी मिलाने का, पानी मिलाने का जैसे कांड किया उसमें दूध की कमी हो गई। तो सेम ऐसे ही कंपनी ने कुछ कर्म कांड कर रखे हैं जिससे उसका बेसिक EPS कम हो जाएगा, तो शेयर होल्डर्स को वो रिपोर्ट होना चाहिए ताकि वो टाइम पे डिसीजन मेकिंग कर सके। तो सर कंपनी ऐसा क्या कर्म कांड करती है, तो उस कर्म कांड का कोई नाम भी तो होगा कि कंपनी क्या कर्म कांड कर रही है। भाई इंसान कोई कांड करता है समझ में आता है, कंपनी क्या कर रही है। तो कंपनी जो कर्म कांड करती है जिससे की वजह से कंपनी का बेसिक EPS गिर सकता है, कंपनी ने आज ऐसा कर्म कांड कर दिया है ऑलरेडी जिसकी वजह से बेसिक EPS गिर सकता है, उस कर्म कांड को हम बोलते हैं पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट। कंपनी ने मार्केट में कोई पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखा है, कंपनी ने मार्केट में कोई पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखा है, तो वो कर्मकांड है जिसकी वजह से कंपनी का जो बेसिक EPS है वो गिर सकता है। अब सर ये पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, इसके नाम में ही छिपा है पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट। ऐसा इक्विटी इंस्ट्रूमेंट जो पोटेंशियल है, मतलब ऐसा इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखा है जिसके बदले में फ्यूचर में इक्विटी शेयर देने की नौबत आ सकती है, जिसके बदले में कंपनी को और इक्विटी शेयर्स इशू करने पड़ सकते हैं। आप सोचिए ना, मान लीजिए आज कंपनी की वन लाख रुपीस की अर्निंग्स है, आज कंपनी की वन लाख रुपीस की अर्निंग्स है, थाउजेंड शेयर होल्डर्स हैं, तो सब में बटेगी इन थाउजेंड में, सारे के सारे दावेदारी मांगेंगे। अब कंपनी ने कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखे हैं कि जो फ्यूचर में इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो सकते हैं। मान लो मैंने किसी को बोला था कि ठीक है तुम ये पोटेंशियल इक्विटी ले लो, तो वो फ्यूचर में अगर मेरे मेरे पास आता है उस कागज को लेके, तो मुझे उसके बदले उसे इक्विटी शेयर्स कंपनी के देने पड़ेंगे अगर वो मांगता है मुझसे, यानी मुझे उसे कंपनी के इक्विटी शेयर्स ऐसे पकड़ाने पड़ेंगे। तो यानी फ्यूचर में कंपनी में और दावेदार आ सकते हैं जो कंपनी ने आज कांड कर रखा है एक पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट का, इस कांड की वजह से कंपनी में फ्यूचर में इक्विटी शेयर होल्डर्स और बढ़ सकते हैं जो इस अर्निंग्स में हक मांगेंगे। मान लेते हैं अर्निंग्स सेम रहेगी और ये जो पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट है ये आपके थाउजेंड और है, ठीक है, थाउजेंड आपने इक्विटी शेयर इशू करने पड़ेंगे। तो आप हाइपोथेटिकली अज्यूम करो अगर ये thousand potential equity instrument equity shares में कन्वर्ट हो गए आज ही के दिन, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे, टू थाउजेंड। अर्निंग्स तो वही वन लाख की है, तो अब ये वन लाख की अर्निंग्स जो पहले थाउजेंड शेयर होल्डर्स में बट रही थी, अब ये टू थाउजेंड में बटेगी, ठीक है। तो ये बेचारे जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं इनका EPS गिरेगा, तो उनको पता तो होना चाहिए कि कंपनी ने ऐसा कांड कर दिया जिनकी, जिसकी वजह से इनकी संपत्ति पे कोई और भी हक मांगने आ सकता है, ये पता होना चाहिए, इसलिए डाइल्यूटेड EPS रिपोर्ट किया जाता है। आइए पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट इसको और डिटेल में भी देखेंगे। इससे पहले एक और मैं जनरल एग्जांपल देता हूँ जिससे ये टॉपिक आपका एकदम अच्छे से क्लियर हो जाने वाला है। और ये एग्जांपल जो मैंने आपको क्लास में दिया था उसमें भी डिस्क्लेमर दिया था, इसमें कोई प्रैक्टिकल किसी भी जीवित इंसान से कोई लेना देना नहीं है, पहले ही ये डिस्क्लेमर है, कोई ऐसा मत सोचना कि आप में से किसी के बारे में बात हो रही है। तो ये एग्जाम्पल देख लो, बस इस टॉपिक की आपकी पूरी क्लैरिटी दे देगा। इस एग्जाम्पल से अपने पूरा डाइल्यूटेड EPS को समझा था, समझने के लिए एकदम परफेक्ट एग्जाम्पल मैंने आपके लिए बना के दिया था। देखो एक रामलाल करके पर्सन था, एग्जाम्पल में क्या था, रामलाल करके पर्सन था और रामलाल के पास खूब पैसा था, ठीक है, अच्छा बड़ा अमीर आदमी था, खूब पैसा कमाया इसने ज़िंदगी में और पैसा कमा के इसने अपनी दस करोड़ की संपत्ति इकट्ठी कर ली। संपत्ति मतलब आप समझते हो प्रॉपर्टी इकट्ठी कर ली, दस करोड़ की इसने प्रॉपर्टी इकट्ठी कर ली। तो पैसे वाला आदमी था, अच्छी खासी प्रॉपर्टी थी, तो भाई बीवी भी लेके आया घर पे, तो ये एक बीवी लेके आया अपने घर पे। अब बीवी आई तो फिर बच्चे भी हुए उससे, तो दो बच्चे हो गए, बच्चा नंबर वन और बच्चा नंबर टू। तो अब बताओ अभी तक सब नॉर्मल था, यानी रामलाल की दस करोड़ की संपत्ति है, बीवी से दो बच्चे हुए, तो बताओ ये संपत्ति किसकी है? रामलाल के बच्चों की। भाई बाप की संपत्ति पे हक किसका होता है? बच्चों का होता है। ये दोनों बच्चे खुश हैं, कैलकुलेशन कर रहे हैं, हमारे बाप के पास दस करोड़ की संपत्ति, हम दोनों बांट लेंगे, दोनों के बांटे में कितना कितना आ जाएगा, पाँच पाँच करोड़। दोनों सोचे पाँच पाँच करोड़ मिल जाएंगे, जिंदगी में क्या काम धंधा करना है, ऐश करते हैं अपन तो, क्यों काम धंधा करना, खूब संपत्ति है बाप की। ऐसा दोनों सोच के बैठे हैं, बाप की संपत्ति में हक मिल रहा है। एक दिन क्या हुआ, ये रामलाल था, खूब पैसे तो कमा ही रखा था, तो पैसा कमा लिया था तो थोड़ा शौकीन आदमी था, शौकीन बन गया। ये शौकीन कैसे बना कि इसको मोहल्ले में एक और लड़की पसंद आ गई और लड़की पसंद आई तो ये उसके पीछे पीछे हो लिया, पीछे पीछे हो लिया। एक दिन उस लड़की को पटाया और ब्याह के घर ले आया, कमिटमेंट कर दिया उसको, शादी कर ली उससे, ठीक है। उस लड़की से और शादी कर ली तो वो बन गई अब इसकी बीवी नंबर टू। वो क्या बन चुकी है अब इसकी बीवी नंबर टू। लीगली ऐसा अलाउ नहीं है, कर मत लेना आप, ये एग्जाम्पल आपके समझने के लिए, ठीक है। आपको भी जोश चढ़ जाए कि हमारे बाप दादा के पास भी खूब पैसा, हम भी ब्याह कर ले, दो दो तीन तीन, तो जेल में जाओगे। तो बीवी नंबर टू ले आया ये घर पे। अब बीवी नंबर टू जैसे ही ये घर पे लेके आया, जैसे ही बीवी नंबर टू घर पे लेके आया, ये दोनों बच्चे बेचारे रोने लग गए। ये दोनों बच्चे रोने लगे, ये हमारे बाप ने क्या कांड कर दिया। क्या बोला, ये हमारे बाप ने क्या कांड कर दिया। तो बच्चों को क्या दुख हो रहा है, अब आप शौकीन आदमी है, पैसे कमा रखे हैं, एक और बीवी ले आया है, इनको क्यों दुख हो रहा है, ये अपनी बंदियां पटाएं। लेकिन इनको दुख इस बात का नहीं है कि बाप ने बंदी पटाई उससे ब्याह कर लिया, इनको दुख पता है क्या हो रहा है। अब ये टेंशन में आ गए हैं। क्या टेंशन में कि यार ये जो दस करोड़ की संपत्ति थी, हम सोच रहे थे हम दोनों का हक रहेगा, पाँच पाँच करोड़ ले लेंगे, लेकिन हमारे बाप ने ऐसा कांड किया है जिससे कि फ्यूचर में संपत्ति में और दावेदार आ सकते हैं। भाई दूसरी बीवी आई है, पता है बाप शौकीन है तो उससे भी बच्चे पैदा कर सकता है, पोटेंशियल है उसको। इन दोनों बच्चों को नजर आ रहे हैं कि दूसरी बीवी से भी बच्चे पोटेंशियल है, हमारा बाप बच्चे पैदा करेगा दूसरी बीवी से भी, तो वो जो पोटेंशियल बच्चे होंगे वो भी इसी बाप के हैं और इसकी संपत्ति पे हक उनका भी होगा। तो अब ये दोनों बेचारे टेंशन में आ गए, हम तो सोच रहे थे यार बाप की संपत्ति पे खाएंगे, मौज करेंगे, काम धंधा नहीं करेंगे, अब ये और बाप ने तो कांड कर दिया। तो अभी बाप ने दूसरी बीवी से बच्चे पैदा नहीं करे, पर ये पहले ही टेंशन में आ गए। तो अपनी टेंशन को दूर करना चाहते हैं, तो आज के दिन इन्होंने सोचा, इन दोनों बच्चों ने, एग्जिस्टिंग बच्चों ने, कि हम देख लेते हैं कि अगर हमारा बाप अगर फ्यूचर में बच्चे वगैरह करता है तो हमारी संपत्ति क्या रह जाएगी, पर हेड कितना मिलेगा, क्योंकि उस अकॉर्डिंग फिर अब डिसीजन लेके आगे काम धंधा करना है नहीं करना। समझ में आई बात? तो ये आगे का डिसीजन मेकिंग करने के लिए ये वो पता करना चाहते हैं कि अब हमारा फ्यूचर में क्या होगा।
तो इन्होंने सोचा बाप शौकीन आदमी है हमारा, दूसरी बीवी लेके आया तो तीन बच्चे आराम से उससे भी कर लेगा, पोटेंशियल बच्चे, ठीक है, पोटेंशियल है तीन बच्चे। इन दोनों बच्चों को क्या नजर आ रहा है कि दूसरी बीवी से तीन पोटेंशियल बच्चे हैं, हुए नहीं है अभी, कितने होंगे वो भी नहीं पता, तीन पोटेंशियल नजर आ रहे हैं बस, ठीक है। तो इनको तो अपना देखना है ना कि क्या सिनेरियो बन सकता है हमारा। तो बस आज के दिन ये सोचेंगे कि हम दो बच्चे, हमारे बाप के दूसरी बीवी से तीन बच्चे, टोटल पांच बच्चे हो जाएंगे, पांचों मिलके दस करोड़ की संपत्ति पे हक मांगेंगे, यानी पर हेड टू टू करोड़ रुपीस का अमाउंट आएगा। और यही है डाइल्यूटेड EPS. इस टॉपिक से, इस एग्जांपल से समझाया है, इस एग्जांपल को प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट नहीं करना था, बस इस एग्जांपल से आपको टॉपिक पे भयंकर आपको पूरी अच्छी क्लैरिटी आ चुकी होगी, इतना मैं उम्मीद करता हूँ कि इस एग्जाम्पल में मैंने पूरा क्रक्स दे दिया डाइल्यूटेड का क्या होता है। बस कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अब आप समझ लीजिए सेम चीज़ है, कंपनी के भी पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल सेम चीज़ है। कंपनी के देखो अब आप, कंपनी का बेसिक EPS है, कंपनी का बेसिक EPS मतलब कंपनी की अर्निंग्स, अर्निंग्स के लिए होती है, मालिक शेयर होल्डर्स लोगों के लिए, तो वो बेचारे दावेदार है, वो अपनी अर्निंग्स पे बेसिक हक निकाल लिया उन्होंने, पर हेड कितना मिलेगा, पर शेयर। अब कंपनी ने ऐसा कर्मकांड कर दिया जिससे नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स बढ़ जाएंगे, तो यार ये शेयर होल्डर भी इस अर्निंग पे हक मांगेंगे, तो यानी अब आपको शेयर होल्डर एग्जिस्टिंग वालों को डर लगेगा ना, तो वो ये देखना चाहेंगे कि फ्यूचर में हमारा पर हेड क्या आएगा, फिर सब में संपत्ति बटेगी, अब ये पोटेंशियल वालों में भी बटेगी तो क्या होगा। तो बस वही चीज़ें, पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट ही कंपनी का कर्मकांड होता है, ठीक है। कंपनी का कर्मकांड यानी potential equity instrument. Potential equity instrument का एग्जांपल सर आप पढ़ चुके हो, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर या कन्वर्टिबल डिबेंचर या बॉन्ड्स, ऑप्शन या वारंट्स या फिर कंटिजेंट शेयर्स। यहाँ पे चार चीजें लिखी हैं, बस यही आपके पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स आपने पढ़ा है, मैंने प्रेफरेंस शेयर्स इशू करके दिए हैं किसी को कन्वर्टिबल, और उसको बोला कि तू कभी भी आना इसको इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर लेना, तो यानी बस मैंने कर दिया कांड। एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स बेचारे गए, कभी भी वो आएंगे और मेरे को प्रेफरेंस शेयर पकड़ा के इक्विटी शेयर लेके चले जाएंगे। ऐसे कन्वर्टिबल डिबेंचर या बॉन्ड कभी भी इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट कर लेंगे, मेरी मर्जी से उसकी मर्जी से, मैंडेटरी कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है, पोटेंशियल है। इसके अलावा ऑप्शंस या वारंट्स, ऑप्शंस आपने पढ़ा है IND AS 102, कंपनी अपने एम्प्लॉयज को बोलती है कि हम आपको इतने टाइम बाद शेयर्स इशू करके दे देंगे, वादा कर दिया कंपनी ने तो कांड कर दिया आज ही, बेचारे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स गए, फ्यूचर में अगर ये शेयर मांगने आ गए तो शेयर होल्डर बढ़ जाएंगे। ऐसे ही वारंट्स, वारंट्स में कहते हैं कंपनी आज किसी को कागज पकड़ा देती है, बोलती है फ्यूचर में आना इस कागज को दिखा देना, हम शेयर दे देंगे। तो कंपनी ने तो भावनाओं में बहके कांड कर दिया, जैसे रामलाल भावनाओं में बहके दूसरी बीवी घर ले आया था, तो वही काम हो रहे हैं यहाँ पे। ऐसे कंटिजेंट शेयर्स, कंटिजेंट शेयर्स आपने बिजनेस कॉम्बिनेशन में देखा है, मैंने आज एक कंपनी खरीदी और मैंने उसको बोला देखो दो साल बाद अगर तुम्हारा टर्नओवर इस पर्टिकुलर पॉइंट को क्रॉस कर गया तो हम आपको फाइव थाउजेंड शेयर्स और इशू करके दे देंगे। तो बस कंपनी ने तो प्रॉमिस कर दिया, पोटेंशियल है, इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो सकता है, आप कंसिडर करो, देखिए तो सही हमारी अर्निंग्स पे कितने हक मार, मारने आएंगे लोग, उसके बाद हमारी अर्निंग्स क्या रह जाएगी। तो बस ये होता है डाइल्यूटेड का कंसेप्ट, समझ आ गया तो इसमें उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन वगैरह बहुत ईजी हो जाती है। अब देखिए डाइल्यूटेड की आप कैलकुलेशन कैसे करोगे, फॉर्मूला मैंने यहाँ लिखा है लेकिन बहुत ईजी है, इसको अपन समझते हैं। देखिए डाइल्यूटेड EPS की कैलकुलेशन के लिए आपको क्या करना है, आप रामलाल वाला एग्जाम्पल लेके चलो, एग्जिस्टिंग संपत्ति थी, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हक ले रहे थे, तो वही उनका हक तो रहेगा ही ना। ये एग्जिस्टिंग संपत्ति, जैसे रामलाल के एग्जिस्टिंग बेटे हक ले रहे थे उसकी प्रॉपर्टी पे, तो ये एग्जिस्टिंग अर्निंग्स कंपनी की जो बी EPS में आपने ली और एग्जिस्टिंग वेंस जो बेसिक EPS की कैलकुलेशन में लिया, इनका तो हक है। इसके अलावा डाइल्यूटेड यानी कंपनी ने कर्मकांड करे तो उसकी वजह से जो पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, यानी वो अभी इक्विटी शेयर्स में इशू नहीं हुए, फ्यूचर में कभी हो सकते हैं, लेकिन हम आज हाइपोथेटिकली एज्यूम करेंगे कि वो इक्विटी शेयर आज ही बन जाते हैं मान लो, तो क्या होगा, तो यानी हम यहाँ पे एडजस्टमेंट इन शेयर्स कर देंगे। पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स की वजह से क्या एडजस्टमेंट होगा, शेयर्स बढ़ेंगे ना आपके, जैसे रामलाल के जो बच्चे थे वो सोचे थे पाँच हो जाएंगे बच्चे, अर्निंग्स वैसी आ गई। इसके अलावा कुछ एडजस्टमेंट अर्निंग्स में भी होता है। जब नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स बढ़ते हैं ना तो कंपनी की अर्निंग्स में भी कुछ सेविंग हो सकती है। कैसे हो सकती है सर ये, इसको भी रामलाल वाले एग्जाम्पल से समझना आप। देखिए रामलाल जब दूसरी बीवी लेके आया ना तो उसके बाप के घर से कुछ है ना दहेज भी मिला, उससे क्या प्रॉपर्टी थोड़ी बढ़ गई, तो अब प्रॉपर्टी बढ़ गई तो वो प-, बढ़ी हुई प्रॉपर्टी में भी सबका हक होगा, समझ में आया। तो एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स भी हो सकता है, थोड़ा बहुत कंपनी की अर्निंग्स में भी कुछ सेविंग वगैरह हो सकती है अगर ये इक्विटी में कन्वर्ट हो जाते हैं तो, ठीक है। तो वो सब अभी अपन देखेंगे क्या एडजस्टमेंट है। बाकी फॉर्मूला में तो कुछ था ही नहीं, बेसिक EPS वाला प्रॉफिट लॉस और बेसिक EPS वाला वेंस लेना, और जो एडजस्टमेंट होना बनता है पोटेंशियल इक्विटी शेयर की वजह से अर्निंग्स और शेयर्स का, वो आप न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में कर देना, ठीक है। डिवाइड में ऊपर वाले पार्ट को न्यूमरेटर बोलते हैं और नीचे वाले पार्ट को डिनोमिनेटर बोलते हैं। ये जो डाइल्यूटेड EPS है ये अगर बेसिक EPS से कम आता है, सर कम आता है क्या, ये तो बेसिक EPS से कम ही होता होगा ना, डाइल्यूटेड गिरावट आप बोल रहे थे, हाँ जनरली कम ही होगा, तो हम इसे डाइल्यूटिव बोलेंगे और रिपोर्ट कर देंगे, जैसे मैंने अभी आपको बताया रिपोर्ट होगा ये। लेकिन ये अगर कभी बेसिक EPS से ज़्यादा आता है, सर ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल, एक्सेप्शनल रेयर केस में कभी-कभी डाइल्यूटेड EPS बेसिक EPS से भी ज़्यादा आ जाता है। तो सर अगर ये बेसिक EPS से ज़्यादा आया तो हम इसे डाइल्यूटिव नहीं बोलेंगे, हम इसे बोलेंगे एंटी डाइल्यूटिव। डाइल्यूटिव का मतलब होता है गिरावट। ये तो सर बेसिक EPS से ज़्यादा आ रहा है, संपत्ति में पहले जितना हक था उससे ज़्यादा हक हो रहा है हमारा पोटेंशियल आने के बाद, तो ये तो सब बढ़िया बात है ना, इसमें डाइल्यूटिव क्या है, तो एंटी डाइल्यूटिव, तो हम इसे रिपोर्ट नहीं करेंगे। भाई अगर हमें नुकसान हो रहा होता है तो हमें पता चलना चाहिए, फायदे में क्या, जैसे मान लीजिए ये कैसे हो सकता है रामलाल वाले एग्जाम्पल में, रामलाल दूसरी बीवी जो लेके आया ना वो बहुत बड़ी राजघराने की बेटी थी, राजकुमारी थी, तो उसके घर वालों ने भयंकर भर के दहेज दिया, इतना दहेज दिया कि रामलाल की एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी उसके सामने कुछ भी नहीं थी। तो उसकी वजह से पता है क्या हुआ, जो एग्जिस्टिंग बच्चे थे ना उन्होंने पोटेंशियल बच्चों को जब कंसिडर किया उसके बाद भी पर हेड जो अर्निंग्स है ना, पहले जो उनकी अर्निंग थी फाइव करोड़ पर हेड, उससे भी ज़्यादा आ रही है, यानी सपोज सिक्स करोड़ पर हेड आ रही है। मतलब डाइल्यूटिव पोटेंशियल वाले शेयर होल्डर्स के आने के बाद जो अर्निंग्स है वो इतनी बढ़ गई कि आपका जो EPS है वो डाइल्यूटिव से एंटी डाइल्यूटिव हो रहा है, मतलब वो एंटी डाइल्यूटिव हो रहा है, वो बढ़ रहा है। तो भाई बताना क्या है, वो एग्जिस्टिंग बच्चे अब टेंशन लेंगे क्या, वो बोलेंगे पिताजी आप एक ही क्यों लेके आए, दो तीन बीवियाँ और लेके आओ, वो ऐसा बोलेंगे, ठीक है। तो वो टेंशन नहीं लेंगे। तो सेम चीज़ यहाँ पे है कि एंटी डाइल्यूटिव होता है तो कुछ रिपोर्ट नहीं करेंगे। ऐसे केस में आप क्या करोगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जैसे बेसिक EPS लिखोगे ना, मान लो हंड्रेड है, उसी के साथ में एंड डाइल्यूटेड EPS वर्ड लगा दोगे, यानी diluted EPS same as basic EPS report कर दोगे, diluted EPS same as basic EPS report कर दोगे ऐसे केस में। क्लियर। इसके बाद एक नोट है, इसमें देखिए कई बार क्वेश्चन में आपसे इंक्रीमेंटल EPS निकालने के लिए बोलेगा for each potential equity instrument, तो उस केस में आप क्या करोगे, इंक्रीमेंटल बिल्कुल सिंपल सा है, डाइल्यूटेड EPS वाला जो फॉर्मूला है इसमें जो भी आप एडजस्टमेंट कर रहे हो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, उस एडजस्टमेंट को ही इंक्रीमेंटल बोल रहे हैं। Adjustment in earnings due to potential instrument divide by adjustment in share due to potential instrument, बस ये इंक्रीमेंटल EPS है, पूछा जाए तो आपको कैलकुलेट करना है। तो ये था डाइल्यूटेड EPS की कैलकुलेशन। अब इसमें आ जाइए आप, डाइल्यूटेड EPS की कैलकुलेशन समझने में कहीं कोई दिक्कत नहीं थी। अब इसमें मेन पॉइंट है कि जो एडजस्टमेंट करना है पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स की वजह से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, वो एडजस्टमेंट क्या होगा, वो एडजस्टमेंट ही तो सीखना है, ठीक है, वो एडजस्टमेंट ही आपको सीखना है। तो उसके लिए मैंने एक टेबल बनाई है, इसमें देखोगे तो चार कॉलम की टेबल है। सबसे पहले पोटेंशियल इक्विटी शेयर, फिर अर्निंग्स यानी न्यूमरेटर में क्या एडजस्टमेंट होगा, शेयर्स यानी डिनोमिनेटर में क्या एडजस्टमेंट होगा, फिर एक टाइम फैक्टर जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में लगेगा, क्या चीज़ है वो बाद में बता दूँगा। पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स में देखो मैंने तीन चीज़ें लिखी है, कन्वर्टेबल इंस्ट्रूमेंट, ऑप्शन और वारंट्स, कंटिजेंट शेयर्स, बस यही आपके पोटेंशियल होंगे, क्योंकि कन्वर्टेबल इंस्ट्रूमेंट्स में मैंने दोनों लिख दिए, इनके अलावा और कुछ पोटेंशियल आपका नहीं होने वाला है। क्लियर। ये जो टेबल है ना मैं आपको बता रहा हूँ, इस टेबल में पूरा फाइनल क्रक्स है। मैंने आपको रेगुलर बैच में भी बोला हुआ है कि इसके अंदर पूरा क्रक्स है। इस टेबल को अगर आपने याद भी कर लिया तो आपका पूरा काम हो जाएगा, कोई भी क्वेश्चन नहीं रुकने वाला डाइल्यूटेड का, एकदम परफेक्टली आप सॉल्व करवाने करने वाले हो, जो कि अपने क्लास में करके भी देखा है और मैंने करवाया भी आपको हर एक क्वेश्चन क्लास के अंदर, जो कि आपने पूरा वेरीफाई किया था। ये टेबल मैंने इस तरीके से डिटेल में बनाई है और ये मैंने आपको बताया भी था, कहीं नहीं मिलने वाली आपको ये क्रक्स, ना मॉड्यूल में, ना किसी और बुक में, ना आप बेयर इंडिया से डाउनलोड कर लो वेबसाइट से तो वहाँ पे भी नहीं मिलना आपको। ये मैंने स्पेशली बनाया है, तो इस अकॉर्डिंग ही बनाया कि इसमें सब कुछ कवर हो जाए। तो बस ये आपको फाइनली ध्यान रखनी है, इसके पीछे का पूरा लॉजिक मैं भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले अपन कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट्स की बात करते हैं। कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट्स में देखिए कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स। अब कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स है तो इसमें क्या एडजस्टमेंट होगा, सब बिल्कुल सिंपल है। पहले डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में क्या एडजस्टमेंट होगा यानी नंबर ऑफ शेयर्स में क्या होगा। तो सर सिंपल सी बात है, मैंने बोला कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स, मैंने क्या बोला सामने वाले को कि मैं आपको कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर इशू कर रहा हूँ आज के दिन। तो अब मैं ये अज्यूम करूं डाइल्यूटेड के लिए कि अगर ये आज ही number of equity equity shares में कन्वर्ट हो जाते हैं तो कितने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स मैंने इनके बदले बताए हैं उसमें तो कन्वर्ट होंगे। तो number of equity shares on conversion. For example मान लो मैंने टेन थाउजेंड प्रेफरेंस शेयर्स इशू करे थे और मैंने बोला था कि एक प्रेफरेंस शेयर के बदले मैं टेन इक्विटी शेयर्स कन्वर्ट करूंगा, तो ten thousand into ten one lakh, तो बस यही एडजस्टमेंट होगा, डिवाइड में प्लस वन लाख कर दोगे, इतना सा एडजस्टमेंट है। फिर न्यूमरेटर में क्या करना है, देखो न्यूमरेटर वाली साइड, तो सर अर्निंग्स में क्या होगा, अर्निंग्स में कुछ सेविंग हो सकती है क्या? बिल्कुल हो सकती है।
आप क्या मान रहे हो कि कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर आज के दिन ही अगर इक्विटी में कन्वर्ट हो जाएं तो इतने शेयर्स बन जाएंगे, तो ये प्रेफरेंस नहीं बचेंगे। सर जब ये प्रेफरेंस शेयर्स नहीं बचेंगे तो इन पे डिविडेंड जाना भी बंद हो जाएगा। भाई प्रेफरेंस शेयर्स नहीं बचेंगे तो प्रेफरेंस डिविडेंड थोड़ी ना जाएगा। आज हम ये मान रहे हैं इक्विटी में कन्वर्ट हो जाते हैं, आज हम ये मान रहे हैं इक्विटी में कन्वर्ट हो जाते हैं तो प्रेफरेंस डिविडेंड थोड़ी ना जाएगा, तो प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं जाएगा तो प्रॉफिट बढ़ना चाहिए ना, क्योंकि आपने कौन सा प्रॉफिट लिया है, profit loss used in basic EPS वाला। उस वो, वो कैसे आता है, पैट में से प्रेफरेंस डिविडेंड लेस करके। तो अब आगे से तो वो प्रेफरेंस डिविडेंड जाएगा ही नहीं, तो वो वापस एड बैक करो, वो कंपनी की सेविंग हो गई ना। बस ये एडजस्टमेंट है। बताओ क्या था इसमें, कुछ भी नहीं है। अब ऐसे कन्वर्टिबल डिबेंचर्स या बॉन्ड हो तो डिनोमिनेटर में वही number of equity shares on conversion, numerator में क्या डिबेंचर्स, हम ये मान लें आज ही कन्वर्ट हो गए तो यानी फ्यूचर पे इन पे इंटरेस्ट पे नहीं होगा, इंटरेस्ट पे नहीं होगा तो वो हमारा बचेगा ना, तो प्लस कर दो इंटरेस्ट, आपका प्रॉफिट बढ़ेगा क्योंकि वो आपने ईबीआईटी में से इंटरेस्ट लेस किया था, वो अब आगे से होगा नहीं तो वो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। लेकिन इंटरेस्ट जो है उस पर आपको टैक्स सेविंग मिलती है। मान लो वन लाख रुपीज़ का आपने इंटरेस्ट का खर्चा बुक किया था तो thirty thousand, thirty percent tax rate है तो थर्टी थाउजेंड की टैक्स सेविंग मिली होगी, यानी नेट सेवेंटी थाउजेंड का इंटरेस्ट का खर्चा हुआ होगा। अब आगे से अगर ये इंटरेस्ट का खर्चा ही नहीं होगा वन लाख का तो टैक्स सेविंग किस बात की मिलेगी? तो आपको नेट आगे से सेविंग कितनी होने वाली है, इंटरेस्ट वन माइनस टैक्स, ठीक है, यानी सेवेंटी थाउजेंड की होने वाली है, क्योंकि वो टैक्स का फायदा भी तो नहीं मिल पाएगा। सर प्रेफरेंस डिविडेंड में क्यों नहीं किया फिर ये टैक्स वाली चीज़? अरे preference dividend P and L का अप्रोप्रिएशन होता है, पी एंड एल के अंदर से नहीं जाता। प्रेफरेंस डिविडेंड पे टैक्स का आपको डिडक्शन नहीं मिलता, इनकम टैक्स की छूट नहीं मिलती। समझ में आई आपको बात? यही एडजस्टमेंट है जो यहाँ पे लिखा है, ध्यान रखो बस, पॉइंट कंप्लीट। अब सर इसमें टाइम फैक्टर वाली क्या चीज़ है? टाइम फैक्टर बिल्कुल लॉजिकल है जो आप समझ, हाँ, समझ लो। टाइम फैक्टर वाला जो पॉइंट है ना वो मैंने आपको Ind AS 23 borrowing cost में भी बताया हुआ है, वहाँ पे भी मैंने ऐसे ही चार्ट बनाया था और वो टाइम फैक्टर वहाँ पे बहुत काम में आया, काम में आया था। वहाँ पे जो लॉजिक अप्लाई हुए थे सेम वही लॉजिक यहाँ पे भी अप्लाई होंगे। तो मैं एक बार आपको ब्रीफ में वापस एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए मान लीजिए करंट ईयर आपका फर्स्ट अप्रैल 2001 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 का है। इस फाइनेंशियल ईयर का आपको EPS निकालना है। मैंने पहले ही बताया था EPS एक पीरियड वाइज कंसेप्ट होता है, ये ध्यान देके सुन लेना, एक पीरियड का निकाला जाता है। पीरियड अगर मेरा एक क्वार्टर है थ्री मंथ्स का तो EPS फिर थ्री मंथ्स का होगा। पीरियड अगर मेरा फाइनेंशियल ईयर है तो EPS फाइनेंशियल ईयर का होगा। क्यों? क्योंकि आप EPS उस प्रॉफिट के बेस पे निकालते हो जो उस पर्टिकुलर पीरियड में आपने कमाया, उसी का ही तो EPS निकालते हो। तो EPS हमेशा पीरियड वाइज कंसेप्ट होता है, पीरियड वाइज कंसेप्ट होता है। तो अब समझिएगा टाइम फैक्टर में क्या बोलना चाह रहा हूँ। टाइम फैक्टर का मतलब है कि आपको डाइल्यूटिव लेना है, मतलब जो आपने डिवाइड में number of equity shares add कर रहे हो आप और न्यूमरेटर में जो भी सेविंग्स कर रहे हो प्रेफरेंस डिविडेंड या इंटरेस्ट जो भी आपका एग्जाम्पल, तो उस पर टाइम फैक्टर से एडजस्ट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ता है वो समझो। फ्रॉम और टू, कब से काउंट करना है और कब तक का काउंट करना है, कब से लेकर कब तक का आपको उसे पोटेंशियल काउंट करना है, वो समझ लो। एक एग्जाम्पल से बहुत ईजीली समझ में आएगा।
मान लीजिए कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर कंपनी ने इशू करे हुए हैं बहुत पहले से, ठीक है, बहुत पहले से इशू करे हुए हैं, ये 1 लाख इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट होने वाले हैं, कभी भी होंगे तो 1 लाख में होंगे, तो पोटेंशियल है, ये तो आपको समझ में आ गया, पोटेंशियल है, इसमें तो कोई शक होना ही नहीं चाहिए, कन्वर्टेबल है, इतने इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो हमें डिनोमिनेटर में एडजस्टमेंट करना पड़ेगा डाइल्यूटेड EPS के लिए। सर कितना करें, प्लस कर दो 1 लाख, लेकिन टाइम फैक्टर, अब टाइम फैक्टर सर कितने टाइम के लिए पोटेंशियल, भाई आपका EPS 12 मंथ्स का निकालना है करंट फाइनेंशियल ईयर का, तो इस करंट फाइनेंशियल ईयर में कितने टाइम के लिए पोटेंशियल रहे, बस ये देखना आपको, करंट फाइनेंशियल ईयर में कितने टाइम के लिए पोटेंशियल थे वही तो देखना आपको। वो कैसे देखोगे, देखो उसके लिए आपको चालू कहाँ से करना है वो देखना, फ्रॉम, फ्रॉम में हमेशा लेटर ऑफ, दो डेट में लेटर ऑफ डेट चूज करनी होती है, बाद वाली डेट, और टू जब तक लोगे टू में हमेशा अर्लियर ऑफ डेट लेनी होती है, सेम IND AS 23 में भी यही किया था, टू में दो डेट्स में से जो भी अर्लियर वाली डेट होगी वो लेनी पड़ेगी। तो फ्रॉम में देखो, फ्रॉम में कौन सी डेट लेनी है, जब वो कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट जिसके बदले में आप इक्विटी शेयर इशू करोगे वो इशू हुआ था। कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहा हूँ, इस कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट के बदले इक्विटी शेयर की बात नहीं कर रहा, ये कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर खुद कब इशू हुए थे सर, ये तो बहुत पहले इशू हुए थे। या फिर ईयर बिगनिंग, ईयर बिगनिंग है सर, करंट पीरियड का बिगनिंग है फर्स्ट अप्रैल 2001, इन दोनों में से जो भी लेटर डेट है वहां से कंसिडर करना चालू करो। क्यों सर ऐसा क्यों सर, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर जब इशू हुए थे वहां से क्यों नहीं ले रहे आप, क्योंकि सोचो अगर वहां से लोगे तो वो तो पिछले साल में हुए होंगे मान लो, तो EPS तो करंट ईयर का है ना, पोटेंशियल आपको तो करंट ईयर के टाइम में से देखना है कि पोटेंशियल कितना है, करंट ईयर में ये कितने टाइम के लिए रहे पोटेंशियल, क्योंकि EPS एक टाइम का कंसेप्ट है, पीरियड का कंसेप्ट है, EPS एक पीरियड के लिए निकाला जाता है, तो वो तो सब पहले इशू हुए थे, उससे क्या मतलब, करंट ईयर में तो ईयर बिगनिंग से काउंट करो आप फिर, ठीक है, समझ में आया। टू कब तक, ईयर एंड 31 मार्च 2002, या फिर जब ये एक्चुअल में इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो गए, जब आपने इनमें एक्चुअल में इक्विटी शेयर्स इशू करके दे दिए इनके बदले, मान लो फर्स्ट जून 2002 को आपने एक्चुअल में इक्विटी शेयर इशू करके दे दिए, तो सर फर्स्ट जून 2002 तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर का पार्ट है, तो अर्लियर क्या है 31 मार्च 2002 यानी ईयर एंड, बस वहां तक ले लो, क्योंकि भाई नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में थोड़ा जाना है, हमें तो करंट ईयर में देखना है, करंट ईयर में तो पूरे पोटेंशियल रहे, बस बात ही खत्म, तो पूरे ट्वेल्व बाई ट्वेल्व आ गया। ऐसे ही अर्निंग्स में मान लो 5000 का एडजस्टमेंट था तो उसमें भी सेम टाइम फैक्टर अप्लाई होगा सेम कंसेप्ट के साथ, तो टाइम फैक्टर दोनों जल, दोनों जगह लगेगा, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों जगह जो भी एडजस्टमेंट कर रहे हो वहां पे टाइम फैक्टर से करोगे आप, ये ध्यान रखना। लॉजिक मैंने बताया। अब इस एग्जाम्पल को और मॉडिफाई करता हूँ। मान लो जो कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर है ना वो मैंने करंट ईयर में इशू करे थे, convertible preference share current year में इशू करे थे, फर्स्ट जुलाई 2001 को मैंने किसी को पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट दे दिए जिनके बदले 1 लाख इक्विटी शेयर फ्यूचर में इशू करे जा सकते हैं, तो सर 1 लाख शेयर बढ़ेंगे। Time factor sir year beginning या कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर की इशू डेट सर वो first July, whichever is later first July, यहाँ से काउंट करो।
टू ईयर एंड या जब वो एक्चुअल में इशू हो जाएंगे इक्विटी शेयर, सर वो एक्चुअल में तो बाद में इशू हुए हैं, तो whichever is earlier year end वहां तक ले लो, यानी 9 मंथ्स। ऐसा क्यों सर? अरे यार ये फर्स्ट जुलाई को ही तो एग्जिस्ट करें, ईयर बिगनिंग क्यों नहीं लिया? क्योंकि ईयर बिगनिंग को तो ये थे ही नहीं, तो पोटेंशियल थे ही नहीं। जब रामलाल दूसरी बीवी घर ब्याह करके लाया ही नहीं था तो बच्चों को कोई टेंशन थी क्या? नहीं। जिस दिन वो ब्याह करके शादी करके घर ला दिया, कमिटमेंट कर दी उसने, उस दिन से ही तो उन बच्चों को टेंशन हुई। उससे पहले तो वो कितनी भी गर्लफ्रेंड घुमाता और रामलाल कोई फर्क था क्या, और बच्चों को कोई दिक्कत नहीं थी। समझ में आई बात? तो बस वही चीज़ है। तो फर्स्ट जुलाई से पहले तो कुछ मैंने पोटेंशियल कांड करे ही नहीं थे, कंपनी ने कोई पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू करे ही नहीं थे, तो सोचना ही क्या है, तो इस दिन से आएगा, ठीक है। तो इस वजह से which ever is later होता है। अब इस एग्जाम्पल को और मॉडिफाई करूं, कंपनी ने फर्स्ट जुलाई को प्रेफरेंस शेयर कन्वर्टेबल इशू करे जो कि 1 लाख इक्विटी शेयर में कन्वर्ट होंगे, और थर्टीथ नवंबर को एक्चुअल में इक्विटी शेयर भी इशू करके दे दिए। थर्टीथ नवंबर को एक्चुअल में इक्विटी शेयर इशू करके दे दिए, तो ये कितने टाइम के लिए पोटेंशियल रहे? पोटेंशियल है कितने टाइम के लिए सर? ईयर बिगिनिंग और convertible instrument issue date whichever is later, यानी फर्स्ट जुलाई से लेकर कब तक? ईयर एंड थर्टी फर्स्ट मार्च 2002। और एक्चुअल कब कन्वर्ट हो गए इक्विटी शेयर्स में? थर्टी सितंबर। सर थर्टी सितंबर को तो ये एक्चुअल में इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो गए, तो जब एक्चुअल में इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो गए तो वो तो normal issue of equity share हो गया, वो तो ऑटोमेटिकली बेसिक EPS की कैलकुलेशन में चला जाएगा। थर्टी सितंबर के बाद तो ये शेयर्स बेसिक EPS की कैलकुलेशन में चले जाएंगे, जो कि ऑलरेडी डाइल्यूटेड EPS में when used in basic EPS आ गया, यानी थर्टी सितंबर तक ही तो ये डाइल्यूटेड है। थर्टी सितंबर के बाद तो ये नॉर्मल इशू ऑफ शेयर हो जाएगा। थर्टी सितंबर को नॉर्मल शेयर इशू कर दोगे इक्विटी, तो वो बेसिक EPS में ही आ जाएगा ना उसके बाद। तो समझ में आई आपको बात? तो यहाँ पे फर्स्ट जुलाई से थर्टी सितंबर यानी थ्री बाई ट्वेल्व, ये टाइम फैक्टर है, बहुत ईजी है, बस ध्यान से आप रीड कर लो, याद कर लो। क्लियर? बेसिक EPS में चला जाएगा ना इशू होने के बाद, तो बेसिक EPS में नंबर ऑफ शेयर्स आ गए, और वही जो बेसिक EPS के नंबर ऑफ शेयर्स हैं वही तो अपन फॉर्मूला में यूज में लेते हैं, when used in basic EPS, फिर उसमें अपन पोटेंशियल का एडजस्टमेंट करते हैं। समझ में आई बात? तो सब कुछ लॉजिकल है, अपने क्वेश्चन देखे हुए हैं रेगुलर में, तो वो आप रेफर कर लेना। ये हो गया आपका पॉइंट कंप्लीट। अब इसमें कुछ और आपको नोट्स ध्यान रखने हैं, एक दो, वो देखिए क्या है। जब आप एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स देखोगे तो कुछ अदर इंपैक्ट्स अगर हो रहे हैं इन अर्निंग्स, जो मैंने नॉर्मल इंपैक्ट्स बताए जनरली यही होंगे, इसके अलावा कुछ अदर इंपैक्ट्स अगर क्वेश्चन में गिवन है तो वो भी आपको कंसिडर करना है पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट की वजह से, जैसे कि इंक्रीज इन मैनेजमेंट बोनस या फेयर वैल्यू गेन लॉस। ये क्या चीज़ है समझिएगा। मान लीजिए कंपनी का जो प्रॉफिट है वो 9000 आ गया, कंपनी ने कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर या डिविडेंड जो भी है वो इशू करा हुआ है। कंपनी ने पता है क्या बोला था मैनेजमेंट के जो एम्प्लॉयज थे कि जितना भी कंपनी का प्रॉफिट होगा ना उसका 1% हम आपको देंगे, उसका 1% हम आपको शेयर देंगे, ठीक है, उनका उसका 1% हम आपको एज अ बोनस देंगे मैनेजमेंट को। तो जो प्रॉफिट था हम उसका बोनस दे रहे होंगे, जो भी प्रॉफिट था उसका बोनस दे रहे होंगे, उससे हमारा प्रॉफिट मतलब वो सब हटा के हमारा प्रॉफिट आ गया 9000।
अब क्या हुआ, कन्वर्टिबल डिबेंचर्स डाइल्यूटेड EPS के लिए हम मान रहे हैं कि इक्विटी में कन्वर्ट हो गए, इन पे मान लो थाउजेंड रुपीज़ का इंटरेस्ट बनता था, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ का इनका नेट इंटरेस्ट बनता था, जो आगे से होगा नहीं तो हमारा प्रॉफिट नाइन थाउजेंड प्लस थाउजेंड हो जाएगा। आगे से ये प्रॉफिट बढ़ जाएगा ना हमारा, क्योंकि आगे से ये इंटरेस्ट होगा नहीं, यानी अब हमारा प्रॉफिट कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड। अब बताओ ये जो प्रॉफिट आपने बढ़ाया है, यानी आगे से मैनेजमेंट वाले जो बोनस है वो भी टेन थाउजेंड पे मांगेंगे, ना कि नाइन थाउजेंड पे, यानी थाउजेंड पे, इस थाउजेंड रुपीज़ के प्रॉफिट पे उनका एक्स्ट्रा मैनेजमेंट बोनस और बनेगा ना। आप इतना प्रॉफिट बढ़ा रहे हो तो वहाँ पे मैनेजमेंट वाले इस पे भी तो बोनस मांगेंगे, तो इस पे भी वन परसेंट आपको देना पड़ेगा जो भी इस पे बनता है। समझ में आया? तो वो भी इम्पैक्ट आपको कंसिडर करना पड़ेगा विद टैक्स, जो भी उस पर टैक्स बनता है वो सब कंसिडर करके जो एक क्वेश्चन में अपन देखते भी हैं। इसके अलावा फेयर वैल्यू गेन लॉस, मान लो आपने कोई कन्वर्टेबल इंस्ट्रूमेंट वगैरह इशू किया जिसमें ऑप्शन दिया और मान लो उसको आप fair value through P and L पे दिखा रहे हो as per Ind AS one zero nine, F V T P L पे दिखा रहे हो, F V T P L पे दिखा रहे हो तो उसमें क्या होता है, फेयर वैल्यू जो भी आता है, फेयर वैल्यू गेन लॉस, उसको आपको पी एंड एल में डालना पड़ता है। तो अब मान लो कन्वर्टेबल जो इंस्ट्रूमेंट है ये आगे से होगा नहीं, आगे से जब ये होगा ही नहीं, हम ये मान रहे हैं कि अब ये इक्विटी में कन्वर्ट हो गया तो इसका फेयर वैल्यू गेन लॉस भी नहीं होगा, तो जो fair value gain loss P and L में गया है वो वापस प्रॉफिट में एडजस्ट करो, ठीक है। तो अगर कुछ ऐसा बता रखा है तो आपको करना रहेगा, जो कि आपके पास क्वेश्चन में अवेलेबल होता है एक आधे क्वेश्चन में। इसके बाद एक और पॉइंट देखिए, अगर आपको मल्टीपल कन्वर्जन रेशियो दे रखे हो, यानी आपको मल्टीपल पॉसिबल सिनेरियो बता रखे हैं कि अगले साल आओगे तो हंड्रेड शेयर्स में कन्वर्ट कर देंगे पर बॉन्ड को, उसके अगले बार अगले साल करवाओगे तो एक बॉन्ड को हम आपको वन जीरो फाइव शेयर्स में कन्वर्ट कर देंगे, उसके अगले साल करवाओगे तो वन हंड्रेड टेन शेयर्स में करेंगे, उसके अगले साल कराओगे तो नाइन्टी शेयर्स में करेंगे। यानी मल्टीपल सिनेरियो दे रखे हैं, मल्टीपल कन्वर्जन रेशियो दे रखे हैं, तो आपको कौन सा लेना है, हमें तो नंबर ऑफ शेयर्स देखने हैं ना कि इसको कन्वर्ट करने पे कितने होंगे, तो कौन सा वाला काम में ले, तो सर उसके लिए आप वो वाला कन्वर्जन रेशियो काम में लेना जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ शेयर्स जाने वाले हों, यानी वन हंड्रेड टेन अपने एग्जाम्पल में, वो आपको लेना है मैक्सिमम वाला। सर ऐसा क्यों? क्योंकि डाइल्यूटेड EPS जो है वर्स्ट सिनेरियो में हमें देखना है कि हमारा पर शेयर क्या आ सकता है, शेयरिंग क्या आएगी हमारी, हिस्सा क्या आएगा। रामलाल वाला एग्जाम्पल ही देखो, रामलाल के एग्जिस्टिंग बच्चे सोचे थे अब आपने कांड तो कर ही दिया, अब ये जो बीवी है दूसरी वाली, इससे पोटेंशियल कितने बच्चे हो सकते हैं। एक ने बोला यार दो कर लेगा बाप, एक बोलता नहीं ज़्यादा शौकीन आदमी है तीन बच्चे करेगा, ठीक है। तो अब उनके माइंड में दो सिनेरियोज आ रहे हैं, दो या तीन पोटेंशियल, तो आप मैक्सिमम वाला लो तीन, क्योंकि आप ये देखना चाह रहे हो मैक्सिमम हमारी प्रॉपर्टी कितनों में बढ़ सकती है, वर्स्ट सिनेरियो में हमारा क्या अर्निंग्स हो सकती है, ठीक है, ये ध्यान रखना है, ये होता है इसके पीछे का लॉजिक। तो ये आपका कन्वर्टिबल वाला पार्ट कंप्लीट होता है, किस तरीके से एडजस्टमेंट करोगे। अब देखिए इसके अंदर आपके माइंड में एक दो जो चीज़ें और डाउट जहाँ पे आप एग्जाम में गलती कर सकते हो वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर क्वेश्चन में एग्जाम में लिखा हुआ है कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर्स तो नॉर्मल है, आप उसको डाइल्यूटेड EPS की कैलकुलेशन में एडजस्ट कर लोगे। कई बार क्वेश्चन में पता है घुमा के क्या करेगा, आपको लिखेगा इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर कंपनी ने इशू कर रखे हैं वन लाख। कुछ बच्चे बस जो रट लेते हैं, ज़्यादा दिमाग लगाते नहीं है, वो क्या करेंगे, उस इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर को भी एडजस्टमेंट करके आ जाएंगे डाइल्यूटेड EPS के लिए। अरे भाई कहीं बोला ही नहीं है वो पोटेंशियल है, पोटेंशियल हो तो ही एडजस्टमेंट करना है। इररिडीमेबल, इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर कहाँ लिखा है कि इक्विटी में कन्वर्ट होगा, इररिडीमेबल है बस। कहीं लिखा है कि ये कन्वर्टेबल इनटू इक्विटी है, इसके बदले इक्विटी शेयर जाएंगे, कहीं नहीं लिखा, तो अपना एक्स्ट्रा ये रटने वाला दिमाग छोड़ो, ठीक है। ये बहुत स्टूडेंट्स करते हैं और कुछ स्टूडेंट जल्दबाजी में गलती करते हैं, तो ध्यान देना, सिर्फ कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर या कन्वर्टेबल डिबेंचर बॉन्ड होगा तो ही पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के एडजस्टमेंट में जाएगा, ठीक है। यानी पोटें-, अ, जो आपके पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स मैंने यहाँ पे चार नोट डाउन करे हैं, इसके अलावा कुछ और हो ही नहीं सकता। Convertible preference share, convertible debenture या बॉन्ड्स, ऑप्शन या वारंट्स या फिर कंटिजेंट शेयर्स, ठीक है। इसके अलावा कोई ज़्यादा सोच रहा है तो उसके मन में ऐसा भी आ सकता है, सर आज कंपनी को लग रहा है कि दो साल बाद कंपनी मार्केट में एफपीओ लेके आएगी, ठीक है, शेयर इशू करेगी पैसे के बदले, तो सर उसको भी पोटेंशियल मान ले क्योंकि फ्यूचर में शेयर आ सकते हैं, दावेदारी बढ़ेगी, अर्निंग्स कम होंगी, तो भाई फिर तो ऐसे कुछ भी एस्टिमेशन ले लो, फिर तो कुछ भी एस्टिमेशन लगाते जाओ, फिर तो आप हवा में निकाल के दोगे। आपको आज के कर्मकांड के बेसिस पे निकालना है कि कंपनी ने आज कोई कर्मकांड कर रखा है जिसकी वजह से फ्यूचर में शेयर जा सकते हैं। फ्यूचर का एस्टिमेशन नहीं सोचना, आज का कर्मकांड होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा डाउट भी नहीं आना चाहिए। पोटेंशियल का मतलब बस ये पोटेंशियल। अब आ जाइए इसके बाद ऑप्शंस या वारंट्स के केस में क्या एडजस्टमेंट होगा, बिल्कुल सिंपल है। ऑप्शन वारंट्स, ऑप्शन वारंट्स के केस में देखिए सबसे पहले एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स कुछ नहीं होना भाई, इसमें क्या अर्निंग्स में सेविंग होगी। आपने अपने एम्प्लॉयज को बोला दो साल बाद आप कंपनी में नौकरी दो साल तक रेगुलर करते हो तो दो साल बाद हम आपको शेयर दे देंगे। मान लो ट्वेंटी एम्प्लॉयज है और मैंने प्रॉमिस कर दिया हंड्रेड शेयर्स पर एम्प्लॉय दूंगा, तो टू थाउजेंड शेयर्स इशू कर दूंगा। तो इसमें एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स जैसा तो कुछ होना ही नहीं है। अब एडजस्टमेंट इन शेयर्स क्या होगा सर, जितने शेयर्स आपने प्रॉमिस करे हैं टू थाउजेंड शेयर्स, यही होना चाहिए, होना यही चाहिए, पर इसमें थोड़ा सा दिमाग और चलाना पड़ेगा। मान लो मैंने एम्प्लॉयज को बोला था फ्री में आपको टू थाउजेंड शेयर्स दे दूंगा दो साल बाद, तो ठीक है पोटेंशियल है, आज कर्मकांड कर दिया, कमिटमेंट दे दी मैंने, तो आपका पूरा टू थाउजेंड शेयर्स का एडजस्टमेंट हो जाएगा। लेकिन मैंने Ind AS one zero two share based payment में ब-, बताया था कि आप जब शेयर प्रॉमिस करते हो ना एम्प्लॉयज़ को, तो कई बार एक्सरसाइज प्राइस भी रख देते हो, आप फ्री में देते देते हो हर बार, ऐसा जरूरी नहीं है। आपने बोल दिया कि टेन रुपीज़ का शेयर है ना, आप लोगों को दो साल बाद फोर रुपीज़ में दे दूंगा, ऐसी एक्सरसाइज प्राइस रख दी। मतलब मैं एग्जिस्टिंग जो एम्प्लॉयज़ है उनको बोला कि दो साल कंपनी में नौकरी करो, उसके बाद दस रुपये का शेयर आपको चार रुपये में मिल जाएगा हमारी कंपनी का ये शेयर। तो आपकी बार मैं उनसे पैसा भी कलेक्ट करने वाला हूँ। तो अब देखो पोटेंशियल आपको निकालना है ना, तो इसमें पोटेंशियल का कंपोनेंट निकालना पड़ेगा, फ्री वाला एलिमेंट, क्योंकि फ्यूचर में अब आप जो शेयर्स इशू करने वाले हो एम्प्लॉय को, जो पोटेंशियल आपको नजर आ रहे हैं टू थाउजेंड, उसमें सारे पोटेंशियल नहीं है, सारे फ्री के दावेदार नहीं है, कुछ ऐसे हैं जो फोर रुपीज़ पर शेयर पे करने वाले हैं, ठीक है, फोर रुपीज़ पर शेयर आपके पास पैसा भी आने वाला है, तो भाई वो लोग तो बेचारे पैसा देंगे फोर रुपीज़, उसके बदले शेयर्स ले रहे हैं, तो फोर रुपीज़ जितने शेयर बनते हैं वो तो नॉर्मल इशू है, वो उस दिन जब होगा तब नॉर्मल इशू में आ जाएगा बेसिक EPS में, उस वो डाइल्यूटिव है ही नहीं, वो डाइल्यूटिव है ही नहीं। डाइल्यूटिव ओनली फ्री का एलिमेंट है जो आज कंपनी ने कमिट कर दिया और फ्री में देना पड़ेगा। जैसे कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर था, आज बोल दिया पाँच साल बाद दूंगा तो पाँच साल बाद वो आएगा तो मुझे देना पड़ेगा बिना पैसे लिए फ्री में। तो सेम ऐसे ही यहाँ पे फ्री वाला एलिमेंट देखना, पोटेंशियल कर्मकांड की वजह से जैसे मैंने बताया आपको रामलाल वाला एग्जाम्पल कि भाई आप जो रामलाल है उसको मालूम है कि इतना पैसा तो आपको मिलने वाला है, इतना तो प्रॉपर्टी में आने वाला है, तो जो फ्री वाला कंपोनेंट है वो देखो ना, फ्री वा, फ्री वाला कितना जाने वाला है उतना कंपोनेंट ही आपको देखना है, वही आपका डाइल्यूटेड होगा, वही आपका डाइल्यूटेड होगा। तो सिर्फ फ्री एलिमेंट ही डाइल्यूटेड होगा। तो फ्री एलिमेंट निकालना पड़ेगा 2000 शेयर्स में, तो वो कैसे आएगा, into market price minus exercise price divide by market price. 2000 shares into ten minus four, आप इसमें से फ्री एलिमेंट कितना दे रहे हो, 10 का शेयर 4 में, यानी 6 रुपीज़ का ही तो फ्री एलिमेंट होने वाला है आउट ऑफ 10 रुपीज़। तो बस ये 1200 शेयर्स इसमें पोटेंशियल होंगे, बस ये एडजस्टमेंट होगा डिनोमिनेटर में। और फिर टाइम फैक्टर तो बिल्कुल सिंपल है, वही ईयर बिगिनिंग, ईयर जब आपने कमिट किया था, यानी जब ऑप्शंस ग्रांट करे थे, अनाउंस करे थे, whichever is later to year end, या फिर जब ये एक्चुअल में शेयर इशू कर दिया, यानी exercise date, whichever is earlier. समझ में आ गया, बिल्कुल सेम है। अब ऑप्शंस वारंट जैसे ही मैंने पढ़ाया ना, कुछ स्टूडेंट्स के मन में एक एक्स्ट्रा डाउट आएगा, ठीक है, जो थोड़ा ध्यान से सुन रहे होंगे। सर ऐसा कुछ आपने पहले अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया राइट इशू, राइट इशू में भी तो ये था एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को लेस देन मार्केट प्राइस पे इशू करना। ऑप्शंस भी वैसा ही कुछ है, बस इसमें एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय को हम देने वाले हैं लेस देन मार्केट प्राइस। पर यहाँ फर्क क्या है, वो आपने ले लिया बेसिक EPS में और यहाँ आप इसे डाइल्यूटेड EPS में ले रहे हो, दोनों एक जगह लो या तो कहीं ना कहीं तो गलती है, गलती कहीं नहीं है, बस आपके कंसेप्ट समझने में है। ऑप्शंस और राइट इशू को आपको एक अलग डिफरेंट चीज़ें हैं, दोनों को समझना पड़ेगा। राइट इशू क्या एक वास्तव में एक्चुअल इशू है जो कंपनी आज कर रही है। राइट इशू आज बोल दिया कंपनी ने तो आज हो गया, ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 महीने का प्रोसीजर होता है जो मैंने बताया। राइट इशू में ऐसा नहीं होता कि आज प्रॉमिस कर दिया फ्यूचर में हो सकता है 1-2 साल बाद, ऐसा नहीं होता। वो आज बोल दिया तो बस आज इशू हो गया, वो वाली चीज़ है। 2-3 महीने का प्रोसीजर होता है, 2-3 महीने में कंप्लीट हो जाता है, जो कि नॉर्मल शेयर इशू का प्रोसीजर जैसे होता है, वो होता है राइट इशू। तो नॉर्मल शेयर इशू है वो, इस वजह से वो बेसिक EPS में आता है, ठीक है, इसलिए उस तरीके से वहाँ ट्रीटमेंट किया था। ऑप्शंस कोई ऐसा नहीं है कि आज मैंने बोल दिया तो आज ही इशू हो गया। ऑप्शंस आज मैं ग्रांट अनाउंस करता हूँ, कुछ कंडीशन लगाता हूँ, वो फ्यूचर में होंगे, होंगे तो होंगे, वो भी कंफर्म नहीं होता, पोटेंशियल। तो जो फ्यूचर में होने वाला आपको लगता है कि हो सकता है फ्यूचर में, वो होता है पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट। तो ऑप्शन इस वजह से पोटेंशियल है, right issue normal basic EPS में आता है, इस वजह से। समझ में आ गया आपको बात? तो आपको कंसेप्ट समझना पड़ेगा हर चीज़ का। इसके बाद देखिए next contingent shares. Contingent shares में क्या एडजस्टमेंट होगा? कंटिजेंट शेयर्स में मैंने आपको बताया बिजनेस कॉम्बिनेशन के टाइम आपने कोई कंडीशन रखी सामने वाले के ऊपर कि ये फुलफिल कर दी तो हम आपको इतने शेयर और इशू करके दे देंगे। जैसे कि मैंने बोला कि यार आपने पूरे इंडिया में अभी नेक्स्ट ईयर के अंदर जितनी भी रिटेल स्टोर ओपन करोगे, हर रिटेल स्टोर के ओपन होते ही हम आपको 5000 शेयर इशू कर देंगे। तो कंटिजेंट शेयर है, मैंने प्रॉमिस कर दिया, मैंने शेयर प्रॉमिस कर दिया, कमिटमेंट दे दी, फ्यूचर में अगर हुआ तो मुझे देना पड़ सकता है पोटेंशियल, तो कर्मकांड कर दिया, बस आज कांड हो गया, एग्जिस्टिंग वालों को बेचारों को भुगतना पड़ेगा। ऐसे मैंने एक कंडीशन रख दी कि मान लीजिए आपका 2 साल बाद प्रॉफिट सपोज 20 करोड़ रुपीस क्रॉस कर जाता है तो हम आपको 10,000 शेयर्स और इशू करके दे देंगे। तो वही कंटिजेंट, फ्यूचर की कंडीशन के बेस पे मेरे को शेयर्स इशू करने पड़ जाएंगे। तो इसमें भी एडजस्टमेंट अर्निंग्स में तो कुछ होगा ही नहीं भाई, मैं फ्री में शेयर्स इशू करके दूंगा फ्यूचर में, अर्निंग्स में कुछ एडजस्टमेंट होना नहीं है।
नंबर ऑफ शेयर्स में डायरेक्टली जो भी मैंने शेयर्स प्रॉमिस करें वो आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं जो प्रॉमिस करूंगा वो फ्री में इशू करके दूंगा। और टाइम फैक्टर ईयर बिगनिंग या कंटिजेंट शेयर का एग्रीमेंट, यानी जिस दिन कमिटमेंट किया, विच एवर इज लेटर से लेके ईयर एंड या फिर जब वो शेयर एक्चुअल में इशू हो गए, विच एवर इज अर्लियर तक। इसका एक स्पेशल क्वेश्चन होता है जो मैंने पूरा क्लास में आपको सॉल्व कराया था। अराउंड अपने को शायद उस क्वेश्चन को करने में एक घंटा लगा था, लेकिन बहुत ईजी क्वेश्चन था इस कंसेप्ट को पढ़ने के बाद। क्वेश्चन लेंदी था वो, अपन ने देखा था रेगुलर बैच में कि पूरा लेंदी क्वेश्चन था, लेकिन अपन ने जिस तरीके से करा था आपका खुद का इस तरीके से आंसर आया था कि नहीं एकदम ईजी तरीके से हो गया। बहुत ईजी कंसेप्ट होता है, लेंदी था, टाइम लगा था, लेकिन ईजी है। जो एक स्पेशल क्वेश्चन मैंने बोला था इस टॉपिक का बनता है, जिसको अपन ने ध्यान से कंसंट्रेशन से पूरा पढ़ा भी था, तो वो आप इस कंसेप्ट के बेसिस पे कर पाओगे आराम से रिवाइज। अब देखिए आप डाइल्यूटेड EPS का जो भी मेन पार्ट था ना, कैसे कैलकुलेट करोगे, किस तरीके से एडजस्टमेंट करोगे, सब बता दिया मैंने। अब आपके दिमाग में एक चीज़ आ सकती है, सर ये तो आप वो केस बता रहे हो क्वेश्चन में मान लो सिर्फ कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर है तो कैसे आएगा, सिर्फ ऑप्शंस है तो कैसे डाइल्यूटेड आएगा। आपके दिमाग में आना चाहिए सर क्वेश्चन में अगर एक ही क्वेश्चन में मल्टीपल पोटेंशियल इक्विटी इंस्ट्रूमेंट दे दिए, मान लो एक ही कंपनी ने कन्वर्टिबल बॉन्ड भी इशू कर रखे हैं, कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर भी इशू कर रखे हैं, ऑप्शंस भी इशू कर रखे हैं। अब ऐसे केस में डाइल्यूटेड EPS कैसे निकालेंगे, तो calculation of diluted EPS in case of multiple potential equity share कैसे होगी वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। चार स्टेप्स में होगी और बहुत सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। चार स्टेप्स में करनी है आपको। सबसे पहले आप क्या करो, इंक्रीमेंटल EPS निकालो हर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट के लिए। हर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट के लिए आप इंक्रीमेंटल EPS निकालो। इंक्रीमेंटल EPS आपको निकालना आता है, जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया, adjustment in earnings divide by adjustment in shares. Options है तो ऑप्शंस के लिए निकालो, कन्वर्टिबल बॉन्ड है तो उसके लिए भी, प्रेफरेंस शेयर है तो उसके लिए भी, सबके लिए निकालो। सेकंड स्टेप में आप जो भी आपके पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट है उनकी रैंकिंग दे दो। मान लो मेरे तीन इंस्ट्रूमेंट थे, बॉन्ड, प्रेफरेंस शेयर और ऑप्शन, ठीक है, बॉन्ड और प्रेफरेंस शेयर कन्वर्टिबल है ऑफकोर्स, तो ये तीन थे, तीनों का इंक्रीमेंटल EPS निकाल लिया। अब इसके बेसिस पे मुझे रैंकिंग देनी है, तो रैंकिंग कैसे दी जाती है सर, जो ज़्यादा हो उसकी रैंक वन, ऐसा नहीं, यहाँ पे थोड़ा अलग तरीका होगा रैंकिंग का। रैंकिंग होगी ascending order of incremental EPS। Ascending, ascending order का मतलब बढ़ते हुए क्रम में, इसका मतलब जिसका इंक्रीमेंटल EPS सबसे कम होगा उसकी रैंक वन, जिसका उससे ज़्यादा होगा उसकी रैंक टू। सपोज इसका जीरो है तो इसकी रैंक वन, इसका वन पॉइंट वन नाइन है तो इसकी रैंक टू, और इसका सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंटल EPS है टू पॉइंट फाइव तो इसकी रैंक थ्री। सर ऐसा क्यों, कोई लॉजिक है क्या? बिल्कुल लॉजिक है। डाइल्यूटेड EPS क्या होता है कि EPS से गिरावट आके वर्स्ट सिनेरियो में EPS कितना हो सकता है, कम से कम वर्स्ट सिनेरियो की हम बात करने जा रहे हैं, ठीक है। तो EPS गिर के कितना हो सकता है मैक्सिमम, तो गिरेगा कब, ये बिल्कुल मैथमेटिक्स का लॉजिक है इसमें, जब आपका डिनोमिनेटर वाला पार्ट बढ़ेगा, नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेंगे। तो मान लो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ने का मतलब है एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स कम होना और एडजस्टमेंट इन शेयर्स ज़्यादा होना। तो इंक्रीमेंटल EPS सबसे कम कब आएगा, जब एडजस्टमेंट इन शेयर्स ज़्यादा होंगे और अर्निंग्स में एडजस्टमेंट कम होगा। समझ में आई? ऑप्शंस का तो हमेशा ही जीरो आएगा क्योंकि इसका अर्निंग का एडजस्टमेंट जीरो होगा तो वो ऑटोमेटिकली जीरो ही आएगा। क्लियर? तो ये इसका लॉजिक होता है।
थर्ड स्टेप में फिर आप डाइल्यूटेड EPS निकालो। कैसे निकालो? आप one by one, one by one जो आपके पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको कंसिडर करते जाओ in order of ranking on cumulative basis और डाइल्यूटेड EPS निकालते जाओ। सर मतलब क्या है? सबसे पहले आप रैंक 1 वाले पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट को कंसिडर करके डाइल्यूटेड EPS निकालो, यानी प्रॉफिट जो बेसिक EPS में काम में लिया प्लस रैंक 1 वाले का adjustment divide by veins plus shares में रैंक 1 वाले का एडजस्टमेंट, ये डाइल्यूटेड EPS निकाल लो। उसके बाद रैंक 1 और 2 दोनों को मिला के डाइल्यूटेड EPS निकालो, प्रॉफिट बेसिक EPS वाला रैंक 1 और 2 का एडजस्टमेंट, वेंस बेसिक वाला रैंक 1 और 2 का एडजस्टमेंट। फिर रैंक 1 2 3 तीनों को कंसीडर करके डाइल्यूटेड निकालो, फिर रैंक 1 2 3 4 जितने भी हैं उनको कंसीडर करके निकालो। इस तरीके से आप निकालते जाओगे। और लास्ट स्टेप में जो भी आपने स्टेप 3 में जितने भी डाइल्यूटेड EPS निकाले हर सिनेरियो में, उनमें से जो भी सबसे लोवेस्ट होगा उसे आप डाइल्यूटेड EPS के नाम से रिपोर्ट कर दोगे, क्योंकि हम तो वर्स्ट सिनेरियो में देखना चाह रहे हैं ना, बस कंप्लीट हो गया। तो बिल्कुल ईजी है, पहले इंक्रीमेंटल EPS हर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट का, सेकंड फिर आप उनकी रैंकिंग दे दो इंक्रीमेंटल EPS के असेंडिंग ऑर्डर, यानी जिसका इंक्रीमेंटल EPS सबसे कम होगा वही मोस्ट डाइल्यूटिव होगा, वो रैंक 1 होगा। फिर आप डाइल्यूटेड EPS निकालो हर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट को one by one in order of ranking on cumulative basis पे कंसिडर करके, यानी सबसे पहले DEPS निकालो रैंक 1 वाले को कंसिडर करके, फिर रैंक 1 एंड 2 वाले को कंसिडर करके and so on. Last step में डाइल्यूटेड EPS उसे बोल दोगे जो थर्ड स्टेप में आपने जितने भी निकाले उनमें से जो भी सबसे लोवेस्ट होगा, ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आपका बेसिक EPS और डाइल्यूटेड EPS पूरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब इस IND AS का कुछ एक्स्ट्रा फालतू पार्ट अपने पास है जो अपन फटाफट से देख लेते हैं। अदर टॉपिक्स, EPS की प्रेजेंटेशन आप कैसे करने वाले हो। देखिए EPS की presentation, presentation of EPS, sir presentation of EPS तो आप बता चुके हो ना, हम बिल्कुल। आपको क्या करना है, अपने statement of profit and loss के फेस पे बेसिक और डाइल्यूटेड EPS प्रेजेंट करना है, ये तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो इसमें क्या एक्स्ट्रा बताना है, इसमें एक पॉइंट एक्स्ट्रा पढ़ाना है मुझे। क्या आपको जो अपना EPS है वो डिस्क्लोज करना पड़ेगा। अगर आपका कोई कंटिन्यूइंग ऑपरेशन है तो उससे अलग EPS बताना है, कोई डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन है आपका तो उसका अलग EPS बताना है, और कोई टोटल ऑपरेशन मतलब फिर टोटल ऑपरेशन का आपको अलग से EPS बताना है। इस तरीके से प्रेजेंट करना है। अब सर इसका मतलब क्या है वो समझ लो आप एक बार, मैं आपको शेड्यूल 3 में जो पी एंड एल का फॉर्मेट है उससे दिखाता हूँ। देखो इसके लिए आपको अगर IND AS 105 याद हो, वहाँ मैंने पढ़ाया था कंपनी के जो कंटिन्यूइंग ऑपरेशंस है, मतलब कंपनी का ऐसा धंधा जो कंपनी आगे भी कंटिन्यू कर रही है, तो उसके टोटल इनकम और उसके टोटल एक्सपेंसेस कंपनी लिखती है और प्रॉफिट और loss from continuing operations company निकाल लेती है। Profit loss from continuing operations company निकाल लेती है कि इतना हमारा उस धंधे से प्रॉफिट लॉस आ रहा है जो आगे भी चलता रहेगा। इसके अलावा ड्यूरिंग द ईयर अगर कंपनी ने मान लीजिए कोई major business line, geographical area, subsidiary जिसे कंपनी ने क्लासीफाई कर दिया हो, held for sale, dispose off कर दिया हो, तो उस पर भी कंपनी ने कोई प्रॉफिट लॉस कमाया होगा। अभी तो बेचने के लिए रख दिया, अभी उसको कंपनी ने डिस्पोज ऑफ कर दिया, लेकिन जितने टाइम तक चला उसमें भी ड्यूरिंग the year कुछ प्रॉफिट लॉस कमाया होगा। तो उस प्रॉफिट लॉस को आप अलग से कैलकुलेट करो, इनकम एक्सपेंसेस को नेट करके जो प्रॉफिट लॉस आएगा उसे as a single line item separately दिखाना पड़ेगा कंटिन्यूइंग ऑपरेशन के प्रॉफिट लॉस से पी एंड एल में। ये मैंने आपको पढ़ाया था IND AS 105 में कि डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का profit loss as a single line item आपको दिखाना है कंटिन्यूइंग प्रॉफिट, कंटिन्यूइंग ऑपरेशन के प्रॉफिट लॉस से अलग करके। ये मैंने आपको बताया हुआ है। और फिर आपका टोटल प्रॉफिट लॉस आ जाता है पी एंड एल में। तो बस इसी पॉइंट को कंसीडर करके IND AS बोलता है कि आप EPS दिखा रहे हो बेसिक और diluted, current year previous year कोई दिक्कत नहीं, पर इसमें अब आप कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का अलग निकालो, डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन के लिए basic diluted current year previous year का अलग दिखाओ, और टोटल ऑपरेशन दोनों को मिलाकर जो प्रॉफिट हो रहा है उसके बेसिस पे earnings per share basic diluted current previous का अलग दिखाओ। मतलब इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं, बस कैलकुलेशन एक्स्ट्रा करनी है, कुछ और एक्स्ट्रा नहीं समझना। आपको कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का प्रॉफिट लॉस मालूम है, ये कंसीडर कर लो, नंबर ऑफ शेयर्स तो है ही। फिर डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का प्रॉफिट लॉस मालूम है तो इसका आप अलग से EPS निकाल दोगे, और टोटल प्रॉफिट लॉस मालूम है इसके बेसिस पे EPS आ जाएगा। बस यही है। आपको हर ऑपरेशन का EPS भी अलग बताना। कोई रीजन है क्या? बिल्कुल है। देखिए कंटिन्यूइंग ऑपरेशन जो धंधा आगे चलेगा, तो अब जब शेयर होल्डर को आपको डिसीजन मेकिंग में हेल्प करवानी है तो कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का EPS देख के उनको समझ में आएगा कि हाँ पर शेयर इतनी ऐसी अर्निंग है जो आगे भी कंटिन्यू होगी। और डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का EPS देख के उनको समझ में आएगा यार ये ऐसी अर्निंग है जो आगे हमें नहीं मिलने वाली, ये ऐसी अर्निंग है जो आगे नहीं मिलेगी क्योंकि ये धंधा कंपनी ने बंद कर दिया। और total operation during the year का कंपनी को EPS का देखने को मिलेगा कि ड्यूरिंग द ईयर हमने टोटल कितना कमाया अर्निंग पर शेयर इस कंपनी में। समझ में आ गया? बस यही इसका कंसेप्ट था। तो कंपनी को ऐसे प्रेजेंट करना है, कैलकुलेशन होगी तो आप आराम से कर लोगे। अब इसमें एक स्पेशल पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है, बस वो स्पेशल पॉइंट ही आपके लिए काम का है जिसके ऊपर क्वेश्चन बनता है और जो अपन ने करा हुआ भी है। डाइल्यूटेड EPS अगर आपने कंटिन्यूइंग ऑपरेशन के लिए निकाला, देखो इस स्पेशल पॉइंट को मैं एक एग्जांपल से समझाया था, वही एग्जांपल से बताता हूँ। देखिए कंटिन्यूइंग ऑपरेशन है, अब बेसिक EPS निकाल लो, डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का भी बेसिक निकालो, टोटल ऑपरेशन से भी बेसिक निकालो, टोटल या ओवरऑल ऑपरेशन से बेसिक EPS सबका निकाल दो, सबका दिखा दोगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब डाइल्यूटेड में अब आपको स्पेशल पॉइंट ध्यान रखना है। डाइल्यूटेड EPS आप निकालोगे ना, सबसे पहले आप कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटेड निकालोगे, कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटेड निकालोगे, और अगर कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटेड EPS dilutive in nature आ गया, मतलब वो बेसिक EPS से कम आया कंटिन्यूइंग के, तो उसे आप रिपोर्ट करोगे। यही अभी तक अपन ने पढ़ा, बिल्कुल सर कुछ नया नहीं है। तो अगर ऐसा केस होता है ना, तो आप डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का भी डाइल्यूटेड EPS कैलकुलेट करोगे और टोटल ऑपरेशन का भी डाइल्यूटेड EPS कैलकुलेट करोगे और उन्हें प्रेजेंट कर दोगे। तो इसमें नया क्या बताया, ऐसा ही तो कर रहे थे। नया ये है कि डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का आप डाइल्यूटेड EPS कैलकुलेट करके प्रेजेंट करोगे इररेस्पेक्टिव, चाहे फिर वो एंटी डाइल्यूटिव क्यों ना आए, चाहे इन दोनों का जो डाइल्यूटेड EPS आया वो एंटी डाइल्यूटिव क्यों ना आए, मतलब कंट्रोल फैक्टर जो है ना वो कंटिन्यूइंग ऑपरेशन है। आपका क्रक्स ये है कि कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का अगर डाइल्यूटेड EPS कैलकुलेट होके आ रहा है और वो डाइल्यूटिव है और वो प्रेजेंट हो रहा है, तो डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का भी डाइल्यूटेड EPS निकाल के प्रेजेंट करो, चाहे फिर वो एंटी डाइल्यूटिव इन नेचर क्यों ना हो। एग्जाम्पल से समझो, कंटिन्यूइंग का बेसिक EPS 2 है, और इसका डाइल्यूटेड है 1.5, तो ये आ गया आपका डाइल्यूटिव है, कम है बेसिक से, तो ये रिपोर्ट होगा। अब डिसकंटिन्यूड का बेसिक EPS आया सपोज 0.80 और इसका डाइल्यूटेड EPS निकाला अपन ने तो आ रहा है 0.90। देखो बेसिक से ज़्यादा एंटी डाइल्यूटिव है, लेकिन अब ये स्पेशल टॉपिक क्या बोलता है, कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटिव EPS रिपोर्ट हुआ है ना, तो इसका भी आपको ये रिपोर्ट करना पड़ेगा। ऐसे टोटल ऑपरेशन का मान लो बेसिक आया 1.3 और डाइल्यूटेड आया 1.5, एंटी डाइल्यूटिव है, लेकिन कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का आपने रिपोर्ट किया ना डाइल्यूटेड EPS, तो इसका भी होगा। अल्टीमेट फैक्ट ये है कंटिन्यूइंग ऑपरेशन पे डिपेंड करेगा, और बात सिंपल सी है भी, फैक्ट है, क्योंकि आगे तो शेयर होल्डर्स को ये कंटिन्यूइंग ऑपरेशन वाले ही प्रॉफिट मिलेंगे, क्योंकि डिसकंटिन्यूड वाला तो बंद हो गया, उसके अकॉर्डिंग टोटल भी उसको कंसिडर करने के बाद आ रहा है, तो इस वजह से कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का मेन है, उसके बेसिस पे ही बाकी EPS भी प्रेजेंट होंगे। एक और एग्जाम्पल, कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का बेसिक EPS निकाला 2 और इसका डाइल्यूटेड EPS आया 2.5, एंटी डाइल्यूटिव बढ़ गया, तो ये रिपोर्ट नहीं होना चाहिए, नॉर्मली यही पढ़ा है अपन ने, बिल्कुल इसे आप रिपोर्ट नहीं करोगे। आप ऐसे केस में डाइल्यूटेड EPS same as basic EPS बता देते हो, जो जनरल रूल पढ़ा था ना वही अप्लाई होगा कंटिन्यूइंग ऑपरेशन पे। अब डाइल्यूटेड, हाँ, डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन में बेसिक EPS निकाला 0.80, अब डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन का सर डाइल्यूटेड EPS निकाले नहीं, अगर कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटेड EPS आपने निकाला और वो एंटी डाइल्यूटिव आया तो आपने उसको क्या रिपोर्ट कर दिया, सेम एज बेसिक EPS. तो उसके बाद डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का भी डाइल्यूटेड EPS निकालना ही नहीं है, डायरेक्टली उनके सेम एज बेसिक EPS कर देना, चाहे फिर उनका डाइल्यूटेड EPS निकालने पर डाइल्यूटिव ही क्यों ना आए फिर भी। तो इसका डाइल्यू बेसिक EPS था 0.80, डाइल्यूटेड को मैं डायरेक्टली सेम एज बेसिक बता दूंगा, 0.80 निकालूंगा ही नहीं, चाहे फिर वो डाइल्यूटिव ही क्यों ना हो, फिर भी नहीं निकालूंगा और फिर दिखाऊंगा भी नहीं, बस यही दिखाऊंगा। ऐसे टोटल ऑपरेशन का बेसिक है 1.3, तो डाइल्यूटेड डायरेक्टली 1.3 बोलूंगा, सेम एज बेसिक EPS निकालूंगा नहीं, चाहे फिर वो डाइल्यूटिव ही क्यों ना हो। यानी क्रक्स ये है कि डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का डाइल्यूटेड EPS डिपेंड करेगा कंटिन्यूइंग ऑपरेशन पे। तो बस वही लिखा है, कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का अगर DEPS, diluted EPS dilutive in nature है तो आप डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का भी डाइल्यूटेड EPS निकालो और प्रेजेंट करो, चाहे फिर वो एंटी डाइल्यूटिव ही क्यों ना हो। और अगर कंटिन्यूइंग ऑपरेशन का डाइल्यूटेड EPS एंटी डाइल्यूटिव आ गया तो आप उसको same as basic EPS report कर दोगे, और फिर डिसकंटिन्यूड और टोटल ऑपरेशन का भी diluted EPS same as basic EPS report करना है, अलग से कैलकुलेट करके नहीं देखना। ठीक है, बस इतना सा ये पॉइंट फालतू है, एक बार देख लो कंप्लीट। अब इस इंडेक्स का लास्ट टॉपिक इसके अंदर देख लीजिए, calculation of EPS in consolidated financial statement, CFS में EPS की कैलकुलेशन कैसे होगी। ये वाला जो पार्ट है ना, ये पार्ट जो है आपका तभी समझ में आएगा जब आपने IND AS 110 कंसोलिडेशन ढंग से पढ़ रखा है। अगर वो नहीं पढ़ रखा या रिवाइज नहीं है या उसके कंसेप्ट समझ नहीं आए, आपको कुछ भी ऐसा इशू है, तो ये भी नहीं समझ आएगा। ये मैं अभी आपको बता देता हूँ। फिर आपको बस फॉर्मूला याद करना पड़ेगा और कुछ नहीं है, बस एग्जाम में मार्क्स लाने हैं तो समझना है तो बस कंसोलिडेशन के कंसेप्ट एकदम क्लियर होने चाहिए तो, तो एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा ये। तो अब समझिए, उसके लिए सबसे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल से स्टार्ट करता हूँ जो अपन ने रेगुलर में देखा था।
ए लिमिटेड एक कंपनी है और ए लिमिटेड ने क्या किया, एक दिन बी लिमिटेड जो कंपनी थी जिसने मार्केट में थाउजेंड शेयर्स इशू करे हुए थे बी ने, उसके मैंने 80% शेयर्स यानी 800 शेयर्स खरीद लिए, तो बी मेरी क्या बन गई, सब्सिडरी बन गई और मैं उसका पेरेंट यानी मैं बाप बन गया, वो मेरा बेटा बन गया। समझ में आती है बात? तो ए लिमिटेड क्या एक कंपनी थी तो वो अपने सेपरेट बुक्स बनाती थी, यानी separate financial statement normally balance sheet P and L. ऐसे बी लिमिटेड भी अपने आप में एक कंपनी है तो वो भी अपनी सेपरेट बुक्स बनाती है, balance sheet P and L. तो उसके अंदर दोनों कंपनी अपने अपने पी एंड एल में अपना अपना EPS दिखाएंगी, जो मैंने निकालना सिखाया हुआ है, बेसिक डाइल्यूटेड निकाल के प्रेजेंट कर दोगे, कहीं कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सेम है। सेपरेट बुक्स में तो EPS की अलग से और कोई बात करनी नहीं है। अब क्या होगा आगे समझना। ए लिमिटेड मैं हूं, मैंने जैसे ही बी को खरीदा तो मैं लोगों को अब अपनी ताकत दिखाना चालू करता हूँ कि मैंने उसको खरीद लिया, तो मैं कंसोलिडेटेड बुक्स बनाता हूँ, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाता कौन है, हमेशा ध्यान रखना है, पेरेंट कंपनी बनाती है। भाई दिख-, ताकत कौन दिखाएगा, जिसने किसी को खरीदा है वही तो ताकत दिखाएगा। तो ए लिमिटेड बोलेगा देखो पहले मेरे पास ये सब था, ये तो यानी सीएफएस में ए लिमिटेड खुद की बुक्स में जो भी आइटम्स आ रहे थे बैलेंस शीट पी एंड एल में, वो तो as it is copy paste कर ही लेगा इसके अंदर। इसके अलावा जिस कंपनी को उसने खरीदा है, मैंने उसमें बी में कितना 80% स्टेक लिया ना, तो मैं उसका 80% हिस्सा और दिखाऊंगा कि देखो सामने वाली कंपनी में भी मेरा इतना हिस्सा है। तो सीएफएस क्या होता है, पेरेंट कंपनी बनाती है और पेरेंट अपना डेटा तो एज इट इज ले ही लेती है उसके अंदर, साथ में सामने वाली कंपनी में अपना जितना हिस्सा होता है बैलेंस शीट पी एंड एल में वो भी डाल लेती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो हम इस तरीके से सीएफएस बनाते हैं। क्लियर? तो अब देखिए जो सीएफएस में कंसोलिडेटेड प्रॉफिट आएगा उसमें पेरेंट का खुद का प्रॉफिट आएगा। इसके अलावा सब्सिडरी का जो प्रॉफिट है, आपने याद हो तो IND AS 110 में हमने किया था पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में हम शेयर लेते थे पेरेंट, वही तो चीज़ है, अपना शेयर ले लेगा। इसके अलावा सब्सिडरी का जो बचा हुआ प्रॉफिट है वो उसके अदर बचे हुए शेयर होल्डर्स का, जैसे अपन 80% लिया तो 20% जिसे हम एमसीआई का शेयर बोलते हैं, आपको पता होना चाहिए, वो रिवाइज से ही होगा, मैंने पहले ही बताया था। तो अब ये सीएफएस की बुक्स बनेंगी तो इसमें पी एंड एल बनेगा कंसोलिडेटेड, तो उसमें भी EPS दिखाना पड़ेगा, तो वही बेसिक और डाइल्यूटेड EPS प्रेजेंट होगा। अब ये सीएफएस के अंदर प्रेजेंट हो रहा है इसलिए हम इसे कंसोलिडेटेड EPS या ग्रुप EPS भी बोल देते हैं। बस सीएफएस में जा रहा है इसलिए ग्रुप या कंसोलिडेटेड EPS बोल देते हैं। तो आपको समझ में आना चाहिए, EPS जो सीएफएस में प्रेजेंट होता है उसे हम ग्रुप या कंसोलिडेटेड EPS बोल देते हैं। वही बेसिक और डाइल्यूटेड दोनों निकलेंगे। तो ग्रुप का बेसिक EPS निकालने की बात करते हैं। बेसिक EPS कैसे निकलेगा, बहुत सिंपल है। प्रॉफिट लॉस लेना है attributable to equity share holder, वही कंसेप्ट है ऑर्डिनरी इक्विटी शेयर होल्डर के लिए available profit of parent entity. बस इक्विटी शेयर होल्डर होने चाहिए पेरेंट एंटिटी वाले, पेरेंट एंटिटी वाले इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल प्रॉफिट। सर पेरेंट वाले क्यों, सीएफएस में तो सब्सिडरी भी तो इंक्लूड हो जाती है, तो उसके इक्विटी शेयर होल्डर्स क्यों नहीं? तो बस वो लॉजिक पे डिपेंड करता है, आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अभी मैंने आपको बताया सीएफएस बनाता कौन है, पेरेंट, मालिक। आपको याद आना चाहिए IND AS 110 में, IND AS 110 में क्या होता था, IND AS 110 में जब हम कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते थे ना, इसमें जो शेयर कैपिटल आती थी तो इसमें आपको पता होना चाहिए सिर्फ पेरेंट की शेयर कैपिटल लेते थे अपन सीएफएस के अंदर, सब्सिडरी की कभी भी शेयर कैपिटल रिजर्व्स वगैरह सीएफएस का पार्ट नहीं होते थे। उसके बदले हम जो भी नेट पे किया उसको हम गुडविल कैपिटल रिजर्व करके दिखाते थे। शेयर कैपिटल हमेशा सिर्फ पेरेंट की आती थी और लॉजिकल भी है क्योंकि मालिक तो वही है ना। देखो आज मान लो मैं कोई कंपनी है मेरी, इसके अलावा मैं एक और कंपनी को खरीद लेता हूँ किसी पर्सन से, तो जब मैं उसका कंसोलिडेटेड बुक्स दिखाऊंगा तो मैं मालिक तो अपने आप को दिखाऊंगा ना, क्योंकि मैंने उसको खरीदा है। मैं उस कंपनी के ओनर को थोड़ी ना साथ में खड़ा कर दूंगा, देखो ये बंदा भी है साथ में, कोई छोटा मोटा पर्सन हो रहा है। उस सीएफएस में तो मैं केवल अपना पोजीशन दिखाऊंगा, क्योंकि मैं अपनी आप की पोजीशन दिखा रहा हूँ कि मेरे पास क्या क्या है। मेरे पास एक तो मेरी खुद की पूरी कंपनी है, साथ में उस कंपनी में इतना परसेंटेज हक है। इसलिए इसमें शेयर कैपिटल केवल पेरेंट वालों की आती है। सीएफएस में मालिक हमेशा पेरेंट वाले लोग ही होते हैं, सीएफएस में मालिक हमेशा पेरेंट वाले लोग ही होते हैं, इसलिए पेरेंट वाले लोगों के लिए अवेलेबल प्रॉफिट। तो सीएफएस में पेरेंट वाले एंटिटी के शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल प्रॉफिट क्या होगा सर? एक तो पेरेंट एंटिटी का खुद का पूरा प्रॉफिट, ये तो पेरेंट वालों के लिए तो अवेलेबल था। इसके अलावा सब्सिडरी कंपनी में जो हमने हिस्सा लिया है 80% शेयर्स का, भाई ये शेयर्स भी तो पेरेंट वाले शेयर होल्डर्स ने खरीदे हैं, इन्होंने तो पैसा लगाया हुआ है, तो इन्होंने तो खरीदे हैं सब्सिडरी में, वही तो प्रॉफिट आता है सीएफएस के अंदर। तो सीएफएस में दो प्रॉफिट, एक तो पेरेंट का खुद का और एक सब्सिडरी के अंदर पेरेंट वालों का हिस्सा कितना है, ये होगा पेरेंट वाले शेयर होल्डर्स का प्रॉफिट लॉस सीएफएस के पर्पज से attributable. Divide by weighted average number of ordinary equity shares in parent entity. Number of ordinary equity shares लोगे वेटेड एवरेज, वो भी सिर्फ पेरेंट के, क्योंकि सीएफएस में आती शेयर कैपिटल पेरेंट के, पेरेंट वाले ही तो शेयर होल्डर्स बांटेंगे उस प्रॉफिट को। भाई आज मेरा प्रॉफिट है और मैंने उस कंपनी को खरीदा तो उसमें इतना परसेंट प्रॉफिट और बनता है, तो ये टोटल प्रॉफिट पे हक किसका है? जो शेयर होल्डर ने पैसा लगा रखा था इस कंपनी में पेरेंट ने, तो पेरेंट वालों का ही तो बटेगा। सीएफएस में आते ही पेरेंट के शेयर से, बस ये आपको क्लियर होना चाहिए। तो ये तो नॉर्मल चीज़ है। अब बस न्यूमरेटर वाला पार्ट देखना आपको, न्यूमरेटर कैसे कैलकुलेट होगा, तो उसके लिए बहुत सिंपल है। आप पेरेंट का खुद की इंडिविजुअल बुक में जो profit loss attributable to equity share holder आ रहा है खुद का है, ए लिमिटेड अपने एग्जाम्पल में, वो ले लो, प्लस सब्सिडरी के प्रॉफिट में हमारा हिस्सा कितना है वो लेना बहुत ईजी है। आप सब्सिडरी का बेसिक EPS निकाल लो। सब्सिडरी का बेसिक EPS का मतलब क्या है, सब्सिडरी के शेयर होल्डर्स को बेसिक अर्निंग पर शेयर कितनी मिल रही है। तो अब आपका हिस्सा कितना है सर? फॉर एग्जांपल मान लो सब्सिडरी अपने शेयर होल्डर्स को basic earning per share rupees five दे रहा है, मेरे पास सब्सिडरी के कितने शेयर्स हैं 800, तो मेरा हिस्सा कितना हुआ 5 पर शेयर की अर्निंग हो रही है उसके एक शेयर होल्डर को। मेरे पास 800 है तो यानी मुझे 800 इंटू फाइव फोर थाउजेंड की अर्निंग हुई होगी। बस बात कंप्लीट, इतना ईजी है। मतलब आपको प्रॉफिट लॉस पेरेंट का खुद का तो ले लेना है, साथ में सब्सिडरी में आपको अपना हिस्सा लेना है। अपना हिस्सा कैसे लोगे? जितने भी शेयर्स मैंने सब्सिडरी के हेल्ड करे हुए हैं, इक्विटी शेयर्स पेरेंट ने हेल्ड कर रखे हैं, सब्सिडरी के इन्वेस्टमेंट किया हुआ है 800 शेयर्स अपने एग्जाम्पल में, इंटू उसका बेसिक EPS क्या है, यानी उसके शेयर्स में मेरा हिस्सा। बस ये हो गया आपका ग्रुप का बेसिक EPS. बहुत ईजी है।
ये आप अगर समझ लेते हो तो। अब ग्रुप का डाइल्यूटेड EPS, तो सेम उसी तरीके से profit loss attributable to equity share holders of parent entity जिसको एडजस्ट कर दोगे पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट से, डिवाइड में weighted average number of ordinary equity shares in parent entity जिसको एडजस्ट कर दोगे पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट से। कैसे निकालोगे देखो, प्रॉफिट लॉस एट्रीब्यूटेबल जो एडजस्टेड वाला है वो कैसे आएगा, बहुत सिंपल है। बेसिक EPS में जो लिया था, यानी पेरेंट का खुद का प्रॉफिट लॉस जो आपने बेसिक EPS की कैलकुलेशन में लिया था, पेरेंट का खुद का प्रॉफिट लॉस वो ले लिया। इसके अलावा आप सब्सिडरी के प्रॉफिट में हिस्सा, आप सब्सिडरी के प्रॉफिट में आप डायरेक्टली टोटल हिस्सा ले लो, यानी सब्सिडरी के टोटल डाइल्यूटेड प्रॉफिट ही निकाल लो, क्योंकि हम डाइल्यूटेड EPS निकाल रहे हैं ग्रुप के लिए, तो सब्सिडरी का भी अब आप डाइल्यूटेड EPS निकालो। सब्सिडरी का क्या निकालो, डाइल्यूटेड EPS, वो नॉर्मल तरीके से जैसे मैंने ऑलरेडी सिखाया हुआ है इंडिविजुअल कंपनी का वैसे ही निकाल लोगे। वो डाइल्यूटेड EPS में हम शेयर मांगेंगे। सब्सिडरी ने मान लो मार्केट में कोई कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर ऑप्शंस वगैरह इशू कर रखे हैं, उनको कंसिडर करके आपने उसका डाइल्यूटेड EPS निकाल दिया। अब वो डाइल्यूटेड EPS में आप अपना हिस्सा ले लो। हिस्सा कैसे लेंगे, जितने मैंने उसके शेयर्स हेल्ड कर रखे हैं। बस अब की बार ध्यान रखना, number of equity shares including diluted shares held by parent लेने हैं। इसका मतलब क्या है, एग्जांपल से समझना। देखो ए लिमिटेड हूं मैं, मैंने सब्सिडरी कंपनी जो है बी लिमिटेड, इसके 800 शेयर्स हेल्ड कर रखे हैं। सब्सिडरी का डाइल्यूटेड EPS निकाला रुपीज थ्री, वो नॉर्मल तरीके से सब्सिडरी ने जो मार्केट में पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखे थे वो सब कंसिडर करके। अब बताओ मैं कितना हिस्सा लूँ सर, थ्री इंटू एट हंड्रेड शेयर्स ले लो। नहीं, अब आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। सब्सिडरी ने मान लो मार्केट में 400 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर इशू कर रखे थे, बस यही इसका पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट था। तो उसने जो 400 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर इशू कर रखे थे ना, उसमें से 300 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर में तो मैंने ही इन्वेस्टमेंट कर रखा था। यानी उसने डाइल्यूटेड EPS निकालते वक्त क्या सोचा होगा कि ये 400 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर हैं, ये इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट हो गए। हाइपोथेटिकली ये अज्यूम क्या होगा, मान लेते हैं एक शेयर की जगह एक इक्विटी शेयर दिया गया है, तो मेरे पास 300 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर है, यानी मैं ये अज्यूम करूंगा कि मेरे 300 कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर 300 इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हो गए। सब्सिडरी का जो मैं 300 प्रेफरेंस शेयर में पैसा डाला हुआ था वो 300 इक्विटी शेयर बन गए। हाइपोथेटिकली अभी मैं भी यही अज्यूम करूंगा। तो मेरे पास सब्सिडरी के कितने शेयर हो गए सर, 800 तो पहले से थे, 300 ये, यानी टोटल 1100 शेयर। इसमें रुपीज़ थ्री का शेयर लूंगा। यानी डाइल्यूटेड EPS निकालने के पेरेंट का खुद का प्रॉफिट लॉस जो बेसिक EPS में लिया वो नॉर्मली ले लो। इसके अलावा सब्सिडरी का डाइल्यूटेड EPS निकालो और उसमें number of shares including diluted share जो मैंने सब्सिडरी के हेल्ड कर रखे उससे मल्टीप्लाई करके शेयर ले लो, पूरा लॉजिकल है। प्लस अब देखो, अब एक चीज और प्लस करनी है, मैं हूं पेरेंट एंटिटी, मैंने खुद ने अगर मार्केट में कोई पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखा है, मैंने खुद ने सब्सिडरी के पोटेंशियल की बात नहीं कर रखा, मैंने अपने शेयर होल्डर्स को मान लो या किसी को कन्वर्टिबल प्रेफरेंस या ऑप्शंस कन्वर्टिबल बॉन्ड वगैरह दे रखे हैं, तो मेरे खुद के अगर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट है तो उसका भी तो एडजस्टमेंट इन अर्निंग्स करना पड़ता है ना। मेरे खुद के इंस्ट्रूमेंट का ऑलरेडी पढ़ा दिया मैंने, अगर वो कुछ है if any तो वो भी आप एडजस्ट कर दोगे। बस ये आ जाएगा प्रॉफिट लॉस एट्रीब्यूटेबल एडजस्टेड वाला। डिनोमिनेटर में weighted average number of shares adjusted कैसे आएंगे, पेरेंट के खुद के नंबर ऑफ शेयर्स वेंस जो आपने बेसिक EPS में लिए, इसके अलावा पेरेंट के खुद के पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, पेरेंट के खुद के पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का एडजस्टमेंट अगर कुछ है तो मैंने खुद ने अगर पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं तो सब्सिडरी के पोटेंशियल का एडजस्टमेंट नहीं करना क्या, नहीं, सब्सिडरी का तो सारा इफेक्ट यही हो जाता है इसमें।
सब्सिडी का तो आप डायरेक्टली डाइल्यूटेड EPS लेके कैलकुलेट करते हो, तो डिनोमिनेटर में मत कर देना, डिनोमिनेटर में पेरेंट एंटिटी के शेयर्स की बात होती है। क्लियर? तो पेरेंट ने अगर कोई पोटेंशियल इंस्ट्रूमेंट इशू कर रखे हैं तो उसका कुछ एडजस्टमेंट होना है, अगर वो है तो आप करोगे डिनोमिनेटर में सिर्फ। तो ये था आपका ग्रुप का EPS निकालना, इजी था। अगर आप इसे सीएफएस पढ़ के अगर समझ रहे हो तो आराम से हो जाएगा। सारे क्वेश्चंस अपन ने करे हुए हैं ऑलरेडी। इसी के साथ IND AS 33 पूरा अपन ने सारे कंसेप्ट्स को कवर कर लिया है। एक एक कंसेप्ट को मैंने डिटेल में आपको बता दिया है वापस से। आप इन कंसेप्ट्स को अब पढ़िएगा, सारे कंसेप्ट्स करिएगा और नोट्स पढ़ लीजिएगा। इसके बाद फिर आप क्वेश्चन बैंक के जो अपन ने रेगुलर बैच में क्वेश्चंस करें वो एक बार आप देखना, सारे क्वेश्चंस आपके एकदम फटाफट से रिवाइज हो जाएंगे जो अपन ने सॉल्यूशंस करे थे। जो अपने क्लास में एक एक सॉल्यूशन मैं इसी वजह से सॉल्व करता हूँ तो आपको लिखवाता हूँ ताकि वो सॉल्यूशन आप रिवाइज करो तो बहुत ईजिली हो जाएगा, सब कुछ आपको पूरा रिकैप हो जाएगा कैसे करना है। ठीक है, तो वो सॉल्यूशन से आप रिवाइज करना। कोई इसको अगर मान लो डायरेक्टली क्वेश्चन बैंक से कर रहा है, रेगुलर बैच देखा नहीं है, तो फिर आप इन नोट्स को, इन कंसेप्ट्स को अप्लाई करके सॉल्यूशन करना और फिर आपका फाइनल आंसर मैच करना, आप क्वेश्चन बैंक से पूरा सब कुछ मैच हो जाएगा। तो आप इस तरीके से करिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर से कम्युनिकेट करिएगा, मुझे बताइएगा कि इसमें आपको क्या सही लगा, नहीं लगा, कुछ दिक्कत हो तो वो भी बताइएगा। और अगर अच्छा लगा हो तो आप अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ भी शेयर करिएगा, उनका भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी और मेरे को भी अच्छा लगेगा कि मैं यहाँ मेहनत कर रहा हूँ तो ठीक है, किसी को अच्छा लग रहा है और वो उसका सही से ढंग से यूज़ ले पा रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much. Radhe Radhe.